हे गाईस तो आज हम आप सभी के लिए एक माराथन क्लास लेकर आएं जिस क्लास में आज हम लोग कम्प्लिट करने वाले हैं क्लास 12 के केमिस्ट्री का जो सिकेंड चैप्टर है विलेन जिससे आप लोग इंगलीस में सलूशन भी करते हो उस चैप्टर को पूरी तरीके से कम्प्लिट करेंगे इस चैप्टर के पूरी थियरी को पढ़ेंगे थियरी के साथ-साथ में जो भी पॉर्टेट निमिर्कल्स है आप सभी के एक्जाम को लेकर जो सभी numericals आप लोगों को तयार करने चाहिए जो आपके board exam को लेकर reported है सभी numericals को भी देखेंगे new syllabus के carding साथ-साथ में हम लोग इस chapter के जो भी questions अभी तक आपके exam में बने हैं पिछले 5-7 सालों में उन questions को भी देखेंगे और फिर जो आगे question बन सकते हैं जो गेस question है उस question को भी देखते हुए lecture को complete करेंगे यानि यह lecture आप सभी के लिए एक one start type का lecture होने वाला जिसमें आपको सभी चीजे देखने को मिलेगी ताइस चलिए तो आज का यह lecture start करते हैं start करने से पहले एक बास सभी लोग मा सारदे मा सरसुती का समरड करेंगे और उनको ध्यान करेंगे और उनसे प्रात्ना करेंगे positive energy उनसे प्रात्ना करेंगे कि जो भी इस lecture में हम लोग पढ़ें सिखें सभी चीजे आपको last time तक याद रहें और सभी लोग मेरे साथ अपने copy work और साथ साथ में अपने comment box में भी जैमा सरसुती लिखेंगे जैमा सरसुती सभी लोग लिखेंगे और एक positive energy के साथ में लेक्चर का आगाज करते हैं और कोशिस करेंगे कि सभी चीजें आपको समझ में आए लेकिन समझने के लिए आप लोग को आपको comment box में type करना पड़ेगा साथ साथ में अपने copy पर भी लिखना पड़ेगा देखें लिखने से क्या होती है चीजें लंबे समय तक याद रहती हैं या आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं तो comment box में ही सही लिखो जरूर नहीं लिखोगे तो पस्ता होगे जितना लिखोगे उतना ही चीजें आपको लांग टाइम तक याद रहेंगे और मेरी पूरी कोशिस होगी कि सभी चीजें आपको इसी लेक्टर में तयार हो जाएं दुबारा आपको पढ़ने की जरुबत नहों ठीक है पीडिएप को एक पॉांट्स को मैं समझाते हुए चलूँगा और यह पीडिएप पूरा पीडिएप है आप सभी के लिए यह पीडिएप आपको मिल जाएगा टेलिग्राम चैनल पर भी Telegram Channel के अलामहा आपको Alpha Institute पर भी मिल जाएगा. Telegram Channel पर Alpha Institute साख करेंगे, वहाँ पर Telegram Channel आजाएगा. काफी स्ट्टिंट वहाँ पे जुडे हुए है. वहाँ पर आपको नगेवल 2nd Chapter पर पीडियाप. इसके अलामहा जितने भी Chapters है, सभी के PDF आपको uploaded हैं, आप जा कर देख सकते हैं, आप लोग Alpha Institute आप को भी download कर सकते हैं, वहाँ पर भी PDF बहुत ही manner से upload हैं, आप उसे भी देख सकते हैं, इसी तरह से आपका मैं chapter number 1 को भी complete करा चुका हूँ, आप सभी लोग जा कर देख सकते हैं, अगर आप इस chapter के one by one lecture देखन चाहते हैं, तो भी आप लोग देख सकते हैं, playlist में सभी lectures का link मिल जाएगा, अब playlist में चले जाएगा, और उस playlist का link दीचे description में आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो चलिए lecture का start करते हैं हम लोग न, चलिए, सबसे पहली बात, हम लोग ये जानते हैं कि William जो chapter, solution, ये chapter से question कैसे जाते हैं आपके exam, क्योंकि ultimate आपको exam ही देना है, ठीक है, तो question कैसे पूछे जाते हैं और कितने number के question पूछे जाते हैं, ठीक है, तो लिखेगा सभी लोग William, देखिए, सबसे बड़ी बात ही होती है, मैं सच्छा ही बता रहा हूँ, ऐसे आपको कोई नहीं बताएगा, जो आपके सलेबस को देखा जा, तो वहां से 4-5 अंग दिया है, इतना दिया है कि इतने अंका आपसे पूछा जा जा रहा है, लेकिन मैं ने देखा जो exam में इससे question जो है, 7-8 अंकों तक के पूछे जाते हैं, यानि समझ लीजे आपके 1-1.5% आपका इसी लेक्चा से तयार हो और question कैसे कैसे पूछा जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा इस chapter से जो question पूछा जाता है, वो हता है आंकिक प्रस्न, आंकिक प्रस्न, आंकिक प्रस्न सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, आंकिक प्रस्न के बाद आपके बहुभी कल्पी प्रस्न पूछा जाता है, ये तो ह सबसे ज़्यादा आंकिक प्रस्ण, उसके बाद बगविकल्पी प्रस्ण, उसके बाद तिसरे नमर पूचा जाता अलग उत्री प्रस्ण तो सभी प्रस्णों को हम लोग समझते हुए चलेंगे कोश्ण कैसे बनते हैं कहां से कुश्ण किस प्रकार बनते हैं उन सभी टापिक को हम लोग समझते हुए चलेंगे आपको बस जी जो जी चीजें मैं कह रहा हूँ वैसे वैसे पढ़ते चलना है आपको जबा टेंसन लेने की जरुवत नहीं तयारी हम कराएंगे इस lecture में भी हम आपको आंकिक प्रस्ण कराऊंगा जो भी theory बताऊंगा उस theory के खाड़ी इसके अलावा मैं इस chapter के कुल मिलाकत 30 आंकिक प्रस्ण रखाऊंगा जो कि important है आप सभी के लिए यह आंकिक प्रस्ण मैं किसी अन्य lecture में एक मैराथन क्लास बना कर दे दूगा जिसमें केवला और केवला आंकिक प्रस्ण ही होंगे और यह 30 important question वाला जो lecture है इस lecture के बाद ही मिलेगा क्योंकि इस lecture में आप लोग समझोगे उसके बाद आपको मिलेगा हलाकि इस lecture में भी आपको आंकिक प्रस्ण कर रहा हूंगा इसके अलावात 30 और रखा हूंगा तो इस lecture के आंकिक प्रस्ण करोगे तो आपको कुछ फुड़ा मुड़ा आपको समझ में आएगा चेप्टर में क्या है कैसे चल रहा है इसके बाद जो मैं लेक्टर दूँगा उसमें आपको पूरा अच्छे तरीके से चीजें समझ में आने लगने में ठीक है यह सभी चीजें आपको समझ में आ रही है ठीक है इसके अलामा में आपको इस चेप्टर का जो घरी है इसको हम स्टार्ट करते हैं ठीक है Willien किसे कहा जाता है Willien Heading करिएगा Willien और किसे कहा जाता है Willien ध्याम देना सबीड़ो Willien जो होता है इसे English में solution कहा जाता है जैसे आपके ये bottle है और ये bottle हम वह के बड़ा काम आने वाला है इस bottle में अगर हमने Gulcon Di मिला दिया तो क्या आप देखकर बता दोगे कि इस बाटल में गुलकॉंडी मिला हुआ है नहीं आखों से देख नहीं सकते हो तो जो आखों से नहीं देख सकते हो अगर मालीजे इसी बाटल में हमने क्या मिला दिया हमने मिला दिया रेट जो बालू आता उस बालू को मिला दिया तो अई दो से अधिक पतातों के समांगी मिस्टर को he truck МУЗЫКА समांगी मिस्टर का मतलब क्या होां जिसे आप आखों से देख कर नहीं बता सकते हो मिल जाएंगे सभी एक दुसरे में ग dol मिल कर रहेंगे तो ऐसे मिस्टर को क्या कहा कहा जाता है तो आप लोग डिप्रिशन लिखेंगे के कमेंट बाक्स में दो या दो से अधिक है अधिक पदार्सों के पदार्सों के समांगी समांगी मिसर को को विलेयन कहा जाता है दो या दो से अधिक पदार्सों के समांगी मिसर को क्या कहा जाता है विलेयन कहा जाता है अब बात करते हैं विलेयन के घटक की विलेयन किन किन चीजों से मिलकर बनता है जैसे हम लोग का सरीड किस से मिलकर बनाएं पांच घटक होते हैं सरीड का अब मुझे याद नहीं कहुँआ अगनी पावा कि यह सब होता है मुझे हिंदी की बाते हैं याद नहीं तो जैसे सिधी सी बात मेरे करने का मतलब है कि विलियन किन दो चीजों से मिलकर बनता है कि इसकी बात करते हैं जैसे ये मारकर है आप सभी की सामने मारकर किन दो चीजों से मिलकर बना है एक तो मारकर का कैप है दूसरा मारकर है ये दो चीजों से मिलकर बना है इसकी हम लोग बात कर लेते हैं देखे कोई भी विलेन आपके दो चीजों से मिलकर बनता है एक तो होता आपका विले दूसरा होता है विला है विलेन के दो घटक होते हैं एक होता है विले दूसरा होता है विला है अब आप सभी लोग मेरे साथ बोलोगे और यहां पर विलायक में 4 सब्द है बात समझबाँ करे विले में 3 सब्द है विले 4 सब्द यहां प…? अगर आप को कोई विलें दे दिया जाय विलें यहां डीया जा उस मेरे पास इस बाटल था बाटल में को पानी के साथ गुलकॉल भी में मिलाया हूँ ठीक है तो पानी के साथ जो पानी जल प्लस गुलकॉंडी गुलकॉंडी जो जल प्लस गुलकॉंडी ये दोरुत पानी का एक विलेन है क्या है इसे विलेन में जिसकी मात्रा अधिक होगी वही आपका विलायक होगा जरा बताओ जल और गुलकॉंडी में इसमें किसकी मातरा दिखे, देखकर बताओ जरा, किसकी मातरा दिखे, जल की मातरा दिखे, जल की मातरा दिखे, सही बता रहे हो आपको, जल की मातरा दिखे, तो जल आपका क्या होगा, जल क्या होगा यहां पे, विलायक होगा, जल आपका विलायक होगा, और गुलकोन डी आ आपका क्या हुबा ए अरे समझ में है और सब्गोब क्या बात कर रहा हुँ जल आपका विलायक हुगा कुल कोण डी आह बिले है ORS goal क्या होता है जिसमें आपको पानी यान पानी को हम लोग जल दिखेंगे जल में हम लोग मिलाते हैं चीनी नमक चीनी नमक का एक मिसर होता है जल के साथ जो की समांगी मिसर होता है तो इस विलेन में कौन सा आपका विले है, कौन सा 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 विले है, वो आर और पानी चीनी और नमक यह आपका विले है और पानी जल मतलब आपका क्या है विलायक है जिसकी मात्रा अधिक हुआ विलायक होगा जिसकी मात्रा कम होगा हुआ विले होगा और एक्जामपर ले लिजिए सबी लो और एक्जामपर लिजिए सर्बत की बात करते हैं सर्बत अरे सराप की बात नहीं कर रहा हूं कहोगे तुसकी बात भी मैं कर लूँगा सर्बत की बात मैं कर रहा हूं सर्बत में कौन विले कौन विला है जरा बता हूं सर्बत दो चीजों से मिलकर बनता है एक तो इसमें चीनी होता है एक पानी होता है चीनी होता है और साथ साथ में क्या होता है पानी होता है जल होता है तो बताएगे किसकी मातरा जिक होती है सरबत में देखो अभी बात समझ लोगे तो सही रहेगी आगे विले विलाए विले विलाए इसी कि ये दगी दे पूरा चैप्टर नाचने वाला है अगर नहीं अभी कोपड़ी में गुशेगी न तो आगे समस्या होने वाला है समझ लोगे तो अच्छा रहेगा आप सब अन्यता फिर परचान होने वाले है बात समझना सभी लोग सर्बत में कौन दो जल आओ चीनी होती है तो किसकी मातरा अधिक होती है जल की होती है या चीनी की होती है जल की मातरा अधिक होती है चीनी की मातरा कम होती है तो चीनी आपका विले होगा और जल आपका विलायक होती है तो जिसकी मातरा अदिक होती हुए आपका विलायक होता है, जिसकी मातरा कम होती है उसे आप मुले करते है। बास समझ में आ रहे है सभी को ? अब देखिए, यहाँ पर क्या आपनों देखा ? यहां पे देखा, जब हमने चीनी और पानी, गिल्कोणडी मिला थाा, तो जो मिस्टर बना था, तो पानी ही था, ठोस नहीं हुआ है जबकि मैंने ठोस इसमे गुल कॉंडी मिला है विले हमने यहां पर टोस मिल था तब पर भी यह पानि ठोस नहीं हुआ जल का जलती ही रहा जब मैंने यहां पर काम किया ORS गोल मिला है जल में जब ने चीनी औा नमग मिला ऊ-res गोल है नाओं समझ ने भी फोट बन गए है की कोई बी पदाष डाले उस में जो भोतिकवस्था होता है वह विलायक का प्राप्त कर लेता है कि पभवतिक औस्था का मत्विया हूआ जो उसकी माधोस्था जिसे जलकी द्रष उसे रहेगा विले कुछ भी डाल द्रष में विलायक का ही औस्था ही तो आप यहां पर लिशतते हैं कि घटक ängबौतिक औस्था विलियन की भौतिक वौतिक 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 वौ ये जो होता है इसका यह गति को यह अवस्ता के समान होता है आरे बाई समझ में आया सभी को भाई समझ में सभी को नहीं आया आ गया होगा बिल्कूर तो आपको बिले और बिलाय समझ में वाher के लिखा हुआ है और आपको कैसे पढ़ना है अभी तो ये आगे महुआ लेते जया था यह आपका नोस है इसको पढ़ी सब लोग पढ़ापर पढ़ धिये दो या दोस्य अधिक पदातू के समागी मिसर को विलेन के दो गटक होते हैं कौन-कौन दो गटक होते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है एक होता है विलायक एक होता है विले बहतरीन तरीके से लिखा है गटक की बहुती कवस्ता विलेन की बहुती कवस्ता के समान होता है विले के लिए तथा विलेन की जो मात्रा होती है विले की मात्रा जो होती क्या होती अधिक होती है नीचे लिखा गया है आप देख सकते हैं उपर लिखा गया है कि विले की जो विले की मात्रा होती वह कम होती है वह कम होती है बोलिए समझ में आया अरे बोलिए समझ में आया सभी को समझ में आ गया होगा चलिए इसके आगे हम लोग समझते हैं कि जो विलियन बनता है किन दो चीजों से मिलकर बनता है बात समझ में आई सबी को विले और विलायत से मिलकर बनता है विले और विलायत से मिलकर बनता है अब एक दो चीज एक्जामपल आ और मुझे बता दो तब हम समझेंगे कि यह आपको पूरा समझ में आ गई है उसके बाद आगे चलेगे चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए लेक्चर जाएज इतना लंबा हो चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए मेरे वन्ट साट लेक्टर का यह खाना, यही आपने मुझे खुश सूरती है, मेरी बात है, आपके पास दे दिया गया 10 ग्राम, 10 ग्राम एतिनाल, और 40 ग्राम एतिनाल और 60 ग्राम जल दे दिया गया, और इसका विलियन बना कर, 40-100 gram आपका विलेन बनाय गया तो इसमें जर्छ देखकर मुझे बताना कौन विले कौन विलाए कौन विले कौन विलाए तो सिधी सी बात है 40 gram यहिसकी मातरा 60 से कम है यह आपका विले होगा और यह होगा आपका विलाए तो वो कोई भी कोशन आपसे पूछी आपको उसमें देखना है किसकी मातरा कम है जिसकी मातरा कम होगी वह आपका विले होगा जिसकी मातरा अधिक होगी वह आपका विलायक होगा अरे बोलो समझ में आ रहा है सभी को अरे समझ में आ रहा है सभी को बोलो जिसकी मात्रा अगर नहीं समझ में आ तो फिर से आ अगर आपके पास कोई विलेन दे दिया जाए जिसमें 10 मिली आपका क्या है विंजीन है और 50 मिली आतन आपका फिनाल है इन दोनों को मिला दिया जा APP मिला तो इसमें जड़ा बताना कौन ूइस कौन विले औरे भाई साहब विलियन की मातरा जो होगी यह सब्सक्राइब बें 5,5 पिशाक जो death में 60 यह तो विल नभी मातरा हो जाएगी, यह विली मैं अब क्या होगा, 10 यह विले होगा और ये क्या होगा, बिलायक को, ये आपका क्या होगा, बिलायक को, तो इसमें कौन बिले, कौन बिलायक को, समझ में आया है सभी को, कौन बिले, कौन बिलायक को, सबीस में आज़ा है सभी को, कोई भी question, आगे कौोंशन में कौन William है, कौन विलायक है, सभी बता लोगे...? सभी लोग बता लोगे, की नहिक बता लोगे...? बिल्कुल! तो चलिए, अब हम इसके आगे चलते हैं, हम लोग William के प्रकार समझते हैं अभी तक हमने यह जाना था कि Villeant के कौन-कौन से गटक होते हैं अब हम लोग इंगे Villeant की प्रकार 앞으로 सक करने का मतलब है समझ लिजे यह PIN यह PIN आपको मैंने बताः इसके 2 गटक है एकël नीचे गाहिए इसक नीचे गाहिए यह तो बुलेट यह आपका i percent प्रकार की बात करें तो प्रकार की आजी यह मारकर अलग-अलग कंपनी का आती है आपका सेलो का आती है आप बहुत कंपनी के आती है ठीक है रिटो मेटर का आता तो अलग-अलग कंपनी का मारकर आता तो वह कंपनी के प्रकार हो गए लेकिन बात करें सभी मारकर में दो depending numbers 1 डूसरी बात ध्या लगना सभी हो चोई बी बिलेन बनता है तो किसे किसे मिलेकर बनता है कि आ है और विलायक से मिलकर बनता है कि विले से में को भी बीन है कि बिल्सक्राबं कि तो चलिए अब इस है आगे हम बीज Huge सबी परकार को डेंगा हिए हिघिकर हैं कि अग एक हाँ बिलियन के प्रकार मेंरे içा कि अभी डा शभी को ऑफी ऑफीन कुंट आएगा पूरा चैप्टर तो आपको उप्रकाशन को ढाए कीजिते समझते के स्बाइब से भीते नितलस लास्ट मिछा कर आपको पहाड बन जाएगा तो हैटिंग करना क्या विलियन के प्रकार अब देखे थोड़ा मुड़ा अगर आपको साउंड में थोड़ी मुड़ी अगर आवाज कुछ इस्ट्रा आवाज जाए है का आवाज ऐसा कुछ जाए तो आप परसान मतूना क्योंकि देखे लाइट कट अब ध्यान देना सभी लो विलियन के प्रकार होते हैं यह हम लोग दो तीन प्रकार से बाढ़ते हैं इसको सबसे पहला प्रकार हम लोग बाढ़ते हैं किसके आवायाव की मात्रा के अधार पर बाढ़ते हैं इसको पहले सबसे पहला प्रकार में बाढ़ते हैं आवायाव क कि मात्रा के अधार पर अधार पर अधार पर यह दो प्रकार की वैसे होते हैं पले क्या होते हैं एक तो उतार तनु विलियन एक उतार सांध्ध विलियन कि यह आगे आपको तनु विलियन सांध्ध विलियन सिकेंड थर्ड चैटर जो है क्या अनंतंता पर अनंतंता पर हम लोग करेंगे किसमें जो आपका कुल्राउस का नियम वाला होता है वह चैप्टर का नाम है वैद्धूतर्थान उसमें कासी जूज होता है तो एक एक टर्म को समझते हुए चलना जो चीज़े मैं पढ़ा रहा हूँ आपके नियू सलेबस के करड़ि अब हर्यक चीज़ें आप सबीकिल इंप्टइंट बातस बाना तनु विलियन और सांदो विलियन किसी काते न तनु की मात्रा विले की जो मात्रा होती है विले की मात्रा विलायक की मात्रा से क्या हो बहुत कम हो विले की मात्रा जो होती है विलायक की मात्रा से बहुत ही कम हो उसे क्या कहते हैं तो विलेन कहते हैं वह जिसमें इकाई आतन में क्या हो, विले की मात्रा, विले की सांध्रता बहुत ही कम हो, विले की मात्रा या सांध्रता कर सकते हैं, विले की, आप इकाई आतन में विले की सांध्रता, सांध्रता कहेंगे तो अच्छा रहेगा, सांध्रता, बहुत कम होती है, उसे क्या करते हैं, इस बाटल में मैंने चुटकी भर गुलकॉंडी मिलाया यानि इस iqai ayatan में इस billion की इqai ayatan में हमने बहुत चुटकी बर नमग मिलाया या चुटकी बर आपका क्या मिला गुलकोंडी मिलाया तो यह billion कैसा होगा यही पर एक चमज भर के इसमें मिला दिया जाए गुलकोंडी दो-तीन चमज मिला दिया जाए तो ऐसा विलेन क्या कराएगा सांद विलेन कराएगा तो सांद विलेन किसे कहते हैं इकाई आयतन में विले की मात्रा अधिक होती है इकाई आयतन में आयतन में विले की मात्रा अधिक होती है दो पॉइंट से तोनों पॉइंट समझ मैं कुछ लोग करें नहीं दिख रहा है ना चलिए भर लेते हैं अब इसके बाद हम सबम्हें बताना सभी नोग कमेंट में करके कि संतित którą शुक्सिंवार्ण है और असट्रिप्ट बिल्यान अ W अ जाता है संतित्व विलेन किसे का जाता है और संतित्व विलेन किसे का जाता है ध्यान देना और बताना सभी लोग संतित्व विलेन क्या से किसे का जाता है तो वह विलेन जो बनता है उसे संतित्व विलेन कहा जाता है बात समझना सभी लोग ये बाटल है इस बाटल में हमने विले की गुलकॉंडी इतना मिला दें, इतना मिला दें, इतना मिला दें, कि अंति में जाकर इस बाटल में गुलकॉंडी मिलाएं और वो मिले ही नहीं, घुलित हो नहीं, वैसे कि वैसे रह जाएं, यानि अधिकतम मात्रा, एक निशित आयतन में विले की अधिकतम मात्रा अ किसी ताप पर किसी विलेयन में विले की अधिक्तम संभव मात्रा घुलित हो जाए उसे क्या कहते हैं संतित विलेयन कहते हैं अधिक्तम संभव मात्रा घुलित हो जाए उसे क्या कहेंगे संतित विलेयन कहेंगे अगर मान लेगे अगर इस्थिर ताप पर किसी विलेन में विले की अधिक्तम जो मात्रा गुले वह संतित विलेन की अपिछा करी कम हो उसे क्या कहेंगे और संतित विलेन अपली सकते हैं इस्थिर ताप पर किसी विलेन में 5-2-3 अगर किसे संपित्यम व्लैन कि ए पेच्छाक्र्म अब सभी लोग भी कमेंट बाफ में लिखेंगे संपित्य विलें से कम हो तुसे क्या कहेंगे आसंतित्त विलेन कहेंगे आसंतित्त विलेन कहा जाता है तेके इस्तिताप पर अगर विले की मात्रा अधिक्तम गुलियों से संतित्त विलेन कहते हैं अगर संतित्त विलेन किया पेच्छा करी कम घुलियों से क्या कहेंगे आति संतित्त विलेन कहेंगे एक और डिफ्रिशन आता है आति संतित्त विलेन की यहां समझते हैं आति संतित्त विलेन किसे का जाता है आति संतित विलेन एक ऐसा विलेन जिसमें विले की मात्रा संति क्या बहुत ही अधिक को बास समझना सभी लोग एक ऐसा बीर्यन समझ ये एक ऐसा ग्लियन ऑसा गी किलेत है जिसमें दिखाए जिराए जिसमें घीर और युज गया टीं 60 संतित्त विलेयन यन से अधिक हो तुसे क्या कहेंगे आति संतित्त विलेयन कहेंगे अब मेरी बात समझना सबीलो देखे अगर आपकी यहाँ पर मैं एक्जामपल लेना हूँ है संतित्त विलेयन में इतना विले की मातरा घुली है 10 किलो घुली है बस समझा यहाँ पर अतिस संतित्त में अगर क्योई 12 किलो घुली है उसके बाद नहीं घुलता है तो वह आपका संतित विलेयन है 10 kg से गर कम हो तुए अत्य संतित में क्या होगा उसमें और इन चीज़ों को हम लोग नोट्स पे देख लेते हैं फटापट सबी सब्सक्राइब को जिसमें इकाई आतन्म विले की सांता अधिक हो उसे क्या कहीं है सांदर विलें संतिर्त अति संतिर्त यह सबी चीजें आप लिखी गई है हाइलाइटर करके सबी लोग देख लिएगा आप चलते हैं नेस्ट पेज पर ठीक है नेस्ट चीजों को समझते हैं अब देखें यह जो थ्या आपका यह किस अधाया पर था विले की मात्रा के अधार पर अब जो होगा विलायकों के भौतिक अवस्था के अधार पर हम लोग अब जो हम लोग क्या हैं विलियन को बाटने वाले किसके अधार पर विलायकों के भौतिक अवस्था के अधार पर इसे आप लोग नोट कीजिए, इसकीन साट लेना है, ले लिजिए, क्योंकि मैं साट में लिखावा हूँ, अगर इसका साट लेंगे तो बढ़ियां समझना आएगा, हलां कि नोट तो मैं देई रहा हूँ, ठीक है, लिखना चाहते हैं तो लिख लिजिए, फाइदा होगा, लिखने से चीज अगर आप लोग पड़े नहीं रहा हूँ, तो मैं कि आपकी बोर्ड एक्जाम की तयारी नहीं करा रहा हूँ, बोर्ड एक्जाम के साथ साथ में, जो आपका प्रेटिकल एक्जाम इंटर्व्यू होगा, उसके भी कोसन साथ साथ में बताते चलना हो, सबास समझे रहा तो ऐसे साटन बताओगे तो उसको समझ में आया है अपनों को ना फटा फट लिखे सभी लोग आवाज आ रही तो परसान मत हो ना आवाज क्यों आ रही है मैंने आपको बता दिया थुड़ा सा आवाज होगा मुझे मालूम इडिटेशन हो रहा है लेक्चर न होने से अच्छा की लेक्चर हो जाए ठीक है लाइट कट चुकी है इंवर्टर पर क्लास चाहू रही है तो इंवर्टर में जब क्लास चलती तो उसके तो इससे भी बड़ा कपडा हो तो इससे मिटाने लगए ठीक है बस आप लोगों को आपकोर्स नहीं लगना जाए देखें विलेन का आप जो प्रकार है यह विलेन की प्रकार की सदाव बाटेंगे विलायकों के भौतिक अवस्था के अधार पर विलेन के प्रकार यह भौतिक अवस्था के आदार पर विलेन के प्रकार देखें यह तिन प्रकौर क्योंते है पहला होता है a को गो डूसरा होता है डॉसरा होता है बुलेन त्क इसना होता है गैसिदी हो घॉ घ। रव और गैस मीघॡ़ मिया है यह तीन प्रकार के होते हैं विलायकों के बहुतिक अवस्था के अधार होते हैं थोस विलियन, ड्राव विलियन और गैस विलियन यह तीन प्रकार के होते हैं तीनों के बारे निसम देखें देखें थोस विलियन किसे करते हैं मैंने आपको बताया था एसा विलियन जिसके विलायक जो है ठोस अवस्था में हो उसे क्या करते हैं ठोस विलियन करते हैं कि एक सा बिल्यक यह जिसमें विलायक जो किसमें जास्था में एक आप साथ में दो मिलें कि एक ऐसा बिल्यक ingương का यह ऑफ में जैसे एक ऐसा विलियन जिसमें क्या हो विलायक आपका क्या हो विलायक क्या हो द्रव अवस्था में हो उसे क्या कते हैं गैस विलियन करते हैं तो तीन प्रकार के विलियन होते हैं ठोस विलियन द्रव विलियन गैस विलियन किसे कते हैं ऐसा विलियन जिसमें विलायक आपके ठोस अवस तो यह तीनों चीजें आपको समझ आई आये नोट्स को देख लेते हैं कि आपसे कैसे लिखा हुआ है ठीक है ? नोट्स भी देखना जरूरी है ना एक में यह नोट्स आपका हो गया इसका नेस पेज पर यह दिआ हुआ है ऊपर यह देखने है पड़ यह सभी लोग कि क्या लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है यहां पर पढ़िए सभी लोग यहां पर देखे गैस विलियन दिया है सबसे उपर ऐसा विलियन जिसमें विलायक आपके गैसी अवस्था में उसे क्या करते हैं गैस विलियन करते हैं नीचे दिया हुआ आपका द्रव विलिय विले जो होते हैं ठोस द्राव गैस कुछ भी होते हैं बात कर लेते हैं ठोस विलेन की तो ऐसा विलेन जिसमें जो विले विलायक होते हैं विले आपके कुछ भी हो सकते हैं ठोस भी हो सकते हैं ठोस भी हो सकते हैं और गैस भी हो सकते हैं समझ में आ रहा है सबी को बोलो अब बोलो समझ में आ रहा है सभी को समझ में आ रहा है सभी को पून आगे रहा था इसको हमने कट कर दिया ठीक है क्लास के समय पून करते हैं समझ में आ रहा है सभी से सभी चीज़े कोई दिक्कत तुने है किसी को चलिए अब आम लोग क्या करते हैं फोस की वीलेशन की होगी अब बिलेशन की सांदता के बारे में पर ते हैं क्या हैधिंग क्या हिएगा विट् Spaß시 का अब कि वीलियन की सांध था है sugar faff आप लोगों को विलेन की सांधता है किसे कहा जाता है विलेन की सांधता क्या होती यह सबी चीजिया आप लोगों क्या करने वाले पढ़ने वाले हैं ठीक है चले विलेन की सांधता हम लोग पढ़ते हैं विलेन की सांधता किसे कहा जाता है ध्यान देना सभी लोग विलेन की सांधता किसे कहा जाता है देखना विलेन की सांधता क्या होता है प्रतिकाई आयतन में प्रतिकाई किसी भी विलेन के प्रतिकाई आयतन में उपस्तित विले क कि मात्रा को क्या कहा जाता है विलेन की सांधता कहा जाता है एक बार सभी लोग कमेंट बाक्स में कमेंट करेंगे यह डिफिशन कि विलेन की सांधता किसे कहा जाता है किसी विलेन के प्रतिकाई आयतन में उपस्तित विले की मात्रा को क्या कहा जाता है किसी विलेन के प्रतिक की मात्रा को क्या का जाता है विलियन की सांधता कहा जाता है आप लिखेंगे डिप्निशन के कि किसी विलियन के विलियन के प्रति काई आयतन में उपस्थित उपस्थित विले की मात्रा को विलेण की सांधता करें है प्रति-काई आयतन में उपस्तित, विले की मातरा को क्या करते हैं, विलें की सांधता करते हैं, एक बार सभी लोग इसे, कुमेंट बांग सेमच में भालन भी जो की तरीका बताएंगे, वहां से, आपके इकजा में का क्या तोssन जिसे कही जाती है। यहाँ पर ध्यान देना सबी लोग यहाँ पर, छलिए ध्यान देना सभी लोग यहां पे ध्यान देना सभी लोग यहां पे कि विलेन की सांता को व्यक्त करने की विदिया बिल्यन की सांथता को व्यक्त करने की विदियां कौन कौन सी विदियां है जिससे हम लोग क्या करते हैं ये जानना आपको सबसे ना इस नकित्हों परँसर्थतii है प्रतिस्थता मृत्रिश्थत के रूप है अब प्रतिस्थत के रूप में सबसे पहला आए भृमाण PSYTHA दर्बमान परस्टा दर्बमान परस्टा दर्बमान के प्रतिसर्थ के रूप में वैद करेंगे कैसे करेंगे किसी विलियन के 100 ग्राम में उपस्तित विले की मास्त्रा को क्या करते हैं अगर उसका परसंटेज निकाले तो उसे क्या करने दर्बमान परस्टा करेंगे कि अपली सकते हैं याप पर किसी विलेन के के 100 ग्राम में उपस्थित विले की मात्रा को क्या करते हैं काहते हैं कोई भी विलेन है उसके 100 ग्राम में उपस्थित विले की मात्रा को क्या करते कितने ग्राम में मेरे बाई सौ घ्राम बिलेंड में उपर दी विले की मात्रव का कािएगे परती सर्ठता कहेंगे तो देखिए ने का मतलब है इसको इसको कैसे मटवलो पान समझ में आएगी अभी नुमेरिकल करो dove मुझे मालूम है लिए इस समया रहा है तो मेंसिको इसमाल W पांगर यह कि इसमाल devlor क्या होता है जुद कि कि ब्लियम और इसमोगता कर देते हैं कि धर्मान पर सद्था कैसे निकलती कि मात्रा को किया का जाता है जिए अबِّक नहीं समझ में आ रहा है परशान मत हो ना चीजह में आ जरूर नीचे कंवेंड गुल करना आफिसको समझ में आएगा जब इसका निम्मेगल कहेंगे आइतन प्रति सत्ता आयतन प्रति सत्ता क्या होता है देखें बाई साब यहाँ पे दर्मान प्रति सत्ता था तो दर्मान प्रति सत्ता में क्या था सौ ग्राम में उपस्ति विले की मात्रा था आयतन प्रतिसतता कहेंगे यहाँ पे 100 ग्राम बिलियन में उपस्तित विले की मातरा क्या कला था दर्बमान प्रतिसता कला था एक बाद सभी लोग comment box में comment करेंगे इसका definition कि 100 ग्राम बिलियन में उपस्तित विले की मातरा को क्या करते है दर्मां प्रस्थ्त्ता कहेंगे। 100 mi आयतन में उपस्थित्र विले की क्या कहेंगे। मात्रा को क्या कहते हैं आयतन प्रतिसतता कहते हैं सौन मिली आयतन के विलियन में उपस्तित मिले की मात्रा को क्या कहते हैं आयतन प्रतिसतता कहते हैं क्या कहते हैं आयतन प्रतिसतता कहते हैं क्या कहते हैं उसे आयतन प्रतिसतता कहते हैं समझ में आरा है सभी को समझ में आरा है अंट 570 किसे करते हैं तो का eosa कि इसे पर देकले यापान इसे कापली अपान समाऍन दी एपान कैप्त परसेंटेज से बिख्त खता है इस्माल b का मतलब क्या हुगा इस्माल b इसी आगर आप लोग लिखो गया ही हापे लिख रहे हैं आम लोग ध्यान देना सबिलोग bred formerly का मतलब विले की मात्रा मात्रा और विक समें मीनि में कैपिटल भी का मतलब हो गया विलेन का आयतन उसी किसमें मिली में इंटू 100 करेंगे तो यह आपका क्या हो जाएगा आयतन प्रतिसरता निकल जाएगी क्या निकल जाएगी आयतन प्रतिसरता निकल जाएगी तो आयतन प्रतिसरता क्या होता है 100 ग्राम में उपस्तिजब बिले की मातरा क्या इंडिट्ट्ग्रमान पषिपता क्या इन परस्था क्या इस दोनों यहां पर आपको एक निमेरिकल करा दें ताकि आपको बहतर समझ में आए चीज है ठीक है तो सभी लोग चलिए निमेरकल की ओर चलते हैं यह सभी चीज़ें आप लोग एक बार नोट कर लीजिए मैं सामने शर्ट जाता हूँ हो गया नोट सभी से चलिए नोट कर लेना इसकी साट ले लेना कि चीज़ें आपको इतना साट में आपको नहीं पता चलिए किसी भी विरेन का सांता किसे करते हैं प्रतिकाई आतन व्पस्तित विले की मात्रा हो क्या करते हैं दो चीज़ें हमने की विद्या पड़ी एक तो दरभनान प्रसत्ता एक आतन प्रसत्ता इसके आगे हम लोग कंटिनु करते हैं इसके आगे आप हम लोग continue करते हैं इसके आगे अब हम लोग क्या पढ़ते हैं एक numerical करते हैं ठीक है एक numerical करिएगा सभी लोग इसके आपका नेमिर्गल को अभी आप डेख लोगे तो अपने से साल उक लूट इसनी मेर्गल को मैं पीडियेड में दिया हूँ ताकि आप लोग क्या करें जब अबने से मर्गल क envision का सलीच मिल जाए कुछ डाउट हो तो देख लें आप सभी लोग तो इसलिए दिया हूं लेकिन अभी देखो गए तो समझ भी तो आई जाएगा यह कुशन पढ़िएगा सभी लोग को यह कुशन आप सभी लोग पढ़िएगा तो कुशन क्या 40 मिली इतनाल का मैं थोड़ा सा मैं इंक भर लेता हूं तब तक आप लोग कुशन पढ़िए ठीक है और जिससे हो रहा है कुशन का जवाब भी नीचे कमिंट बाक्स में कमिंट कीजिए कि दसल क्या लाइट कड़ गई है इसलिए यहां पर आवाज इस्टर आ रहे है फिर भी मैं आपको क्लासेश दे रहा हूं क्योंकि मुझे कम्प्लीट कराना था सब्सक्राइब आवाज तो मेरी सही जा रही होगी ना बस लाइट कटने के वजय से फिनाथ की आवाज होगी इमेटर से तो उसे क्या दिक्कत होने वाला हूं आपको कान भर जा रहा है ऐसा कुछ तो नहीं दिक्कत है चलने देजे प्रच्शन समझ में इसमें क्या है 40 मिली आप से दिया है कि इतनाल है इतनाल है तो आपसे ये क्या पूछा है इतनाल का आयतन प्रस्त्ता ग्याद किजिए आयतन प्रस्ता क्या होता है small v upon capital v into 100 small v का मतलब क्या होता है milli में wille का wille का आयतन ये तो small v होता है capital v क्या होता है wille n का आयतन होता है wille n का आयतन होता है अब देखें यहापर क्या है ये इतनाल है इसकी मात्तरा 40 जा गया अरे भाई फिसे confused तो नहीं हो रहे हो आप लोग दिखाई नहीं दे रहा है बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहा है मझे अभी से पता चला दिखाई नहीं दे रहा है मैं आप लोगों को इसको दिखाई लवकाई दिया देता हूं तो ये दिखाई देने लगगा तो तो क्यों नहीं दिखाई देगा है नहीं दिखा देगा अब दिखा अब अपना थुरी मीटा हुगा इसी को छोटा कर देगा, तुझ नहीं पर जया देना, चालीस मिली कै इतनाल है? 320 मिली क्या है जल अब यह थनाल 40 मिली इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है इसका मतलब क्या है 40 मिली इतनाल का मतलब यह है कि यह आपका विले की मातर है विले है चुकि इसकी मातरा कम है तो यह आपका विले हो गया 320 मिली आपका क्या है यह आपका क्या हो जाएगा विलेयन क्या हो जाएगा विलायक हो गया दो चीजें यहां पर दिग गई है 40 और 320 मिले तो आप सिदे सिदे देखकर बता सकते हो जिसकी मात्रा कम वह आपका विलेक जिसकी मात्रा अधिक वह आपका विलेयक कि इसकी या आपका विले की आतर है गर्यागा गण को इसकी यह इआप का विले हें और है आपको मालुम है एक से मिलता में प्लस विलायक से बनता है यहां पर विलायक क्या आपका 40 है विलायक क्या आपका 320 है दोनों जोडेंगे तो 360 हो जाएगा यहां इन्टु 100 कर देंगे तो आपका आजतन प्रस्त्ता निकल आएगा या आपका आयतन प्रस्त्ता निकल आएगा तो 4 यह 4 से सुना सुना कड़ जाए 4 नौ चर्टिक जानी 100 बटे 100 हो जाए 9 हो जाए नहीं तो नहीं कर पाओगे ठीक है चलिए अब आगे चलते हम लोग अब इसका सलूशन सभी लोग देख लीजे यहाँ पर इस पीडियाप के जब आप लोग पढ़ोगे अपने से तो यहाँ पर सलूशन भी दिया गया है देखे रंगीन तरीचे से फारूला भी मैं यहाँ ब्हुंच के भी आँचार सक्ता यह सभी चीज़ें आपको समझागी गई है तब चलते है नेस पेज पर नेस पेज है आपका यहाँ भर दरभ्यमान आजतन प्रस्ता के बारे में अब इसको हम समझा जेता हूं औरी इसको हम क्या कर पिन्स पार देते हैं यह पीडियाप आ है आपको swimming दो क्या पढ़ना पूर द्रबमान आज़ तन प्रति सब्सकता फिसे हो फिसे कहा जाता है तो थो उसे जटा फिर मिली वियन में उपस्थित है सो मिली वियन में उपस्थित है कि ग्राम में मात्रा क्या खलाता है द्रव्यवान आयतन प्रतिक सत्ता कहराता है यानि यहां पर आपका सबसे उपर क्या इसको आम लोग किसे पता चीज़ करते हैं इस क्या आरी जब्लू अपान वी परसेंटेज से वैंक करते हैं जो आ जो आ यहां वी में पास्तित को आहिक railroad को सबसे पर के हाँ विवलियंगे वी उपर से को सबसें धर्मान आई को सबसें को सव मिली विल्यान में की मात्रा होती है उस भी इस में आप मिली मॉन थीकिए तो इसको अगर आप लिखेना चाहें तु विले की मात्रा बीकिसme – ग्राम में ठीक है आपान विलेन का आयतन औभीकिसमी मिली निया इन्तु हंडड़ Ст Matrix यह जाएगा दर्बान आयतन प्रतिसथता शूंट पत आ covered कि सबमझ में आ रहा हा सभी को अ भंवान आएतन प्रतिश्ट्टत अब नेस्ट आता है पार्ट प्रति compliant इसके क्या होता है? पर्ड प्रतिम्यान कि आप इसको बताने से परहे मैं सभी से कहना चाहूंगा इसको रोट कर लिए अ नोट कीजिए सबी लोग अब देखें पार्ट प्रति विलियन किसे करते हैं किसी विलियन के उन भागों की संख्या किसी विले की उन किसी विले पदात के उस भाग की संख्या जो दस लाख विलियन के आतर में उपरस्तित हो बात यह है कि जो पार्ट प्रति विलियन होता है इससे हम लोग प्रदूसर पर आके माप करते हैं तो यहां पर इसका डिसने कैं निकलके आती है कोई भी एकाईसा विलियन हो जिसमें विले की वह मात्रा जो दस लाक विलियन में उपस्तित हो किसी विलियन की आप लिख सकते हैं किसी विले ठीक है किसी पदात की विले की वह मात्रा जो 10 पावर 6 यानि 10 लाख 10 लाख किसी विले की वह मात्रा जो 10 पावर 6 यानि 10 लाख 10 लाख 10 लाख जो विलेन के 10 लाख भाग में उपस्तित हो उपस्तित हो उसे क्या कहते हैं पार्ट प्रति विलेन का है अब देखेए आपके एक्जामे इस पर कोशन नहीं पूछा जाता है कभी-कभी एक्जामनर आपसे एक्जाम में अगर इंटर्व्यू लेने आता है तो मज़े के लिए कुछ देता है पार्ट प्रति पी-पी-एम के बारे में बठा इसे हम लोग साट में पी-पी-एम करते हैं पी-पी-एम ठीक है तो क्या कहेंगे यानि विले की वह मात्रा तो दस लाख विलेन में उपस्तित है आप समझ सकते हैं यह बाटल में पानी जो है दस लाख हो इस बाटल में पानी कितना हो दस लाख मिली हो लिटर हो ठीक है दस लाख हो वन मिलियन हो ठीक है इसमें अगर थोड़ी सी मात्रा हम बिलेन की डाल दें तो बिलेन की मात्रा औ चाल में उपरस्तित उसे क्या क्या करते हैं पार्ट परतिक बिल्यन करते हैं आइए नोस को देख लेए तैकि आप लोगं को और अच्छा समझ में आये है से वह यह लो हैं कि यहां पर आपका दर्भान आयतन प्र्स्ता निदॉर समयन आ रहा है आप समझ में आएगा हम हाटी जाते हैं हमआटी जाते हैं पूरा देख लिजी आप सभी लोग दिखाए ज़रा द्रब्मान आयतन प्रसत्ता पेज नमर 6 पर है ठीक है नीचे देखें पार्ट प्रति विलियन, यहां पर इसका फर्मुला लिखा है, नीचे आए पार्ट प्रति विलियन, किसी विले के पदात के भागों की वर संख्या, जो विलेन के 10 पाउर 6, यहां पर इसका फर्मुला लिखा है, यहां पर इसका फर्मुला लिखा जाता है, अब हम लोग पढ़ने वाले मोललता, अब ध्यां किसे समझना, मैं कुछ बातें आपसे ध्यां से करना चाता हूँ, हम लोग क्या करेंगे आगे, चार चीज़ों को पढ़ेंगे, नार्मलता पढ़ेंगे, यह 4 चीज़ें आप सभी के लिए बेसिक है, से चार चीजों से सबसे ज्यादा क्यों आते हैं यह आपको बहुती द्धान पुरोगी na चारों हो फ़लीबाक, दुसरी बात है मैं सबसे पले इन चारों चीजों के बारे में आप को बेसिक बताऊंगा numerical नहीं पुरसे कि बाद तुरंद फिसर की मॉलधर लेंगे उसके लेंग से निमिर्कल कराओं स्मॉझ में नहीं ओए मैं क्या कराओं कि इन चार चीजों को पाहसे समझ आपकोि एक होईंट को रिफिंसन बता हुंगा क्या होता इसको कराने के बाद इन चारों को पढ़ा दूऊंगा इसको दुबारा उठाऊंगा इससे क्या होगी चीजें एक ही क्लास में आपको दो बात देखने को मिल जाएंगी तो समझ में अच्छा आएगा, ये मेरा concept है, ये मेरा मानना है, भग्मान जाने आपको समझ में आएगा या नहीं आएगा, ये आप मुझे तभी पता चलेगा, जब आप नीचे comment box में comment करके हमें बताएंगे, ठीक हैं, तो चलिए lecture को start करते हैं, नजटेके तो आप सभी पढ़ेंगी मूलत्ता अब हम लोग मूलत्ता के बारें पढ़ेंगी ठीक है मैंने आपको बता दिया कैसे आपको पढ़ाएंगे आगे ठीक है मूलत्ता और दोनों चीजें एक साथ पढ़ेंगे मूलत्ता और मूलत्ता दोनों चीजें एक दूसरे से नाम मिलती होती है कंफ्यूज होते हैं काफी लोग मूलत्ता यह मूलत्ता है और वह आपकी मूलत्ता है किसी भी विलियन की सभी लोग ध्यान पुर्यों सुनना और कमेंट बाक्स में लिखते वे चलना तब कोई भी विलियन है किसी भी विलियन की एक निश्चित आप पर यहां से कुछन सबसे ज्यादा कूछे जाते हैं लपरवाई नहीं चलेगी लिखोगे सभी सभी लोग कमेंट बाक्स में अब ध्यान पर सुनोगे सभी लोग मैं लिखूंगा तो आप लोग भी लिखोगे ठीक है ध्यान पर सुनना सभी लोग किसी निश्चित तापत प्रती लीटर विलियन में उपस्तित मोलों की संख्या क्या कलाती है अरे भाई इस बाटल को लेते हैं समझ में आ जाया इस बाटल समझ लेजिए इसमें एक लिटर पानी है इसमें जितने मोल भर देंगे विले यानि गुलकोच वही आपकी मोलर्ता कलाईगी यानि डिफ्रिंशन इसका क्या हुआ प्रती लीटर में उपस्तित मोलों की संख् प्रता साहुति अप्लिख सकते हैं किसी मिले के एक निश्चित ताप पर पर एकड़ीर ताप निसे तपर और अट उना थे ताप पर विलेयन में में विलेयन के एक लीटर में लीटर में उपस्तित मोलों की संख्या मोलों की संख्या मोलर्ता कहलाई है बात समझ मैं यानि एक निस्टित ताप पर एक लीटर में जितने भी मोल उपस्तित होंगे वह क्या कहलाईगी मोलर्ता कहलाईगी यानि मोलर्ता को जो है हम लोग कैप्टल यम से प्रदर्शित करते हैं से प्रदर्शित करते हैं कैप्टल यम से प्रदर्शित करते हैं कैप्टल यम is equal to क्या हो जाएगी विले के मोलों की संख्या आपान विलेन की क्या होगी विले के मोलों की संख्या उपर लिखेंगे नीचे क्या लिखेंगे विले के मोलों की संख्या आपान विलेन का कुल आयतन विलेन का कुल आयतन प्रति लिटर में प्रति लिटर में उपस्तित मोलों की संख्या क्या कहलाती है क्या कराता उस विलेन की मोलर्ता कराती है किसी विलेन के प्रति लीटर में उपर्तित मोलों की संख्या क्या कराती है मोलर्ता कराती है इस पर अच्छे अच्छे निमरिकल आपके एक्जामे बनते हैं और हम भी निमरिकल कराएंगे तो पहले डिप्रिशन समझ लिए है मोलर्था की मोलटा की नार मल्ला की मोल प्रवाथ की एक सिस्टेमेटिक ढंग से सब बड़े तो मोलृइन की निशिद नाप पर विलत उप्रत्य लिटर्र में हम्हूरों की संख्या़ कंती है결ें की मोल अब यहां ध्यानänge सबी लोग मोल कैसे निकलते हैंगे कि मोल कैसे निकालते हैं वैसे आप लोग अच्छा ही जारेन पढ़े होंगे मोल और मैं भी बताया था जड़ा पता ये कमेंट बाक्स में कमेंट करके कि मोल कैसे निकालते हैं मोल निकालने के लिए जो ही आपका विले हो विले के उपर ग्राम में मात्रा नीचे लिखेंगे उसका विले का अडूपा ऑरे एक्जामपल लेते हम तो एक एक्जामपल लेते हुँ इस जलका आपको डियाक करना है अव्ष इतना कितना ग्राम हो गा और क्या होगा बताये जरा कमेंट बाकस में कमेंट करके सबी लोग 都 36 ग्राम जरल है 36 ग्राम इसका मोल च्राथ करना मोल कैसे भिश्त किया जयता है ग्राम में मात्र से म可能 निचेए विले का हैर ब्ले करेंगे आक्सीजन का होता कितना सोलह मोलं नियानि मोल जाएगा जाये मोल गात करने के लिए को वी तवा तो देत उसमें आपको क्या करना होता है उसका ृपर ग्राम में मातरा रखते हैं नीचे उसके अड़ुबार से भाग देते हैं ये तो आपका प्रक्रिया हो गया मोल ग्यात करने को लेका ठीक है तो हम लोग क्या करते हैं इसको इसको इसमाल डबलू से पदशित करते हैं ठीक है इसको इसमाल यम से पदशित करते हैं ठीक है तो और यह आयतन को capital V से पदशित करते हैं तो इसका formula अगर हम लोग लिखे तो क्या हो जाएगा molartha capital M is equal to हो जाएगा small w upon small m upon capital V यह हो जाएगा यह हो जाएगा यह इसका फर्मला हो जाएगा अब हम लोग लगे हाथ मोललता समझ लेते हैं सर मोललता मोललता दुनों अलग अलग होता है क्या बिल्कुल अलग अलग होता है इसकी तोदोनों luck एक नाम अलग है यहां पर मोलता है यहां पर मोलता है लग के जगव रहे जगह दोनों चीजें अलग होती है दूनों का नाम भी अलग होता है क्या मोलता प्रिंसे समझ लेते हैं किसे घुलिएक लिचिता पर एक लीटर में उपस्तित मोलों की संख्या क्या कलाती थी मोलता कलाती बात कर लेते हैं मोलता की तो मोलता किसे करते हैं कोई भी आपका बिलियन हो उस बिलियन के एक हजार gram क्या सूड़िये 1 kilogram 1000 gram या 1 kilogram 1 kilogram 1000 gram में उपतित मोलो की संक्या पहो क्या करते हैं मोललता करते है आप ठीसर समझना उससे पहले मोललता समझने से पहले मोललरता समझ लेना ईक बार मोलरता में क्या था आपका किसी विलियन के एक निचता पर प्रती बिल्यर में में इस्कार आर één कि प्रती लीटराओ फ़र्ति विले के मोटरा था आपका लगर कल और सब्सक्राओं अब सबी लोग सामने आएंगे और तेजी से बोलेंगे मेरे साथ मोलता का किसी विलियन के किसी विलियन के एक हजार ग्राम या एक किलो ग्राम विलायक में उपरतित एक हजार ग्राम या एक किलो ग्राम विलायक में उपरतित विले के मोलों की संख्या को उस एक्जान में पूछा जाता है डिफिनिशन मेरे भाई दिफिनिशन भी पूछा जाता है मोलर्ता पर टिपड़ी लिखिए मोलर्ता पर टिपड़ी लिखिए तो आपको आना चाहिए देखिए इससे जानने से पहले इस मोलर्ता का हम लोग मास्तरक जान लेते हैं इसका इकाई क्या होता है मोल प्रति लीटर होता है इसका मात्रक इसका है चलिए मोलर्ता का मोलर्ता का डिफ्रिशन हम लोग लिखते हैं मोलर्ता किसे करते हैं किसी विलियन के आप सभी लोग मेरे साथ लिखना किसी विलियन के विलायक के एक हजार ग्राम एक हजार ग्राम या एक किलो ग्राम एक किलो ग्राम में उपस्थित विले के मोलों की संख्या कि विलेन की मोलता कहलाती किसी विलेन के विलायक के एक हजार ग्राम में उपस्थित विले के मोलों की संख्या क्या कि विलेन की मोलता कहलाती कि यहां पर क्या था विलेन की एक लीटर आयतन में उपस्थित मोलों की संख्या था यहां पर एक हजार ग्राम एक हजार ग्राम विलायक के में उपस्थित मोलों की संख्या है बास समझना यहां पर इसको इसमाल यहम से पदर्शित करते हैं से पदर्शित करते हैं कि इसमाल आगे की विले की मोलों की की संख्यार विले کی मोलों की संख्यार नीचे हुझा गेंड़ विलायक का 1000 घ्राप गा इक किलो ग्राम या तो एक हजार ग्राप इक 5 गराम स Candiceози या बैके के मोल उपर लिखेंगे नीचे विलाय का 1000 ग्राम या फिर एक किलो ग्राम लिखेंगे तो मोलो की संक्या को कैसे निकलते हैं मोलो की संक्या कैसे लिखते हैं यहाँ कोई भी दर्मान यहां पर रखेंगे हमलोग किलो में रखेंगे अगर अभी नहीं समझ में बने राना 20-25 मिनट के बाद 20-25 मिनट के बाद हम फिर से मोललता मोललता उठाएंगे तब वहाँ पर आपको निमेरिकल भी कराएंगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा तो दूनों के बीच दिफरेंसेश क्या है। यहां पर एक मोल्न किस में में घुल रहे हैं ? सबद देफरेंसे सापको समझ मैं दोनों के बीच अंतर क्या है यहां पे जो एक मूल किसमे घुन है एक विलायक की ग्राम कि विलकर में चीए फारीट ग्राम में में फीनन झुलें यहां पर ऐक मौल आपके एक में अगर आप लोग नोट्स में देखना चाहेंगे तो आए नोट्स में भी देख लेते हैं कैसे इन चीजों को समझाया गया है कि यह तो मोललता की बाते हो गई हाँ अगर कि यह होगी में ऐस पर आपका यहां पर जहान दों लटा कि यह विलेयद कि एक 10000 kg में 1000 ग्राम 1200 ग्राम काती इस और प्रतिल लीटर होता है यह होता अब अ हम लोग पढ़ने के बाद मैं फिर चारों को फिर से एक बाल बताऊंगा तब वहां पर निमेरिकल कराऊंगा तो दो-दो बार आप लोग मेरे से पढ़ोगे तो चीज़ें याद हो जाएंगे कब बताऊंगा अभी 20-25 मिट बार यानि कि अगले लेक्टर बताऊंगा इसी लेक्टर पूरा होने वाला है इसमें निमेरिकल भी कराने वाला हूं और सभी चीज़ें कराने वाला हूं तो अभी आप केवला केवल डिप्रिशन से रूबरू करा रहा हूं पर्चे करा रहा हूं उसके बाद मैं इसके आगे फिर से इनको निमेरिकल पढ़ाऊंगा फिर इसका मैं पढ़ा रहा था लेक्चस्ट बढ़ी बbor में उनको तो पुरा यादी वह जा रहा होगा उनका तो फूच पूछना यह नहीं है उनका तु सा खुशना केकck को तो कि पूरा heart ow गया उनको तो मज़ा आरा होगाना मौली Bowlit DO परताना आप लोगों को चलिए ऐगा मजा पर्तान मत हुणा आएगा मजा आए गाए बिलकुल मजा अएगा देखिया है लाइट कबन दो ही छानू हो जा रहा है बंद हो जारा इससे क्या थोड़ी मड़ी आवाज भीर इना तो इसमेनेज कर लेमा ठीक है ये सबी चीजे होगी मोलता मोलता अब हैडिंग करना नार मलता है देखें मेरे साथ आप लोग जूड कर पड़ो तो मैं इस बात की गारांटी देता हूँ जिस भी आप लाइन टीचर से आप लोग पढ़ रहे हो वह अखाक नहीं कभी आपका पीपर देखते हैं नहीं देखते हैं कोई अनालसिस नहीं करते हैं उनसे जाब पूछ लिए सब लास्ट इयर में हमारे एक्जामिक कौन कौन से कुछन इस चेफ्टर से पूछी गया थे एक टीप पर नहीं बता पाएंगे हमसे पूछी मैं आपको बता दूंगा यह कोशन 16, 17, 18 किसमें बदल चुकी है, अब ट्रेंड बदल चुका है, कोशन बदल चुका है, अभी तो आप लोग पढ़ाई कर रहे हो, बाद में आपकी अच्छी तयारी नहीं होगी, जब एक्जामिक पेपर आएगा तो लगए सर्फ कुछी ने बताया नहीं, इसलिए मैं जो पढ़ाता अब आप लोगें को कुछन का प्रेक्टिस करा रहा हूँ, डिखा हूँ कैंज बहुत बहुत रहता है, जो चीजे मैं जैसे कर रहा हूँ मैं तो कहत दो आओ यार मेरे साथ जुड कर पढ़लो sharpledge exactly I will about five unique प्राबलम होती है कुछ यूटूब के भी सिस्टम होती है तेकि वहाँ पर आपको सभी चीज़ें एक साथ पुले हैं नमर है नीचे आपको टेलीग्राम नमर इसी पर आप लोग कॉल और करके या मैसेज और करके पूछ सकते हो अगर आपको जरूरत हो अने था फिर मैं यू और बढ़ियां तरीके से पड़ाई करने को लिगा है तो बहुत ही ना मात्र के फिस्टम हम आप लोगों को त्यारी कराने वाला हूं अभी नहीं लांच है लांच जल्दी हो जाएगा आप सभी के टार्गेट वैच होगा जिसमें मात्र साथ से सत्तर दिन में आपका सर्त पूरा सलेबस कंप्रेट करने का लच्छी होगा डेड़ी 1-5 गंटे की क्लासी होगी फिस्स की ऐसी कुल सब्जेक की क्लासी होगी 4-5 गंटे की मिलाएगा बहतरी तरीके से तैयारी होगी और आप लोग चाहते हैं तो जूट कर पढ़ना तो पढ़ सकते हैं कोई बहुत ज देने की यूटूब पर पढ़ाना बन यूटूब पर चलेगा यार यूटूब पर जैसे चलाया चलेगा मैं इस बात की कहता हूं भाई नाम मात्र की फिस लूँ या फिर फिर फिस भी लूँगा तो बहुत ही कम खांसर को देखते हो नो कैसे कैसे फिस रखतें 100 रुपे 200 बस उनीक सर से मेरा इस्प्रेशन है और उनी की तरह से मैं आप लोगों को प्यारी कराऊंगा खांसर का कोई भी फिस आप देखेंगे 200 रुपे से अधिक नहीं है हम भी उनसे कमी रखेंगे और मैं उनको बहुत भी बड़ा मामता हूं और मेरे इस्प्रेशन मैं उन्हीं से लेता हूं बहुत ही समस्याओं से जूर्च कर वो पढ़े हैं अधिक उनके कोचिंगे सामने बंबारु चल रहा था जानते ही होंगे आप फिर भी कुछ चीज़ें सिश्टम चलाने के लिए कुछ चीज़ें करनी पढ़ती हैं अगर आप लोग चाहते हो करना तब मैं करूंगा नहीं चाहते हो तो नहीं करूंगा ठेक है अभी तो सब सब्सक्राइब करना पड़ेगा नहीं करोगी तो चलिए आगे की कुर्शन सब्सक्राइब करते हैं नार्मलता का है अगे करेंगे नार्मलता नार्मलता किसी करते हैं नार्मलता कि साथ करते हैं शुक्राण यह जाने और अघी आप नार्मलता की Abram निश्चित ताप पर विल्यन के एकांग आतन कुस्तक में लीटर में उपस्खित किसके विले के ग्राम तुल्यांकों की संख्या वैसे कोर्स की बात करें तो कुछ लोग कोर्स हजार रुपे में एक सब्जेट का दे रहे हैं कुछ लोग तो ऐसे बड़े बड़े चैनल स्वाले हैं नाम नहीं लोगा पांच-पांच हजाद में कोस्ते रहे हैं अरे यार बच्चों को इतना मत लूटो सस्टे में भी हो का हम हो सकता है फिरी में भी आप पढ़ा सकते हैं हांक देटेंस के साहा कि पढ़ाना था सस्ते में भी 100-200 का में见 भी सकता है आज आच के बढ़े हैं वह चला सकते हैं तो आप लोग क्यों नहीं चला सकते हो चला सकते हो ठीक है यह मैं करके दिखाओं आप को य आपको कोई भी प्राब्लम नहीं होगी, आज नहीं, आज के बाद आप 12 के बाद भी जो आप कम्टिशन एक्जाम सोगरा तैयारी करोगे, उसकी भी मैं तैयारी कराओंगे, बहुतरीन तरीके से, बहुतरीन पीचर्स के साथ, ठीक है, तो चलिए इसको लिखिए सभी लोग, मोलता का डिपीशन, निचित ताप पर, विलेन के एकांट आयतन में उपर 30 विले के ग्राम, तुल्यांकों की संक्या को क्या करते हैं, विलेन की नार्मलता करते हैं, और देखिए मेरे एक खुश्त जूश्ती, मैं आपको जो पढ़ाता हूं उसको नोर्स भी देते हैं, आ कमस्पम आपके बॉर्ड में 40-50 लाग रिटेंट पढ़ते हूँगे। कितने लोग पढ़ रह था हैं, और मैं इतना चाहता हूं, जितने लोग पढ़ रहे हैं, उनका परसिंटे मिल दगते हैं, अच्छा परसिंटे मिल लाएं, उनको आ रहा है है, उनको आ र्रायया सभी कि येंसे पलेसित कदे मिन करते हैं silicone DOC येन इजी कॉल टू ढोल कि अबिले की बुले विले की मात्रा वो भी ग्राम है विले की मात्रा ग्राम है यह क्या है तुल्यां की बार डबु क्या आयतन बी लीटर में अब आपको मैं सबी चीजे समझा दूगा अभी समझ कर क्या करोगे अभी जो मैं लिम्टेट चीजें बता रहा हूं उसी को समझे अलाकि नोट्स में देखो गे तो मैं यहाँ पर भी कुछ चीजे लिख डाला हूं देखना चाहते हो देख लो भाई, नहीं कहोंगे सार नोट्स में लिखे थे आप यहां पर नहीं परा है, यह दिखे हो, लिखा हूँ, लेकिन अभी आपको इस पर परसान नहीं होना है, इस पर परसान नहीं होना है, आपको क्या करना है, ऐसे ऐसे देख लेना है, हम आपको कि आपके में लिखा हूँ। आप छल्एंगता में पढ़ा हुआ है। आप लोग देख लेना उसरी के लिखा हुए यूँ रहां। आप ट individual फह कि intend जैसे इसनो है। में कोई सी इर्भर्वाज के बारे में आप कि ऍकीं से मानना मोल प्रभाज आपके अब बहुत मार कुछा जाता है आगे आपके बारें पड़ो जी अपर से में झमोहल प्रभाज के बार फिर बुностью मोर था दूर का गली तो मोल प्रभाज नहीं में कई लाकिस के नहीं हैं हम आपको बता सकते हैं बहुत ही कठिंग कठिंग कोशन जो कि न्रावल के नियम पर कोशन आप एच्छी कवनमन दावनमन वैलें भी आपको मौल प्रवाज का यूज आएगा इसलिए मौल प्रवाज को सरजारा सभी लोग ध्यान पर देखना ठीक है इसे हम मिटा दें ल करते है मोल प्रवाज हम आपको एक गीजामपल देता हूं महाली जी आपकी पास एक ऐसा चीज है माली जल isz好 कि पडल है माली कोई एक billion है है कि विलियन जो की ए आउर 20 बिलकर बना है तो इसमें अगर आपसी कद्ला जाए एक का मोलं ग्याद कि जे घटक एक हम ऑषाद एक ओर रहेंगी तो ईटक करेंगी यह उपर रखेंगे नीचे का मौल प्लस की का वोद पर विल्यन में किसी घटक विशेष का मोल प्रभाश उस घटक के मोल के अनपाब को क्या करते हैं मोल प्रभाज करते हैं सभी लोग मेरे साथ मेरे साथ सभी लोग बोलेंगे मेरे साथ सभी लोग बोलेंगे आवाज आपके पडोसी तक जाना चाहिए कि परसेंटेज आपका आ रहा है 90 प्लस परसेंट आ रहा है आप सभी ला बोलेंगे मेरे साथ कि मोल प्रबाज किसे काते हैं किसी भी विलियन में किसी घटक विशेष का मोल प्रबाज किसी घटक विशेष का मोल प्रबाज घटक विशेष के मोल तथा विलियन में उपरति सभी घटकों के मोल के योग के बराबर होता है अरे बोलोगे सभी लोग मेरे साथ एक बार फिर से बोलना मेरे साथ किसी घटक मिशेस का मोल प्रभात उस बिलियन में उपर थित सभी घटक का मोल उपर तरसी तह किसी घटक किसी घटक विशेश का मोल प्रभाज, किसी घटक विशेश का मोल प्रभाज, उस घटक के मोल तथा विलेयन तथा विलेयन में उपस्तित, उपस्तित सभी घटकों के मोलों के योग के अनुपात के बराबर होता है, यानि किसी घटक विशेश का मोल प्रभाज, उस घटक में उपस्तित सभी घटकों के मोलों के योग के अनुपात के बराबर होता है, इसे हम लोग किसे पदर्सित करते हैं काई से पदर्सित करते हैं और इसका मान कभी भी एक से अधिक नहीं होता है इसका मान कभी भी एक से अधिक नहीं होता है इसे काई से पदर्सित करते हैं इसका मान कभी भी एक से अधिक नहीं होता है बोले समझ में अर्य बोले समझ में सभी की समझ में तो आ रहा ना चीजें समझ में आएंगी Stacyуса में बश पढ़ोगे तब गटक विशेट का मोल परबाज क्या एकिwashा इसका मोल निकालने बागिस अबसे मोल निकालतर जोड देंगे मेरे भाई मेरे सभी यह आउब फर से हम ereem सुरू करते हैं फिरसे सरूर करते हैं मोलॉर्टा से 27 में में इन चीजों का लुवार बताया अब मोललता और अर प्रबाज और नारमलता इंस तभी के निमेरिकल के साथ में देखेंगे और एक घंटे तक है कुछ आप लोग यही देखने वाले हैं नुमेरिकल के साथ है तो फिर से आप सभी लोग हैडिंग करेंगे मोलता उससे पहले इसको अगर नोट करना चाहते हैं तो नोट कर लीगे अभी अभी एक गंटे पहले हमने आपको मोलता के बारे में बता था एक गंटे आप 20-25 मिन पहले हैं मोलता के बारे में बता था ज़रा सभी लोग मोलता का डिप्निशन फिर से कमेंट करेंगे कमेंट करेंगे तो देखो याद है कि भूल गया भी आप दुबारा में बताऊंगा तो नहीं हुलेगा कि की निमेर कल भी तो करना है कि अच्छा एक बार मैं दिखा दो इन लोगं को नोट्स झालना जरू है कि कि नोट्स से ही लोग पढ़ेंगे तो फिल ठोजी कि थे एक जाएगा उसके बाद फिर से मौलर्था वाला हूं अब दियान देना अब मैं दुबारा नहीं लिखाने वाला हूं आप लोगों को फिक है नौसते ध्यान देना समझ में आये किसी विलियन की एक लीटर में उपरस्तित विले पदात के मोलों की संख्या क्या कलाती है मोलर्ता कलाती है डिफिनिशन सभी लोग समझ में आ रहा है समझ में आ रहा है डिफिनिशन सभी को किसी विलियन की एक लीटर में उपरस्तित किसी विल्हन के एक लीटर में मुल ऑपरस्तित्ं मूलों की संख्या को क्या करते हैं。 मोलर्ता कहलाती है किसी भी बिलियन की प्रति एक अंग लीटर में उपस्तित मोलों की संख्या को क्या कलाती है मोलर्ता कहलाती है ठीक है प्रति एक अंग आयतन कोश्टक में लीटर में उपस्तित मोलों की संख्या मोलों की संख्या क्या कलाती है दिफिरिंशन आपका यही एक लाइन का है वैसे किताब नोटस में पूरा लिखाऊंगा यहां पर लिखूंगा टाइम बेश बेशा किसी विलियन के प्रती एक आंकर आयतन में उपस्तित मोलों की संख्या को क्या कहेंगे विलियन की मोलता कहेंगे किसी विलियन के प्रती एक आंक आयतन में उपस्तित मोलों की संख्या को उस विलियन की मोलता कहेंगे अब इसे मैंने आपको बताया था इसमाल यम से पदसित किया जाता है किया जाता है इसमाल यम से पदसित किया जाता है मैंने आपको बताया था इसे किसे पदसित करते हैं इसमाल यम को पदसित करते हैं और मोलताई जी कोल्डू क्या होती है मोलों की संख्या अपान विलेन का आयतन वह भी लीटर में मैंने आपको बताया था अभी आपको निमेरकल साएंगे अगर आपको निमेरकल आएंगे तो आपको दो-चार चीजों का मान खोजना है मोलों की संख्या ग्याद करने के लिए आपको इसमाल डबलू का मान खोजना है जो कि विले का विले का ग्राम में में तरब मान होगा ठीक है इसमाल डबलू का मान होगा इसमाल एम का मान जो कि विले का अरुभार होगा इन दोनों को खोजना निचे आपको विलेन का आयतन जो कि कैप्टर B के रूप में विलेन का आयतन लिखना है उपर किसको लिखेंगे इसमाल डवलू विले का ग्राम में द्रबार निचे किसको लिखेंगे विले का अडुभाल लिखेंगे इसमाल लिखेंगे इंसर आ जाएगा और एंसर जो आएगा more 你 के प्रति लीटर के रूप में आएगा एगा थीसरी बात की अगर माली जै आपके पास कोई विलियन दिया गया है बात समझद लेना उसके बाद해 दिम्रेकल करेंगे मज़ा आएगा और कोई विलियन दिया गया है उस किया है आपका यम1 मोलर्ता दो विलियन है यह और भी बताना जरा बताना विलियन की मोलर्ता क्या होगी ऐसे कोशन पूछा जाएगा तो क्या करोगी विलियन की मोलर्ता ग्याद करने के लिए आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा समझते हैं क्या करना पड़ेगा ठीक है देखो इसे क्या करेंगे यहां पर M3 लिखेंगे जो कि आपको मोलर्ता निकल देंगे इन दोनों को मोलर्ता को जोड़कर इन दोनों के आयतनों से भाग देंगे फिए इस बास मिलाई और एक ही बड़े ड्लास में डाल दिये ऐसे कुष्ण पुछा जाता आपकि जामे indeed इन दोनों कि बड़े गिलाश में या बाल्टी में डाल दिये तो इस बाल्टी वाले विलेन की मौलर्ता क्या होगी मालू मैं आपको इन दोनों मुलत्ताओं को गुड़ा करेंगे M1 B1 प्लस M2 B2 करेंगे लास्ट में B1 प्लस B2 से भाग देंगे यह M के बराबर आए यही चीज़ तो मैं लिखाओ लिखाओ मैं इसको नीचे लेते गया है यह उसके बराबर हो जाएगा बात समझ में आई आपको M1 B1 करें एक्जामनर है कुछ भी करेंगा करेंगा नहीं तो मज़ा कैसे आएगा वह कि नारमल्टा देदेता है मॉलत्ता से पीज पूछता है कैसे ग्यात करोगे मॉलत्ता के अगर करोगे झ्लारन अगर आपसे नार्मलता दे दे मोलता पूछे तो कैसे घ्याद करोगे ध्यान देना सभी लोग आगे निमेरकल भी आने वाले हैं बच्छे अच्छे निमेरकल साएंगे आप सभी के लिए ठीक है आप सभी के लिए अच्छे अच्छे निमेरकल साएंगे ध्यान देना सभी ल हैं तो कैसे ग्याद करोंगे नर्मल्ता में हम लोग सहें जगता से भाग देंगे कि नर्मलتा श्मीजगता हो जाते आधडिया है अब को मोख्ण करने से पहले एक वाद सभी लोग अपने आपके शाके आप पर से लिएंटे अधीने आप İşteo 36 minutes कि वा शांवी लोग पाने वर आप दिमाग लगेंगे बोलो इसको रब करते हैं कि निमेरकल आने वाले सभी लोग स्वागत करेंगे निमेरकल की उसके पहले आप सभी लोग को आप सभी लोग उससे पहले क्या करने वाले हैं यह नोटसस देख लिए हैं यहां पर मुलत्ता के बारे मैं फिर से लिखा हुआ हूँ इसके साथ ले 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 लिजिए और इसके सामने आगर आप देखोगे तो सेकेंड पेज पर यहां पर इसे निमेरिकल शुरू है यहां पर वही चीज़ मैं लिखा हूं कि अगर दो चीज़ों को आपस में मिलाया जाता है तो क्या होता है नीचे यहां पर लिगें एगर मिलियन की मोलता तथा मोलता में संबं मिलाया तो तो पाइस नहीं दिखा दे रहा हूं को मिली गुला हुआ है और विलियन की आपको मुलत्टा ग्याद करनी है जिस में पांच भप ग्राम यनियोग की 450 मिली में खुलावाई मुलत्टा ग्याद करनी है कि अरे कितने लोग को आ राए कुशन अरे किसको गिसको आ राहा है कुशन वैं बन्दारी से बताना ज़रा है अरे B G yeah हमने आपको मुलता ग्याद करने करने के लिए हैं पर दिखाए रहां डिकाय डिकवाइड मुलताग आट विलता करने के लिए मैंने आपको फार्मूला ग्यात करने कि द्रबमान क्या अब देखू अग और यहाँ पर यह क्या गोला जाता है यंद्योच ऑब यह यह अब यह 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 गोला जाता है इसका अरुभार लिखेंगे अड़ुभार यन्योज का अड़ुभार क्या होता है बताइए जरा यन्योज का अड़ुभार क्या होता है आपको मालूम है यन्य का परमाडु भार होता है तेज आक्सिजन का सोल है हार्डोजन का यह जोड़ेंगे क्या हो जाएगा चालीस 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 यह आपका वैलु मिली बिलियन में घोला जाता है यहां पे capital V का value है 450 मिली लेकिन यह कोशन तो कहता है मुझे मीली में चाहिए ही नहीं मुझे तो चाहिए मुझे तो चाहिए लीटर में तो मीली को लीटर में बदलने के लिए आप क्या करेंगे 450 से में 1000 से भाग दे रहेंगे यह आपका लीटर हो जाएगा यह आपका लीटर हो जाएगा यह आपका लीटर हो ज इसको आप लोग ऐसे भी ली सकते हो एक बटे आट इंटू हंडेड़ बटे पैतालिस इसे भी लिख सकते हो अब यानि हंडेड़ बटे पैतालिस बुड़े आठ हुजाएगा इसे साल्व कर लेना सभी लोग आठ पच्छे चालिस क्या और आठ चोकु बटीस चार चार चतिस तीनसो चाट इसे साल्व कर लेना आगे एंसर आजाएगा कोई बड़ी बात नहीं है अब हम चलते हें नेश्ट कोशन की तरफ नेश्ट कोशन की तरफ चलते हैं तों गलती ओर आएक ऩ्या stay next question, next question आप ऺज़ारें काफी questions हैं आपा ना में मोलता से काफी question रखाऊं ठीकर इसको आओर काटू मैं कुषिक है कि कोस्टन एक इसकी ऊपर दिखाई देरा निस्ट कोस्टन अभी को जरा बताना इसका का एंसर क्या होगा नेस्ट कोशन का अरे जरा बताना सभी लोग नेस्ट कोशन का एंसर क्या होगा दिखाए देना है सभी को बताना सभी को नेस्ट कोशन का एंसर क्या होगा मैं निश्ट कहूंट का एंसर क्या होगा जरा बताना है पांच ग्राम की सियल को एक लीटर जल में घोला इसमाल यम इसकोल टू फर्मला क्या होता है आपको मालूम होना चाहिए नीचे लिखिए इसमाल यम इसकोल टू फर्मला क्या होता है आपको मालूम है क्या होता है मैंने आपको बता है से प्रदाशिक treaty को सबस्क्राइब करने यह आपको सब्सक्राइब करने तो कराम यह यहां पे यहां पर कोशन में W कितना ध्या हूब है आप ध्यान देना को और यहां वक्तना मान दिया है 15 ग्राम कहरा है इसमाल का बहलो किया आपको याद होना चाहिए मेरे भाई हम कुछ नहीं कर सकते हैं अगर आपको याद को याद नहीं है कि पोटेसियम का 49 होता है कि पोटेसियम का 49 होता है कि इसको जूडएंगे तो कितना हो जाएगा 49-35 यहो जाएगा एक लेटर जर्मेंग डोला जाता तोब विलेन का अायतन कि क्या हो जाएगा है लोग एक लीटर जल में बोला जाता है तो गलिंटर क्या ऊजाए गा एक लीटर बेलिंटर को जाएगा करना आप सभी चीज़ों और अब सब यहां पर हो जाएगा पंद्राय गराम ऊपर हो जाएगा इसे सभी लोग साल कर लेना आपका आएंसर आ जाएगा अरे यह हो जाएगा चलिए इसका वहला कॉसन को हम लोग देखते थे इसका सलूशन भी आपको दिया हुआ है इसके निचे वाले कोशन को हम लोग देखते हैं है इसके नीचे वाले questions को देखते हैं हम लोग ना एक मेंट इसका solution देख लो यहां पर दिया है अगर आप PDF लेते हैं तो वहां पर PDF कोई पैसे देकर नहीं लेना भाई मैं जो पढ़ाता हूं 100% जब बैट बैचे जोंगी तो बता दिया जाएगा वहां पर भी आपको पढ़ाए जाएगा और भी बहुत ही ना मातर के पीस में ठीक है पॉस्टन को पढ़िए इस को मेरा मन नहीं कराने का इसके नीचे आपको नहीं कराऊंगा तो पॉइंट वण यह यह टू यह फो फोर को 500 लिटर विलियन 500 मली । बनाने के लिए है जोल हो जाएगा मुझे कराना पड़ेगा को इसके नीचे वाला भी मुझे परसिंटेज की देंए चलो चलो जाने दो मैं ऐसा करता हूं यह कोच्छन आप सभी के लिए मैं छोड़ देता हूं मैं हलका सा हिंट देकर हलका सा हिंट देकर मैं आप लोगों को छोड़ देता हूं कि कुछन में क्या पूचा गया आप से कुछन में यह पूचा गया कि 0.1 0.1 यम यह ने 2 यह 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 बनाने 500 मिली बनाने 500 अर्तन का बिलें बनाने में उसको कितने ग्राम जल में घूलना पड़ेगा पांसो मिली मिलेन का आइटन मतलब यहां पर भी का वैलू दिया है पांसो मिली अग कितने ग्राम जल में घोलना पड़ेगा यह आपसे पूछा है यह आपसे क्या है पूछा है कि कितने ग्राम जल में घोलना पड़ेगा यह इसमाल डबलू का वैलू पूछा है यह आपसे प काड़ उबार आप 1 प्लस 2 गुड़े 1 प्लस 16 मतलब 18 हो जाएगा अब इन सभी चीजों को हम लोग यहां पर रखने के बाद हम लोग मैं आपको बता देता हूं कैसे इसाल करना है यहां पर आपको क्या करना है क्या करना है आपको यहां पर इसको छोड़ते हैं और इंचे जोगो लेते आते हैं इंगा इसमाल इंटू इसमाल क्या है है इसमाल इंटू इसमाल इंटमाल इंडी वेट इसमाल इंडी के दिख वल्यू आपको अब ध्यांदेने सभी लोग इसमाल इंडी myself लुट पान्सो पांट्सो अपान दॉट एंपान तो यह आपका डबलू का वेलू अब इसे साल को लोगी इतना ग्राम आपका जल लगीगा इसे साल कर लेना सभी लोग एंसौर आज़ेगा साथ आपका अपने तो कितना आईगा आपना तो सही है नए एक मेंटे एक मेंटे वाशा गलती हो गया ठीक है यह जो हता है यह भी है आपका तो यह वी ऊपर चला जाएगा क्योंकि यह आपका अड़ुभार है तो आयतन को हम लोग इसी जहां रखते हैं इसमाल एम का वैलु 0.1 हो जाएगा यह डबलु हो जाएगा यह आपका अठारा आया है था इसमाल एम का वैलु यह ठारा आया हुआ है डबलु का वैलु क्या 500 पान सो अपान 1 थाजेंगा दे विका वैलु कर लिए टो यहां पर क्या हो जाएगा यहां एक पर इसी आप लोग इस तरह से भी सकते ओंड News इन्टू 1000 अरे गूटा हो जाए गूडा को किये अपार पान सो पच पार पार सो अपार इन्टू अठार जिए अब इसको इसको गूडा कर दीजे सभी लोग 0.1 इन्टू 500 इन्टू अठार है ठीक है इसे सभी लोग साल्प कर लेना एक चीज और यहां पर गलती होगा यहां पर घोले कमाल यहां रखेंगे यहां पर गोले का इसमाल यहां रखेंगे यहां पर विले का अडूबार होता है विले का अडू बार क्या है याँ पर विले क्या है यह है आपका विले इसको जल में घोला जाता है तो जल का थुरिन लेंगे इसका लेंगे यहने 2 चल्ट करेंगे यहने 2COO THREE का लेंगे यहने 2COO THREE का अडू फार कितना होगा सोडियम का 23 होता है 23 हो जाएगा कार्बन का 12 हो जाता है इसको गुडा करेंगे तो 106 आएगा 106 आएगा क्या आएक है 106 जो आपका बैलू यहां पर है यहां पर 307 पर आएगा इसके यहां पर भी आपका 100 शच्छ पर भी कुछ ने समाओ भी आ यह इसका हो अब तो सही है इनले मृते है जून से कि पगड़ करें और अब तो और सुथ है कुछन अब इसे साल कर ले ना एंसर आ जाएगा छुटी सी गलती मैंने किया ताकि पता चो चले आप लोग का दिमाग कहा है अरे पढ़ाई इधर हो रहे है दिमाग की धर है आपका कि अब फटा पट में सब्सक्राइब कराना ही पड़ेगा क्योंकि नेश्ट कोशन आपके पूछा गया है तो नेश्ट कोशन हमें कराना ही पड़ेगा ठीक है मज़ा आता है तो भी गलती करके फिर देखने में कि आप लोग के ध्यान की दर है ऐसा करते हैं नेश्ट कोशन आप लोग पढ़ लीजी ठीक है नेश्ट कोशन मैं नहीं कराने वाला हूँ हुआ हुआ है यह नेश्ट कोशन आपका यह है पढ़िए जार देखे हो जाएगा आपका वैसे मुझे यह वाला यह वाला कोशन है हुआ है पढ़िए चानवे परसेंट यह टू यह सो फोर है यम भाई भी यानि दर्मान बटी आयतन का यह रूट में आप एच्छी घनत तो इसका वन पॉइंट फोर ग्राम परती मिली है तो विलियन की में अमलकी मोलता ग्याद कीजिए विलियन में अमलकी मोलता ग्याद कीजिए यह है आप सब्सक्राइब अरे बताओ हो जाएगा की नहीं हो पाएगा किलियर है हो जाएगा की नहीं हो पाएगा चलिए मैं बताई देता हूँ यहाँ पर क्या दिया है चानवे परसेंट चानवे परसेंट यस्टू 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 फोर है जो की डवलू बाई यम के रूप में है हाँ जानवे परसेंट का मतलब क्या है ज़्या पताइए नहीं को अरे बताई अब beverage है में दिदूś हले पर हैं चानवे परसेंट का मतलब क्या है है कि अरे बताएंगा। है 97% का मतलब क्या है 99% का मतलब है 99 Covid 100 अब यह W Y Y Y M stigma अउस्तो हिसका मतलब क्या है यानि 96 Shades W का मतलब ग्राम होता है और 95RO एम आपका Yes To Yes To Shah हो रहा है ठीक है तो 100ườ ग्राम सो ग्राम तो यम मतलब मिली सो मिली आपका क्या है आ ऐसो जल है या मैं ये जल के साथ मिलेन बना गया यह किसके साथ आप इची हो ट्रे अधातर दिया है नहऊं अब तो लग जाएगा आप लोगों कोई दिक्कत नहीं चानवे ग्राम आपका क्या है यह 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 होता है आपको यह मालूम है इस्तमाल डबलू का मतलब विले की ग्राम में दर्बान जो कि यहां पर दिया है यह इस्तमाल डबलू हो गया यानि यहां पर क्या है यह पर लिखेंगे च्छान बे इस्माल डबलू का अपर डिखेंगे अब रगी बात इस्माल यम् की बैलू कैसे गयाद करेंगे यह तो यह तो यह तो फोर बात करें भी की तो यहां पर बिलियन का आयतना आपका सो दिया है यानि भी आपका सो दिया है तो चो बटे एक वन हजार करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा जब एक सो बटे एक हजार करेंगे तो यह क्या आजाएगा आपका सो बटे एक हजार करेंगे तो इसे साल्ब करेंगे आपकी मौलत आ यह आपको भड़काने के लिए यहां पर 1.84 ग्राम परती मिली यह दिया हुआ था क्या आप एच्छी घनत इसका जरूरत नहीं था भड़काने के लिए दिया हुआ था कुछ घए समझ में आ रहा है सभी को कि अब हम लोग क्या करने वाले इसका भी सलूर आप लोग देखो कैं देख लोगए यह आप देख लीजी सभी दून सलूछन यह है इसका सलूपी बढ़ियां से देख लीजे सभी लोग देख लीजे सभी लोग बढ़ियां से ठीक है अब चलते हैं नेश्ट पेज पर हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में इसमें किसके बारे में पढ़ेंगे हम लोग पढ़ेंगे मोललता के बारे में आपको अच्छा तरीके से समझ में आएगा मोललता किसे करते हैं एक हजार ग्राम यानि एक किलो ग्राम विलायक में घुले विले के मोलो की संख्या उसे हम लोग मोललता करते हैं पीडियेप से समझ में आ रहा है सभी को मोललता किसे करते हैं मोललता किसे करते हैं बताओ जरा सभी लोग एक 1000 ग्राम विले में गुले मोलो की संख्या को मुललता करते हैं इतने निमेरिकल अगर आप तक पूछा ही नहीं गया तो आएगा क्या है अलगिन अभी मैं निमेरिकल का प्रैक्टीस कराऊंगा यह तो आपको केवल आप निमेरिकल करा रहा हूं ताक कि कम समय आपको ऐसे न क्यारी हो जाए कि जाता मून फुरा सा ओ जाता है इसलिए उसे साप करना होता हुआ है यह गंटे दो गंटे की लेक्चर हो चुकी है अब सभी लोग हैडिंग करना मोललता लिए उससे पहले फुरा सा हम चाहिए बाले कि नेश चैप्टर यानि चैप्टर नमस त्री काल हम वन चाट कितने जल्दी देदें आप लोगो पता यह अगले सप्ता में देदें या इसी सप्ता में या कली देदें पढ़ने के लिए तैयार हो हिमत है अंदर दो गंटे बिच चुके हैं हुआ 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 है चले कि लोग तो भाग गये बगवड़ी लोग होते हैं जिनके पास हिम्मत नहीं होती पड़ने की नहीं कुछ करने की तो एक गंटा पड़ी नहीं पाएंगे बैट कर भी नहीं पड़ पाएंगे तो भाग गए हैं ठीक है कोई बात नहीं जाने दीजिए उन्हें एक्जाम में फिर हम बताएंगे कि कौन थे हम जब कुशन आएगा ताबर तूरता समझ में आएगा ठीक है अब हाइडिंग करिएगा मोललता क्या है करना मोललता अरी या अठीक कि देखें स्याई थी या यह यह भी हमारा साथ नहीं दे रहा है आप लोग भी नहीं दे रहे हैं इतना में ostr करने के बाव विढर कोई भी निस्जा करने सब्सक्रांटा मैं आपको मोललता के बारे में बताया था मोललता किसी करते हैं 1000 ग्राम विलायक में उपस्तित मोलो की संख्या को क्या करते है मोल अल्टा करते है यानि एक किलो ग्राम एक किलो ग्राम या फिर एक हजार ग्राम विलायक में उपस्थित로 मोलों की संख्या मैगक क्या ए Над travaill Tut मोललता करते हैं को मोललता करते हैं एक हजार ग्राम यानि एक किलो ग्राम विलेन की मोललता करते हैं तिक किलो समयों ने। इसके अलावा नेश्च बात आप सभी क्राइब है कि यह जो होता है मोलता इसमाल यहम इसकोटू क्या हो जाएगा विए का मुल विले का मूल अपान विलें का आए अपान विलायक का किलोग्राम में यही करेंगे है यही करेंगे मिले के मोल कैसे ग्याद करते हैं आपको मने बताय है app is Including Virtual इस वह किलोग्राम ने होगा यह और Participant Online इस बात-Dhyana ओप रहे ऑनला किलोग्राम में होगा और ही से जरूर निचे व्याद में mental कर देना अब हम चलते हैं इसके निमेरेकल की तरफ अच्छा कुछ पॉइंट है कुछ इसके पॉइंट है जहां से आपके क्यों इसके पॉइंट है सांधर्ता ताप को प्रभावित नहीं करती है यानि मुलर्ता जो होती है मुलल्ता डिल्ट से प्रभावित नहीं होता है यह प्रभावित, यह आप लोग 10 उरुपे के पर लिखे दस रुपे को नोट पर लिखने के कियो हो एक्चाम息 पुछा चाहर सबस्क्राइब नर्मलता देगा क्यों क्यों सबस्क्राऀब नहीं होता तो रवॉज्द फर् छारज सब सिंदी तो यहां मातर आप से प्रवावित नहीं होता है इसका मातर होता है लिखो यार सभी लोग लिखो सभी लोग फटाफट लिखो यार सभी लोग फटाफट लिखो अब इसके निमेरिकल करते हैं अच्छा हा अब इक चीज और लिखते हैं मूलपा में संब्ध ज मूलता है कि में ता बटे मूल 노 नन था मूल साहर में संब्ध क्या होता है तो अगर संबन निकाले तो मुलर्टा जो होता है मुलल्टा का नाने के बहन की भाई के लड़के की लड़का होता है यह संबन होता है नहीं ऐसा कोई संबन नहीं होता है संबन ध्यान नहीं होता है मुललता अपान मुललता अगर अपान निकालेंगे तो क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा बताना विलाय का ग्राम में दर्मान अपान विलियन का आटन अब एक बात ध्यान रखना जो कि आपको ध्यान रखने योग ये बात है क्या ध्यान रखना सर ये कैसे आया मैं नहीं इस बताओं गैंड को समझता वे समझ चुक एं нам की सुत्र हो का इजे वाला शुत्र और वहाला सुत्र बाटे करेंगे तो च्रेंदा the अब ज़ेंगा यह मोल मोल कड़ जाए आगा आपका बचएिगा यह बता लिया कभी-कभी क्या होता ये कम्मिट्री ढ div div पूछ लेता है कभी कभी क्या होते जानर कुछ आते हैं आपकी इस्टारणरी पुछ लिए सब्सक्राइब भूलता मुलता में संबन बताओ क्या होता है तो बता देना आप सभी लोग इसर मैं अलफा इस्टिट्टूट से पढ़ा हूं पंकर सर से बढ़ा हूं मुझे आता ह लोग इसके लिए इसके बास निएक नियम इसके निमेरिकल कराओं पटाफ़न रिमेगल कराता हूं उसके अब नारमलता सुरू करता हूं नारमलता कंप्लीट मोल प्रभाज कंप्लीट पिर आपके अरूसंग गुर्ध धर्म इसके बाद रावल्स के नियम यह सभी ठीके? चलिए निख लिए सबी लोग आपका लेक्टर दीज़े कितना टाइम हो गया? दो घंटे दस में ठीक है अभी एक लेड़ घंटे आपके आउर लगेंगे ना तैयार हना सभी लोग जाना मन ना? थी अब मोललता के निमेरिकल साम लोग देखते हैं ठीक है? मोललता के निमेरिकलस देखते हैं आपि यह एक पूरा ढísation हो गया चीज़े जो मैंने बताया यहाँ पर गार्डा मोलता में संमभन बताया है ठीक है अब यह आपका निमेरिकल्स है यह टीक अब आपको पता है इसमाल डबू क्या होता है इसमाल डबलू आपका विले का विले का अडबार है इसमाल यम क्या है आपका विलायव सरी विले का ग्राम में ड्रब्य मान है इसमाल यम क्या है विले का का अड़ू बार है अड़ू बार है कैपिटल डबलू क्या है आपका विलायक का ग्राम में किलो ग्राम में दर्मान यह तीनों चीजें आपको पता है तो कोस्चन में जात तीनों चीजों को ढूड़ना पहचानना को सब्सक्राइब क्या है टू पॉइंट फाइब ग्राम एथिनोइक अमलग यह एथिनोइक अमलग क्या है अमलग को 75 ग्राम बेंजीन में घोला जाता है याद रखना जो मैं बहले पता जाता इस्टार्टिंग में जब चीक-चीक कर बता रहा था विले तथा विलायक में डिफ्रेंस है टू पॉइंट फाइब का टू पॉइंट फाइब यह विले का अडुभार इसमाल यम ग्यात करना है यहां पर क्या है विले आपका एथिनोइक अमलग यह थिनोइक अमलग मतलब सीर्थ्री सी ओो याच सिए three CEO यह इलिए कारभन के लिए बार होता है और हड्रोजन के लिए एक फोटां क्यूकि तीन हड्री से उड्रा करेंगे फिर कार्वन के मेले बार होता था था डो वर सीजन Яनी शोलह प्लस छोला हो जाएगा लसा एक हाइडोजन जोड़ी जरा जोड़ी इनको जरा योग कीजिये सभी लोग फटा पर तो यह आ जाएगा आपका 12, 12, 16, 16, 16, 16, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 20, 20, 32 और यह तीन एक चार कुल मिला कि साथ आएगा इसमाल यहम का बहलू आपका 60 हो गया यहां पर पूछाए आपसे क्या विलायक का द्रभमान और यह निकल गया तो आपको निकल जाएगा इस फारूने में रखने के बाद विलायक का द्रभमान इसमें क्या है 75 ग्राम बेंजीन है यानि यह 75 ग्राम आपका विलायक का द्रभ यह हमेशा किलोग्राम में हम लोग रखते हैं इसलिए इसको किलोग्राम में चिंद करने के लिए 75 में 1000 अब आपको क्या करना है सबी चिजों को उठाकर इस फारूले में रखते हैं रखिए फारूले में 2.5 अपान सिस्टी अपान 75 अपान 1000 इसे रख देना सभी लोग साल कर लेना ये मोल प्रति किलोग्राम के रूप में इसका एंसर आ जाएगा मैं नहीं साल करने वाला हूँ आप सभी के लिए मैं नहीं साल करूंगा यार इतना गुडा भाग आप लोगो सिखाऊ बताओ पढ़ाओं कंसे अंफ चाहां जहां या गुडाब सिखाऊंगे और यह आप तभी के लिए है अब आईए नेस्त और सांपay अब आपका नेश्ट खूर्सर रहा और नेस्ट कोस्ठन हम लोग तो किला आपको पढ़ानाे वाला हूं दिखाने वाला हूं ठीक है नेस्ट कोसं अधा मैं आपक का इजी कोशन है ना पढ़िए नेश्ट कोशन को पढ़िए क्या नहीं कर पाओगे आप लोग नेश्ट कोशन चीनी के एक सिरे में 214.2 ग्राम में 34.2 ग्राम चीनी है चीनी का सुतर दिया C12-ES22-O11 ताकि आप आसानी से निकाल सके इसका अड़ुबार तो चीनी की मोलता ग्याद कीजिए कुछ नहीं यार विलियन का भार्दी आये यहां पर आपको विलायक इसमें से घटा कर निकालना पड़ेगा कर लोगे सभी लोग अरे कर लोगे सभी लोग बोलो मैं छोट देता हूं इसे ठीक है आप एक बार सलूशन देख लीजिए जिनको आ रहा हुए फटापट कर डालिए इतना तो आप लोग समय सकते हो यह इसका सलूशन है देखिए सलूशन आप सभी लोग समझ में आ राज सलूशन सभी को कुछ तो नहीं करना है ना इजी सलूशन है पढ़ लेना सभी लोग पढ़ लेना सभी लोग ना चली अब नेश्ट कोशन के और चलते हैं आप लोग ना नेश्ट कोशन इसके जस्ट नीचे और यह भी कोशन मैं नहीं कराने वाला हूं तो मैं क्या करूं इस कोशन करा दूं कि यह कोशन तो आपके इसा कोशन आपके मोलता पूछा था यह कोशन नहीं कर पाएगा इसमें आपको गंत्यों का यूज करना पड़ेगा तभी आपका मोलता निकल कर आएगा रहें और question में confusion मेंывает Someirteen Fronts में तुछान आपको हर एक टाइप के conclusion यहां पर करा दूंगा इसके बाद क्यों वर्यॉट कराना रहेगा उसको भी मैं कभी आके तीन-्चार गूटे में बना हुआ इतना मेहनत कर रहा हुआ है आप वालिक स्क्राइद कल Кोdock करते हैं। सरक्राइ इस वीडियो कान लिणक अपने कुछ अभी लोग कि पास रख सेर करें। एक को भी दोस्तों, यूह वोके उगोग पैसे और लादने मेरे कि सुपस्ट क्लास ने कुछ फार्ति लुग है हेल्प कर दिया तरों ठीक है वैसे तुम्हें कभी नहीं करता हूं चैनल को सब्सक्राइब करो लिए आज कर रहा हूं कर दो याद दो घंटी से ख़ड़ा हूं हां चलिए फिर से मैं इस कुशन को करते हैं न इन सभी चीजों को रहने देते हैं यहां से अब कुशन कर रहे हों कर रहे होतो मजह आा रहा है लोने कुशन तो कर ले जा रहा हो न यह कुशन थुड़ा सा ही को सद्सटी क्य है और अधिक तम लेवल आपका यहीं है इससी उपर नहीं जाया विजह मालूम All begins थ्यान देना सभी लोग को सभागा कॉशण पढ़ना सभी लोग कुश्ण को कुश्ण पढ़ना सभी लोग इसॆ कि कुछन पढ़ना सभी लोग कुछन क्या आपका को से में दिया है एस टू एस टू एस टू फोर का एक नमूना है जिसमें आपको देखे फार्मूला मैं यहां पर मोलता का लिखा हूं इन तीनों चीजों को अगर हम लोग प्राप्ट कर लिए तो फार्मूला में रखने कब आपका आपका आश राज आएगा तब फिर से कोशन पढ़ेगे यह इस टू एस टू इस टू पोर का एक नमूना है जिसको 94% डबलू भाई भी है 94% कि डबलू भाई वी नथी यह डबलू भाई भी का मतलब क्या हुआ आपका रहत ह्सश्चन Like to ded out 2 आपका एक क्या आपका 24 आए पसिंट क्या है इस्टू यह कहने का मतलब क्या हुआ सग्वा में गессिटी हुआ सो फोर है य contempor दशे माल डबलू का बही लों क्या है निकालेंगे कितना होता है 98 होता है याद करने ना सब ही लूँ ठीख है नाइन्टीट होता है ये अलू भार हो गया ठीक है अब रह गई बात Capital W का वैलू जो की आपके पास यहापे दिया ही नहीं है यहाँ पर आप क्या दिया है अब इस एकशतिंग। के सब्सक्राइबर स्क्राइब किसी इसटे़ और सार् Wii सब्सक्राइब का में रहा है कुछ बिल्कुल से skills यहां पर आपके घनत्ब Vision इलिए था सब्सक्राइब द्रफ्सक्राइब बेंदेख present आपको सब्सक्राइब आपके पास घनत दिया हुआ है क्या दिया हुआ है यह 1.84 इतना दिया है तो इसके बराबर क्या हो जाएगा दरबमान आपको मन नहीं पता दरबमान लिग दिजिए लेकिन आयतन तो पता है सौ मिली सौ मिली कर दिजिए तो यहां से दरबमान आपका आजाएगा दरबमान क्या आएगा यहां दियान देना यहां पर दरबमान क्या आएगा दरबमान क्या आजाएगा दरबमान क्या आजाएगा दरबमान क्या दरबमान क्या दरबमान क्या दरबमान क्या दरबमान क्या दरबम लेकिन द्रमान किसका फूर्य बिलियन का द्रमान है आपको यहां पर नीचे चाहए कि है क्योवल और क्योवल विलायक का द्रमान चाहिए जब कि आपको पता है बिले के अब तीनों वैलू आप सभी के सामने हैं फारूला में रखेंगे 94 अपान 98 अपान 90 और यह आपका किसम आया है चुकि यहां पर देखना फारूले एक सो 1.84 ग्राम प्रति मिली है ग्राम प्रति मिली का मतलब क्या हुआ यह आपका ग्राम में वैलू है यह ग्राम है और इस ग्राम को किलो ग्राम में चिंज करने के लिए 90 वटे एक थाउजिन से गुड़ा करेंगे वाणी वन थाउजिन से भांग देने तो अब आप इसे साल पर उखे तो इसकी मुलता है जो अब मुलता आएगा इसका यह कर लेना को सन यह को सन आपके इसकी जाम में पूछा जाता है क्यों आपको द्यान देना 94 परसेंट से आपका 90 व यहां पर आपका मोलता के सभी प्रकार के प्रस्ण कम्प्लीट हुए ठीक है अब हमें नारमलता पढ़ना है फिर मोल प्रभाज पढ़ना है नारमलता पढ़ना है ठीक है नोट करिए सभी लोग फटा फटी से नोट करिए यह कोशन पूछा जाता आप सभी ठीक है नो और्किये सावी लोग इसको रब करें ठीक है इसको आप करते हैं अब हम लोग नार बलता पढ़ेंगे ठीक है आप समझ में आ गया मूलाकता तक नीमिर्कल हो रहें आप वो से ठीक है बिल्झ अच्छी बात है नीमिर्कल हो रहें तो थिक कैश्या पीडियुफ को ले लेना सबीं लोगétais अच्छे से समझ में आएगा पीई को अब यह होगिए आक ड़ऴी के लिए इसका solution भी देख लेना सभी लोग, यहां पर मैं solution करवाया हूँ, आपको पढ़ने में समस्या न हो, जब कभी भी आप लोग पढ़ें, तो PDF से आपको हमेशा समझ भी आने हैं, इस जाम की टाइम है, मैं थोड़ीन कहूँगा आप मेरा lecture देखे, अरे 3-4 गंटे lecture देखोगे, सब चीज़ें अगर तयार होगा, वैसे भी हला कि मैं 3-4 गंटे में complete कराई दे रहा हूँ, चार गंटे में एक चेप्टर पढ़ सकते हो, तो इससे बड़ी क्या बात है, एक सी साथ मोगाइल खोले, चार गंटे में पुड़ा lecture देख दाले, उसके बाद PDF खोले, एक बार आप राजा बन जाओगे, चीजें आपको याद हो जाएंगे, और हर एक प्रकार का प्रस्न है इस नोर्स में, मैं कराओंगी, कोई भी प्रस्न इससे बाद नहीं जाएगा, आप देख ले न, आपने PDF सेरे कोशन उठागे, सभी प्रकार के प्रस्न इसमें डाल दियाओं, थोड़ी मुझे ट्रिक होगा, वो तीस कोशन में फिसे करा दूगा, ठीक है, तो चलिए, आगे चलते हैं हम लोग, दो घंटे, पचीस मिट का लेक्चर हो चुका है, हमको लग रहा है, चार घंटे का बनेगा, आगे आपन लोग नर्मलता के बारें पढ़ेंगे, किसके ब किसी बीविलियन के ग्राम तुल्यांकों की संख्या, किसी बीविलियन के में उपस्तित, एक लिटर में उपस्तित, ग्राम तुल्यांकों की संख्या, उस बीविलियन की नर्मलता कलाती है, उस बीविलियन की नर्मलता कलाती है, इसे कैप्टर लें से पदसित करते हैं, बहुत है कि चालती रहां देना सभी लोग नार्मल ता कि देख कर या रिटर में उपस्तिट ग्राम Q लिटरय संख्या में विले के अपर यह आपर एक सस्थ होगा विले के घ्राम फुलीयाख आँकों चरथ करते हैं अबुपलीटर संफ्ष्थ क्या कला विले के ग्राम टुलीयाख़ों का यह यहां पर सब्सक्राइन। ऑफ प्रती लीतर में ऊपास्थित विले एक प्रत्ति लेटर हें कि उपस्ति भीले के घ्राम सुल्यांगों कि संद्रमाइन्ट आप कुक्षय सै अन्धा करते हैंक प्रत्त विले का घ्राम प्रत्त बीले का भाल बते तुल्यांग की ब्लीक हरुआ विले का ग्राम तुल्यांग कैसे ग्याद करते हैं विले का भार बटे तुल्यांग की भार विले का भार बटे तुल्यांग की भार मतलब इसमाल डबलू अब बटे तुल्यांग की भार रही है इसके बाद ध्यान देना सभी लोग इसके बाद ध्यान देना सभी लोग, सभी लोग ध्यान देना सभी लोगी दर, विले का भार बटे तुल्यांग की बार यह आपका होता है, विले का ग्राम तुल्यांग, ठीक है, अब यह नर्मलता क्या हो जाएगा, नर्मलता क्या हो जाएगा, नर्मलता क्या हो जाएगा, Titans W upon स्माल इयण डीलैटर से ढखेंगे प्रति काई मतलब लीटर से भाग देँगे आजय के ये नर्मल ता यानि आपको किसी भी कोसन में मैं इस्माल डैजू की बहुत हुँना विले का भार упा किसने बहुत रहर गोला ग्या है इस लिए मैं इस साल मेरे दुवारा आप लोगो 11 की कलासे दी जा रही है आप आलफा स्ट्रीटर एपलिके सवरी चैनल पे जाए तो इसलिए तो इस लिए आंप दोहां से यह कहना चाहता हूँ आपके च्छोटे भाई हों दूरूर के रिस्दार होगी और कोई भी हो 11 में पड़ रहे हो तो जरूर कह देना कि आप सभी लोग उनसे कह देना एक बात कि जाकर lecture attend किया करें जाकर lecture attend किया करें classes होती है चैनल पर चैनल का लिंक भीद देना करने इलेविंट का सब classes होती है आप फीजिक कमिश्टी मैथ की attend किया करें नहीं तो अगले साल बहुत ही परसानी होने वाली है और आगे आप लोगों कोई नो कोई पर नहीं पाओगे पढ़ने के लिए क्योंगी कालेज भी तो जाना होता है तभी परसान होते हो लेकिन अब टेक्नलोलाजी के थुरू आप लोग पढ़ाई कर सकते हो हम आपके साथ है डिरीगुलर पढ़ाई कर सकते हो ठीक है आसानी से पढ़ सकते हो यूट्यूब पर 3 batches है वहाँ पर देख सकते हो अप्लिकेशन भी बैच चीज बनते हैं वहाँ पर भी देख सकते हो ठीक है अधी जानकारी लिए नीचे नम्मर है उस पर आप लोग पता कर सकते हो बात समझ में सबीकों हो गया ठीक है यह आपका नर्मालता का फर्मूला अब आपको मोलता तथ अब आपको क्या करना है मोलता तथा नार्मलता में संबंद लिखना है मोलता तथा नार्मलता में संबंद लिखना है ठीक है तो अब आपको क्या पढ़ना है मोलता तथा नार्मलता में संबंद पढ़ना है मोलता तथा नार्मलता में संबंद पढ़ना है तो हैडिंग करि में संबंद मोलर्ता तथा नार्मलता में संबंद बात समझना सभी लोग मोलर्ता तथा नार्मलता में क्या संबंद होता है कौन किसका क्या होता है यह आपको पढ़ना है यह आपको समझना है देखे जो मोलर्त नार्मलता जो होता है नार्मलता जो होता है इस इकोल्ट होता ह मोलर्ता इंटू मोलर्ता इंटू अमलकी अमलियता चारक्ता तथा या फिर संज़त्ता इनके गुड़नफल के बराबर होता है मोलर्ता जो होता है मोलर्ता नार्मलता जो होता है मोलर्ता अमलियता चारक्ता इन सभी के गुड़नफल के बराबर होता है जा पिर आप आप सुभाण संख्या भी लिख सकते हैं अभी आपको पर्सान नहीं होना है सब दीजें पर्सान होना ही नहीं है आप लोगों को जो चीजे लिख रहे हो लिखते जाइए अब अमलका तुल्यांग की बार कैसे ग्यात किया जाता है यह आप सभी लोग समझ जाना है कि हम लगात तुल्यांग की बार यह किसी भी चीजों का तुल्यांग की बार कैसे ग्याद किया जाता है यह आप बात को समझना सभी लो किसी भी किसी भी कोई भी आपका विल्यान उसका तुल्यांग की बार कैसे ग्याद किया जाता है अरे तुल्यांग की बार ग्याद करोग कि अधिए टुल्यांकी वार कैसे ये लगता है नहीं लगेगा तो ध्यान देना सभी लो कि बिभीन पदातों का तुल्यांकी वार कैसे ग्याद करते हैं इसे नोट कर लेना तब मैं तुल्यांकी बार बताऊंगा उसके बाद देमेर कर बताऊंगा तब ये आपका complete हो न करना सभी लोग फटा-पट नोट करना किसी भी आमलेका तुल्यांकी बार कैसे ग्याद करेंगे आपलो कैसे जात करेंगे तुल्यांकी भार जात कैसे करेंगे तुल्यांकी भार पता है अब आपके पास अगर तुल्यांकी भार किसी को किसी का जात करना है तो ध्यान देना इसको हम रभ कर रहे हैं इसको हम रभ करना है तब आपको समझना है आपको यह फार्मुला डबलू पान य कि अपान ये वाला जो फर्मॉला था इसको आपके लिए कर लेना अब हम आपको बता रहे हैं आगे की उड़ है तो तुल्यांग की भार कैसे ग्याद करेंगे हम ठीक है दिखे तुल्यांग की भार आपको दो-तीन चीजों में ग्याद करने सिखना होगा जैसे अमलग का चार का अलग निकालना होगा लवड का अलग निकालना होगा और कोई भी जिसे धातु है तत्तु है जिसे सोडियम है तो सोडियम का तुल्यांग की भार निकालने आपको अलग से सीखना होगा मतलब कई टापिक में आप लोगों को सीखना होगा इन चीजों को हम कैसे सीख परली चिज़ क्या है प्दाथ का तुलियां की बार कैसे निकालेंगे सबसे पहलं अदुब लिखेंगे इस अमले का अडुभार लिखेंगे अडुभार बटे अब पहले अडुभार का होता है अडुभार अडुभार का मतलब सब्यों स्टक समझ्터 इनका परमाडुबाद जोडेंगे वर इसका छारकता ऩार इंगा मुझे बता दीजे ही तो मुझे नहीं समझ में आ रहा है बाकी तो मैं इहां सी समझ गया था बिल्कुल मैं समझाता रहा हूं चारकता क्या हूं आ हो यह अ Oxygen होता है उसी को अमल की काते हैं यह परिवास आपका 99% सबस्क्राइब यह नहीं हुआ है तो आपको सीने ही पर सgorखता गिखेट हों कि हैं घृत को कि यहांपर लेबल पर यह बांगे तो एसे आमल होते हैं जिसमें hydrogen शंक्या तो अधिक होते हैं लेकिन वह directly अमल विस्थापन योग या hydrogen नहीं होते हैं यानि यहाँ पर छारक्ता से मतलब यह होता है वे अमल वे hydrogen जो विस्थापनी हो लेकिन आपके लेबल में विस्थापनी है विस्थापनी में कोई चीजे नहीं पूछी जाएगी मैं गारंटी लेता हूं क्योंकि यह बोर्ड है आयाटी नहीं तो आपको यहाँ पर क्या देन आपको निकालने के लिए कढatura घ्र cc alp dri ho chargeSi जोड़ोंगे दो Yeah तो यह थे doen घृड जोड़ोंगे और hydrogen चार है तो चार बढ़ जोड़ोंगे तो आएगा 30 नानीटी एटी एट होता है या सभूलत का 講WAY, तो नानीट येच-आड उबहरा गया, नानीट शार्श मारिल दो है तो दो लिकेँग यह आपका तुलैंकी इभार्वझार आप्नी आपका करों तुल्यां की भार या फिर नार्मलता से question बहुती कम पूछा जाता है लास्ट टाइम में 2016 में question पूछा गया था उसके बाद नहीं पूछा गया था देखो भाई मैं apply teachers की तरह नहीं हूँ पैसे तो apply teachers 5500 रुपे लेते हैं लेकिन कहा दिया जा उनसे की पिछले 5 साल के paper का analysis करके बता दीजिए तो नहीं पढ़ा दे हैं वे पिछले 10 साल पहले जो पढ़ा रहे थे वह ही आज पढ़ा रहे हैं इसलिए मैं कहता हूँ पढ़ते हो कोई बात नहीं लेकिन देखा करो क्या differences होता है वे उन चीजों को पढ़ा देंगे जो चीजे नहीं पुछी जाएगी खामुका टाइम बेकार होता है मैं कहता हूँ कि वाल उनी चीजों को बार बार पढ़ो जो एक्जामें पुछी जाते हैं और एक्जामें चाप कर चले आओ परसेंटिज नाइंटी प्लस लेका राओ सब कहींगे खुब पढ़े हो अरे ट्रीक होता हूँ अजब वही बनता है ट्रीक से अगर आपका परसेंटेज आएगा तो आप सक्सिटीज में पढ़े हो और एक्जाम में नमर तो हमेजा आएगा। देखे एक परिच्छा जो होती है और कला के जरीह ही आप नमर प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको डपलब्मेंट करना पड़ेगा दो-तिन चीजें जिसे राइट्टिमी स्किल डिपलब्मेंट करना पड़ेगा। presentation इसकी, कोई भी question रिखती जामनर के सामें कैसे present करें question को, की examiner देखते ही number देदे, ये सबी चीजountain आपको improve करना पड़ेगा, ये चीज Mexico लिखनी चुट्या इंपर दिन में नहीं होती है, अगर आप जूड़े रहोगे ऊच्छे आप सही जाओगे याँसे, ठीक है शिखिए शिखने का समय है अब देखें शार की बात करें कोई चार जिसे तो रखने के लिए कर दिया जार तो चार का अमलता अमलता और ता क्या होता है यह होता है यह हो तो इसकी अमलता वन होगी, यहाँ पर दो है, उसकी अमलता दो होगी, तो simply, इसका अडूभार लिखेंगे जीसे यहेंड़ने चालिस को निकालना ते यहेंड़ने गालना सब्सकोर्दै, यहाँजने वहेंच का अडूभार 4 होता है, 40 लिखेंगे, बटे शीटी अमलता को समें आ रहा है इसमें को अब नीचे लवड का तुल्यांग की भा लवड का तुल्यांग की बार सबसे पदशे हैं औरे समस्केस कर देखे सबकर करेंगे और टुल्यां की भार्ल्यां कि घाथ कर ना ग्रान प्रोव सुनना, इन सभी लवडों का हम लोग क्या करेंगे, इन सभी साल्टों का हम लोग क्या करेंगे, अड़ु भार लिखेंगे उपर, अड़ु भार लिखेंगे, और नीचे क्या लिखेंगे, धनायन की संख्या, धनायन की संख्या, जितनी यहाँ पर धनायन यह अन्य प्लस होता है एल चील तरी में एल के पर तीम प्लस नहीं दिखेंगे जितने धनायन पर चाज होगा वह चाज निखेंगे इसका तुल्या की बाहर निकल के आजाता है अरे भाई साथ यह 11 का पढ़ाई है फिर भी मैं पढ़ा रहा हूं ना आपको बता रहा हूं ना 11 में सीख कर आना चाहिए था और इसलिए मैं 11 का भी क्लासिज दे रहा हूं इस साथ पिछली साल क्योल मैं 12 को पढ़ाया था मेरी जो अलफा इस्टिटूट टीम थी क्योल और क्योल 12 को पढ़ाया था इस साल मुझे लगा कि नहीं 11 में आप लोग पढ़कर नहीं आते हो ब जादा क्लासिज नहीं होती है अगर आओ फिजिस कमिश्टी में पढ़ते हैं तो तीन क्लासिज होगी मुझकिल से तीन घंटे की अधिकतम तीन घंटे की मैं कहता हूं 11 की क्लास नियूंतम दिया जा मतलब आदे घंटे पौना घंटा यही तो अधिकतम आपका 2-5 घंटे क जिन्दगी बन जाएगी मेरी बात मानो अगर आप पढ़ोगे बस बस देख लिया करो चीजें आपको अपने आप समझ में आने लगी अगर यह पढ़े रहते तो समझ में आती अगर जो पढ़े थे उनको बहुत ही अच्छे तरीके से रिकार्ट हो गया होगा यह मत सुच जाती है सब चीजें पढ़े रहोगे तो बहुत अजाम से समझ जाओगे आज निकाल आपको पढ़ना ही पढ़ेगा अगर कुछ बनना है तब हलाकि अगर आपको कुछ नहीं बनना है मजे लेना है जिन्दगी बर वही खटना है कंपनी में जाके काम करना है घरों का खेती जल्दी एक लाग हो जाएगा न चलिए श्टार्ट करते हैं यह आप ता अभार बते क्या है धरान किसंगी अर अपने क्लासों में भी सेर कर दिया करो यार क्लासों लगास में जाते हो यह इतना मैं मर मर के चाचार गंटे की क्लासे लेता हूं यार एक बार भी सेर नहीं कर आप लोग का प्लेटफार्म है आप लोग तुरंगो वैसे मैं कभी सब्सक्राइब करने के लिए कहता नहीं हूं आज कह रहा हूं जरूर सुगी यह तुलियांकी भार आप लोग नीकाले ठीक है अब क्या किसी तत्तों की तुलियांकी भार कैसे निकाला जाता है ध्यान द परमारु भार लिखेंगे नीची तल तो के सैयों, जकता से भाग देंगे। इस तथका तुलियांकी भार निकलके आ जाएगा। कि अब इसका यूज नहीं है इस मैं बता दिया लेकिन यूज नहीं तुल्यांकी आकि नर्मालता enough formula 2 50 2 कते सरे निकालने नहीं आ रहा है जबकि के इसने नहीं पूछा जाता मैं सीद। हीने कि मौल ऩता से मौल अर्मोर्य दासे और मौल प्रबासा है क्यों आप three मलता से केवला केवल 2% चांस है कोशन पूछने की मैं नहीं का सकता हूँ कोशन पूछी ही नहीं जाएं किया पता सब्सक्राइब गुमर गया किसी इजानमन का दिमार मेरा वीडियो देखा ओ अरे सर नहीं कहा था पूछा जाएंगे देखते हैं क्या करेंगे तो मेरा यह सबी चीजे है अब चलिए अब हम लोग क्या करते हैं इसके निमेर कर लेते हैं तलिये इसी समझ में आ गया न सबी चीजें आपको पॉइंच कैसे तुलियां की भार निकाला जाता कुछ नहीं उसका अडुबा लिखना नीचे उसकी संज़कता अमलता यह सबी चीजे बच्चों का खेल है बच्चे इसे खेलते हैं सर हम भी तो बच्चे ही हैं मिलकुल बच्चे नहीं हो आप लोग अब बच्चे थुरी नो आप लोग बड़े हो अरे जाकर पुछना बच्चे हो क्या आप लोग नहीं हो यार बच्चे चलिए अब नेस्ट पेज पे चलते ह यह उन्ची जोंगो ज्यादा में लिया हूँ एक में देखे यह निमरिकल है सबी लोग तो इसका सलूशन देख लिए होगे न यह निमरिकल है पढ़िए निमरिकल को क्या है यह सील के दसांस तुल्यांग की भार के विलियन में 500 ml विले है 500 ml क्या विले दसांस तुल्यांग की बार 500 ml में विले है तो इसकी नार्मलता ग्याद कीजिए इसकी नार्मलता पूचा है बताए कैसे लगाओगे नार्मलता आपको मालूम है यह सील का यह सील का क्या दसांस दसांस पूचा है दसांस तुल्यांग की बार मतलब यह आपका 1 upon 10 है यह चील का क्या है वन अपान 10 है इसका विलियर है यानि यह वन अपान 10 क्या है डबलू बाई ए है दसांस तुल्यां की बार रहे दो यह न एक में वन बाई दिया और इसमें 500 ml फे घोला जाता है यानि भी का वैलू क्या दिया 500 ml अब यहां पर आपको नर्मलता यह निज इक्वल टू होता क्या फार्मला डबलू अपान इपान भी यह होता है अब ध्यान देना सबी लोग यह भी जो होता है लीटर में होता है यहां पर email में दिया इसको लीटर में चेंज करेंगे 500 अपान एक हजार यह लीटर हो जाएगा अब कुछ नहीं करना डबल 2016 में पूछा गया था उसके बाद इस कोशन के बाद कोई कोशन ही नहीं पूछा गया और मैं अपने मन से एक कोशन डाला हूं जिसमें आपको एक हुआ वाला फार्मूला रिपीट हो जाएगा मोललता हो तथा मोललता था नर्मलता का संबंध वाला उसको आए देख लेते हैं यह वाला कोशन है वर कि ऐ इत्व दूर इसलिए मुझे तो दो नमर मेरा एक्जामना ने काट लिया इसलिए एक्जामना दो नमर काट लिया मेरा नहीं काट आला हूता बाज साहब मेरे समय में जो एक केमिस्टी था हां पैस अमर गाहो का हुआ का ठीक है देखो मैं मैं से पड़ा हूँ मेरे समय में क्या है कमिश्टी पैने इस नमर का था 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 और फॉर्स्ट था अब तो दोने एख्या है तक एन्था कमिश्टी और 35 में मेरा 33 मेरे 3 35 में क्या है मेरा 33 नमर है और यह 33 नमर है सोचिए दो दो नमर कटा हुगा है अब कहां से काट लिया एक जानवा मुझे नहीं पता लेकिन मैं ट्रिक के साथ पढ़ा था भाइस मैं सीधी से बात बता रहा हूं और ज्यादा समय नहीं जब हो ज्यादा थुरी नहीं पढ़ा नहीं तो लाइब में ठीक है विश्वास नहीं मेरे उपर तो यह था मेरा ठीक है फिजिक्स सर्व मैं मैं एक ही पढ़ा था तो मैं कितना नमर मैं 50 में मैं जूट नहीं बोलना हूँ आपको दिखा दूगा कभी 50 में मेरा 48 नमर था क्यों बस मेहनत दोनों पेपर मीरा था ubscribe अब तो आपको एक ही पेबर देना हो रहा ना कमिस्टी में मैंсол में में मत मुस्ट हो थोड़ी से मेरी कंद थी इस मेरी थी क्या 50 कुर 65 का पेपर Kristen can 2525 सेचेट में तो तैंती नमर था लेकीम फरिस्ट तीन मर था तीन नमर ने लून काटा सिमे अ कई से वाचीनिमर खाट लिया था लेकिन बाकी सब में तुझ सिंधा यह थेरी की पार्ट वता रहा हूं प्रेट कर की नहीं हो तो आप लोगों भी मिलेगा ट्रिक मैं बताऊंगा तो मैं मैं अब लेकिन मैं जानिया आता है पड़ाने में तो इसलिए करा हूं कि आप आपका एक भी नमबर नहीं कटना चाहिए ठीक है पढ़ हमसे रहे हो न आप लोग देखे एक विलियन है कोई विलियन है जिसमें 40 ग्राम एन्नेवेच में 500 ml जल घोला गया है इस विलियन की मोलरता तथा नारमलता ग्याद कीजिए अब अभी यह मेरा है न दूसरा कोई होता थमलिल पर लगा के चलता है कि टापर ही करता लेकिन मैं नहीं करता हूं मैं जानता हूं कि अगर इस्टुडेंट को पढ़ाई समझ में आ रहा है मतलब पढ़े मेरा नहीं समझ वहां पढ़े आप लोग फ्री हो यार आप लोग फ्री हो अगर समझ में आ रहा है चीजे तो जब एजम आएगा नहीं तो जैसे जैसे जो जो मैं लेक्चर्स दे रहा हूं और जो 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 प्लासेज आलफा इस्टिवीट पे हो रही हैं अगर आपके अपने सब्जेट के काड़ी मैं मानता हूं सभी सब्जेट कि यहां पर आप बालो जी हो चाहे आपकी फिजिक्स हो देखने में क्या गया है आपका देखोगे तो कुछ सीखो गई ना इस्ट्रा भूलेगा तो नहीं आप लोगों का दिखा के यह बेनफिट होगा आप लोगों का और आप उन सभी लोगों से अलग होंगे जो इस समय इदर उदर आप लाइन में भाग रहे हैं अगर आप ल इसमें 40 ग्राम नोच है 500 ml जल है में घोला गया इसकी मोलर्ता तता नारमलता ग्यार कीजिए देखें बाई इस को कराऊंगा नहीं अब देखें मोलर्ता निकालना तो आप लोगों के लिए बच्चों का खिलो गया है ना मोलर्ता तो आप सभी लोग निकाल ले जाओगे य यह दिखें आपका में इसका मोलर्ता जाएगा पिरी क्रिंगे सबसे पहले आप लोग इसमें मोलर्ता ग्यात करिए , chess करने की लिए है दबलो इसमाल डबलू इसमाल हम यह सभी भी जाब करके रखेंगे मोलर्ता आपको मने 57 8 मताया नारमल ता इ में इसमें की प्यों क्या ह तो यह लिगत होगे तो आम लटा निकाल कर चाली मोलर्टा निकाल कर उसमें आप देख लेना यह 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 मोल प्रभाज प्रते समझाते हैं मोल प्रभाज तो अभी हमने दो गंटे पहले पढ़ाता ना अरे दो धाई तीन गंटे पहले पढ़ाता ना मोल प्रभाज पढ़ाता ना हमने अरे आप पढ़ाता की नहीं हमने पढ़ाता पढ़ाता ठीकि जब मोल प्रभाज हमने पढ़ा हुआ था तो उसी को बस फ़ासा इन्हांस करेंगे ठीक है, question लगाएंगे उसमें ना चलिए, मोल प्रभाज क्यों चलते हैं ये मोल प्रभाज के questions हैं लेकिन पहले मोल प्रभाज हम समझाते हैं ठीक है, इसको पहले आप करते हैं मोल प्रभाज, मोल प्रभाज दिखाई दे रहा या फिर मोल अंस, मोल प्रभाज या फिर मोल अंस क्या होता है, किसे कहा जाता है देखें, मोल प्रभाज क्या होता है, ध्यां से समझना सभी लोग, पूरे ध्यां से समझना मैंने आपको बताया अगर दो तत्तों हैं आपका कोई विलियने A और B से मिलकर बना हुआ है अगर आपको इसमें से A का मोल प्रभाज पुछ लिया जाए तो एक से A is equal to क्या हो जाएगा A के मोलों की संख्या अपान यन A plus NB हो जाएगा बात समझवा है मोलों की संख्या ग्याद करने के लिए क्या किया जाता है मोल को मोल संख्या या मोल प्रभाज को एक से पदल स्कृत करते हैं अगर A का मोल प्रभाज पुछा जा तो A के मोलों की संख्या यन A अपान न A plus NB इसी तरह से अगर आपको B के मोलों की संख्या ग्याद करें तो आप क्या करोगे XB is equal to 1 minus XA सर यह क्या बता दिया दोनों चीज कर सकते हो आप लोग इसे आप लोग या तो XB के लिए आप लोग इसे में कर दोनों के मोल जोडने पर एक आता है अगर एक मेंसे आप घटा दोगे A का value तो B आ जाएगा बस समझवाएं मोल संख्या कैसे निकालते हैं किसी भी अभी आप हमको question कराएंगे तो समझ में आ जाएगा नहीं समझ में आ रहा तो परसान बनतो हो ना कोई AB दो कोई billion है इसमें मोलों की संख्या अगर आपसे कोई पूछे तो कैसे ग्याद करोगे सिद्री सी बात है A के B के दोनों के अलग-अलग मोल जोड़नों के याने अपान NA प्लस NB जोड़नों के अगर आपको x-b निकालना एं तो क्या करोगे 1 में से A को घटा दो कि तपर भी निकल जा या पिर सेम टाइम करोगे बी के मोल B के मोल अपा एक के मोल प्लस दी के मोल अगर आपको अभी भी मोल निकालने नहीं आ रहा तो प्राब्लम होगी अगर मोल लिखाने आ रहा होगा तो कोई प्राबलम नहीं होगी मेरी जीमेदारी है क्योंकि चीजें आपको समझ में आ रही है चीजें आपको समझ में आ रही है ठीक है समना ये तो हो गया आपका मोल परबाज की बाती आईए पीडियाप नोट से देख लिया जा जीजें डिफिनिशन क्या होता है मोर परबाज का मैंने आपको पहले बताया था पंदर नमर पेज़ पे है पीडियाप डाकर डाउनलोड कर लेना अगर आप टेलिग्राम पे जाओगे तो आपको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा जुलाई अगस में अप्लोड किया हूँ वहाँ से डाउनलोड कर लेना अगर आप पे जाओगे तो आप पर आपको सीधे-सीधे मिल जाएंगी आप पर क्या होगा सीधे-सीधे वहाँ पर मिल जाएगा आपको पीडियाप महां से डाउनलोड कर लेना तो आपको बेनफीट होगा अब परसान मत होना मैं आप सभी के लिए कुछ एक बहतरीन सर्प्राइज देने वाला हूं इसमें आपको सभी को पूरा स्टेडि मटेल एक साथ देने वाला हूं तो परसान नहीं होना है फिर भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा तो ध्यान देना यहां पर मोल प्रबाज या मोल अंस क्या होता किसी भी एक विलियन में किसी भी एक विलियन में घटक विशेश का मोल देखें आप पढ़िये सभी लोग किसी भी एक विलियन में घटक विशेश का मोल प्रबाज घटक के मोल तथा विलियन में उपरसित सभी मोलों की योग के बराबर होता है जिसे यने का मोल प्रबाज क्या होगा एका मोल तथ सेज जो मोल है याने प्लस एन बी के मोलों के योग के बराबर होगा सिमिलरली इसी तरह से कोई भी विलियन हो उस विलियन में घटक भी सेज का मोल प्रबाच क्या होता है के अभ्यान देना एक्स बीं अगर देखिये बहुत लिए अगर पर में लिखा हूँ अधर देखिये एक का मूल निकल घ्या निकल गया तो फिस यह से यह से पदसित करते हैं अगर यह अद फिला एक हो तो एक आम क्या हुआ इन अपार न भी एन फ्लस फुब या फिर बी का मोल nb upon na plus nb ये तो दुनों चीज़े मैं में बता है लेकिन अगर आपको b का चाहिए तो 1 में से 1 को घटा देना ये सबसे आसान तरीका होता numerical लगाने के लिए अरे कौन किसके पास इतना समय कि वहाँ पे calculation खतरना खतरना calculation करेगा असानी से सबी लोग कर ले जाओगे बस 1 माई से 1 से करके कर ले जाओगे न असानी से सबी लोग कर ले जाओगे अरे बोलो समझ में आया चलिए आए numerical करते हैं तो समझ में आ जाएगा अबर नहीं आया तो अब आ जाएगा अब तो मेरी guarantee है अब तू, question से समझाना मेरी गरांटी है, ठीक है, question देखना, solution देख लिए हो सभी लोग, कुछ चोटे लोग solution को देख लिए होंगे, ठीक है, चलिए, पढ़िए इसको solution, question पढ़िए सभी लोग, easy question है, इसके बाद के दो question मैं आप सभी के लिए homework देने वाला हूं, क्योंकि lecture बहुत लंबा हो रहा है, और मुझे उम्मीद है कि आप लोग कर ले जाओगे, question क्या है, कि 72 ग्राम जल है, 72 ग्राम जल है, ठीक है, और 92 ग्राम, 92 ग्राम C2H5, वह अच्छ है, 72 ग्राम जल है, और 92 ग्राम C2H5, वह अच्छ है, तो इन दोनों के मोल प्रभाज आपको ग्य ग्याद करने है, इन दोनों के मोल प्रभाज आपको ग्याद करने है, कैसे ग्याद करेंगे आप लोग, कैसे ग्याद करेंगे आप लोग इन दोनों के मोल प्रभाज, जरा बताएगा, कैसे ग्याद करेंगे आप लोग इन दोनों के मोल प्रभाज, देखे, 72 ग्राम जो जल हैं 72 ग्रम जो जल है और 22 ग्रम जो एन जो इन दोनों का मोल ग्याद करेंग और आपको मालूम है 2021 यह द्यान देना जल का मोल प्रबार 1 एस फूर यह क्या होता आपको मालू में 2022 और यह दुन जल का मोल अपन आत यहेश टूर जल के मोल प्लस यहन C2H5 OHK mol के योग के बराबर होगा यही तो होगा mol प्रबाद जल का mol ग्याद करेंगे अपान जल का mol प्लस इसका mol अब जल का mol ग्याद कैसे करेंगे mol ग्याद करेंगे लिए आपको मैंने बताया था ऊपर उसका ग्राम में भार लिखते हैं 75 ग्राम नीचे इसका अडुबार लिखते हैं जल का अडुबार यह तो का अडुबार क्या होता है ध्यान देना सभी लोग यह आपर निकाल लेना अडुबार निकाल लिए बारा गुड़े दो कर दीजिए 24 हो गया प्लस पांच गुड़े एक कर दीजिए प्लस 16 प्लस एक कर दीजिए क्या हो गया बारत बारत उनी 24 हो गया चौबिस पांच उन्तिस हो गया एक तीजिए च्छ च्यालिस च्यालिस इसका अडुबार होता है तो इसको देखोगे तो दो आज जाएगा दो मोल अब भाई साब यह इसमें रख दो न तो आपका स्टू ओ स्टू ओ का मोल प्रबाद जाएगा ध्यांदना एक्स के मोल कितने हैं जल के मोल कितने हैं चार मोल है अपन जल के मोल 4 प्लस 2 is equal to 4बटे 6 हो जाएगा अरे समझ में आ रहा है चार बटे च्छा होगा न ये चार बटे च्छा होगा तो चार में च्छा का भाग देना भाई तो क्या होगा 0.667 आ जाएगा ये तो X S2O है अरे भाई साब अगर आपको X C2S5 जाच ग्यात करना हो तो क्या करोगे क्या करोगे यहां पर 1-0.0667 करोगे तो ये आपका 0.33 उचा जाएगा यानि आपको 1 में से गटा देना है निमेरिकल में आपको 1 में से गटा ना है डारेक्ट लिकाने लगोगे ऐसे से भाग दोगे तो खतरनाक खतरनाक भाग आएंगे और आप खतरनाक तरीकी से खतरनाक त समझ में आ रहा है चलि अब चलि आप चले निश्ट कोस्टност कि तरफ कि इसका खतरनाक टरीकी से खतरनाक سलूचन applies नियाफर चलिए पिसी सामने कर दो से लिए बौत है नेश्ट आईये देखिया फसीस कर लेना नेश्ट पर है और इसके मोलं स्की गड़ना करना यदि चीटू यज फाइब का 20% डबना उप्रस्तित हो फाई सब्याइब के वल्ग परसिंटेज दे दिया तो परसिंटेज से आप लोग को ड़ना नहीं है परसिंटेज का ट्रिक मैं बता रहा हूं क्या करना जिनको जिनको ये कोस्टन आ रहे यहाँ पे क्या है यहाँ पे क्या आपका 20% 20% आपका glycol है तो glycol जो है आपका glycol यह 20% हो तो जल कितना होगा 100-20 यानि 80% 80 ग्राम आपका जल होगा 20 ग्राम ग्लाइकाल बाकी काम तो आप खुद ही कर लोगे मुझे मालूम है यह ग्राम निकल गया 80 ग्राम आपका क्या जल है और यह 20 ग्राम क्या है ग्लाइकाल है 20 ग्लाइकाल है तो 80 ग्राम जल है बाकी मुझे प्रबास तो निकाली लोगे ठीक है इसमें ताप लोग घीर हो गया है चलिए नेस्ट कोशन पर चलते हैं पटापट नेस्ट कोशन पढ़िए सेम है यहां पर भी आप ओके वल वही दिया है 16 परसेंट आपका यहां पर 80 परसेंट आपके 16 परसेंट है बाकी सब चीज़ें वही है ना कोई दिक्कत तो नहीं है हो जाएगा ना चलिए पीडिएप को लेका पढ़ लीजेगा सभी लेए इसके साथ लेना ले लीजे पीडिएप का कुशन का ले लीजे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो टेलिग्राम पे नहीं जाते है पर भी नहीं जाएंग जाएंगे लेगि पढ़ना चाहेंगे तो आप इसके साथ ले लेजिए भाई मैं सामने सठ जाता हूं मेरा बस सूरत चहरा अगर आज गया तो दिक्टत हो जाएगा ना चलिए हो गया इसको उपर आले कुशन का भी लोगी अच्छा चलिए ठीक उपर आले कुशन का भी ले ले लो ले लो ले लो दोनों कुशन एक साथ है ले लो पटापट मैं पानी पी लेता हूं तब तक ना हो गया है चलिए हो गया ना सभी का चलिए अब आप लोग सेडिंग डालेगा वास्पदाब क्या इंग ना वास्पदाब करना वास्पदा यह दोनों कुशन कर लेना सभी लोग अब देखर मैं जो कुशन करा रहा हूं टाइप बाइच कुशन कर रहा हूं इसके वलावा कोई भी टाइप के कुशन नहीं आएंगा आपके जाने या तो सींपल पूछ देंगे या आपसे बहुत करेगा परसेंटे पॉइटिंग करें यह वयश्त दाव हूं भासस आप कुछ सब्द ऐसे होते हैं जो चीक चीक कर बताते हहां क्या है वास्प के अडूओं के द्वारा प्रिष्ट पर डाला गया डाप क्या कलाता है वास्प डाप कलाता है देखिए आपके सामने मैं कोई डबा लेता हूं यहां पर गर्म करता हूं समय गर्म करते हैं इसके उपर मैं कोई धकन डग देता हूं तो यहां पर वास्प क्या करेंग इन भर बल आरूपित करेंगी करेंगे नियुक्त करेंगे नियुक्त कि नोग खाना बनाए हुगी कभी ने धुशास सब antagonize me अरुबे दखेंगे दमार्यार न अरुप न बनानायोख किन्य sedem कभी कभी पतेली उगरां मं बनाना है पड़ेगा तो आपको यसी रहा proposition उसे क्या करता हुआ है यान किसके वार इसा मयाति है उआ था मिपन्स का डिफनिशन क्या है समझ इस अभी लोग यहां पीडियायार में दिखा रहा हूं ठीका है नेस्ट करते हैं समझ नहीं क्या एक निशित ताप पर साम्य वस्ता में वास्प के अड़ों के द्वारा प्रिष्ट पर जो डाला गया दाब होता उसी को वास्प करते हैं कितना खतनाक लंग्यूज लिखते हो सरा आप जब बिलकुल यह आपको एक्जाम में यही लंग्यूज आपको लिखना है यही लंग्यूज लिखो कि तो अच्छा रहेगा न क्या एक निशित ताप पर वास्प के अड़ों के द्वारा जल के प्रिष्ट पर यानि बरतन के कि प्रिष्ट ब्लप लाला जाता है वास्प जाता है अब जिसका यह वी वास्प जिसका कॉथिनांग कम होता है क मुता है उसका वास्प लिए आपकी प्रेक्ट हो हुए पूच लेता हुआना कउस्टोड मेंते ज्रों कोぉती को दूफरी हुए यह इसनकर स्टेट्मिन के लिए निचे लिखा आगो और यह आपकी एक टिक टो आपके एक्जामे कम्टिटिव एक्जामे पुछ लेता आप संदिक्ए किसका को तनांका दिखे तो उसका वासदाब क्या होगा ऐसे से पुछ लेता को संदिक्षा आप लोग गोल हो जाते हो न है गोल हो जाते हो आप लोग क्या हो जाते हो गोल हो पर दो राउल्स का नियम होता है एक वास्प वोलाटायल साल्वेंट के लिए एक नानो व्लाटायल साल्वेंट के लिए एक आप एचिक दाप के आउनमन वालेंगे पढ़ेंगे दोनों को अच्छे से समझेंगे ठीक है अब ध्यान देना थ्वास मैं रिफिलिंग कर लों मा हत्यार है तब तक आप सभी लोग राउल्स का नियम आपके इस्कीन पे पढ़ो पढ़ो सभी लोग क्या लिखा गया है कि पढ़ो यार सभी लोग तब तक पढ़ो पीडिय अच्छा है नं ज्यावा नीचे ग रहाएं अ मार्कर भी गिर जा रहा है और अची बात नीचे गरना मार्कर का च्छी नीचे किनना ये अच्छी बात नहीं होती मिर्याय च야 आप कहा कहाँ से होज़र कमेंट वाक्सी निट करने तो और कौन ऐसा है जो टाप करेगा और मेरे यहां हमसे मिलने आएगा इस्टीडियो में खड़ा होगा और हमसे प्राइज लेकर जाएगा किसके अंदर चूल है टाप करने का ज़रा बताना अब इतना पढ़ा रहा हूं तो भाई टाप करने पर कुछ तो देना पड़ेगा ना ठीक है ठीक है मरे भाई हो गया चलिए राउल्स का नियम हम पढ़ते हैं राउल्स का नियम क्या होता है देखे पढ़िए सबी लोग राउल्स का नियम यहां में किसी विलियर में अगर वास्प सिल आवयक मिला जाता है तो आंसिक दाप में उपस्तित आवयों के मोल प्रभाद के समानुपाती होता है देखे अब बात को समझना इसके बाद मैं पीडियाप से पढ़ाऊंगा आ देखें राउल्स का नियम सब ही लोग पफ़्आ है डिन कर लेना ़ेफ़का नियम भाद समझना सब्ल़ सब्सक्राइब की वॉय वात्शिल प्रदात कोई वात्शिल प्रदात जचimento पें तसिफाल इसमें ऑी आपको आपका डबा लिया डबा संब में हमने दाल हूँ प्या अज़र्य और यह भरा उबा इसमें अमने क्या किया इसका प्रारम्बिग दाब आपका प्र१ सुदध वस्थामें और कि पी निए ता इसका जो था पीनाट नि इसका फ। इसके और सुदध वस्था में जब इसे गर्म कर डाल दिया औरे भाई साब डालने के बाद इस्तिी हीचेंग हो गया इसका वास्प डाब P Cannes लगने लगा सॉनिस्टिस इयनने से सइन्टिस्ट सीहा ने सिदे बताया अब जो दाब लग रहा जो हमने वस्प सिल पदात को इसमें डाला है वहGrand आज्सिका करेगा सिंधि एक कि समानुपाति यानि जितना इसका मोल प्रभाज बढ़ेगा उतना ही ज्यादा इसका अंसिक दाब बढ़ेगा अब भाई इस समानुपाति को हटाने के लिए यहां पर एक कांस्टेंट का जोगत्ना पीनाट एकसे होगा अब खेल खेल में आप सभी लोग राउल्स का नियम क्या है विलियन में किसी वास्तित आवयों का वास्वदाब आंसिक वास्वदाब विलियन में उपस्तित आवयों के मोल प्रभाज की योग के समानुपाति होता है विलियन में आप लिखेंगे विलियन में विलियन में किसी वास्तित विलियन में किसी विलियन में किसी वास सील आवयों का आंसिग्धाब क्या होता है गिए कि सिल पदात अगर डालते हैं तो उस आवयों का आंसिग्धाब जो होता है वह विलेन में उपस्थित पदात के विलेन में उपस्थित उस आवयो के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है विलेन में उपस्थित उस आवयो के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है बिलियन में उपस्तित उस अवयो के मोल प्रबाच के क्या होता है समानुपाती होता है अब देखे समानुपाती के उचीने को हटाने के लिए और टेक नियतां का उपयोग किया जो क्या है सुद्ध आवस्था में वास्प दाब है ठीक है अब फटाप्ट सभी लोग तो विडियोग को पढ़ вз거를 में लेंक ही वी आवेयो कोहांसिग दाब विल्यान में उपस्तित उसाओयो पी होता है जहां पर पी नाट एक नियतांक हमने लिखा है और पी नाट क्या है आपका एक नियतांक है और नियतांक के साथ साथ में आपका क्या है पीनाट पीनाट क्या है एक नियतांक है और बिलियन में उस सुद्ध आयो का वास्प दाव है यानि जब सुद्ध वस्ता में अब आगे हम लोग मानते हैं क्या करते हैं एक बात मानते हैं कि एक billion है billion में दो तत्तों है xa और xb billion है billion में दो तत्तों है और एक बात में कौन-कौन xa और xb दो तत्तों है कि एक billion है billion में दो तत्तों है इन दोनों तत्तों को इसमें दो तत्तों का आंसिक वास्वडराण के नियम से क्या हो जाए गाठ पी प्रफोर्पोर्पोर्पोर्शनल्टी फे एक एक से होगा फिटेंग इस li था का सकते हैं चिन को हटाने के लिए हम हटा सकते हैं क्यालिखे ओफिकूल तो P not B X B इस प्रोपोर्शनलिटी के चीन को हमने हटा दिया, हटा दिया, कोई दिक्कत तो नहीं है याँ पर, नहीं है नहीं है, अब हमने क्या किया, इन दोनों को उठाकर एक ही पात्र में डाल दिया, A plus B कर दिया तो मेरे भाई साब, मेरे सरकार जरा बताना इस billion का वास्थदाब क्या होगा अरे वही होगा जो आपका P A है और P B है दोनों के बराबर होगा तो P A क्या है आपका P not A X A है और P B क्या है P not B X B है तो यह होगा मेरे कहने का मतलब आपकी एक्जाम में ऐसे ही पूछेगा कोई आंसिक वास्थदाब P A P B है दोनों का आंसिक वास्थदाब दिया रहेगा तो आपके दोनों का पूछेगा तो यह कर देना ठीक है हलाकि अभी नहीं समझ में आ रहा है असर एक्जाम में कैसे पूछा जाएगा लेकिन जो आपने समझाए यह समझ में आ गया यह है ना आपके बाद समझा अभी मैं इस चैप्टर का प्रैक्टिसेशन लेकर आने वाला हूं उसमें करा दूँगा अभी आप पढ़ो बस अभी जो मैं पढ़ा रहा हूं पढ़ो बस टेंसन मतलो समनेगा समझाने का तो मिखेल मेरा है ना मैं समझाँगा आप लोगो चलिए हो गया है कि अरे हो गया है चीज़े देखोगे अगर नोट पर कैसे लिखा हूं यह नोट पर लिखा हूं पढ़िए सबी लोग माना विलेन में दो वास्प सिल अवय अवय और भी है उनके विलेनों के आंसिक दाफ पी नाट ए पी ए और पी बी है मोल प्रबाच कम से एकसे और एकस भी है तो राउल्स की नियम से क्या होगा पी इस प्रपोजन टू एकसे पी प्रपोजन टू कि न Allah गर्ला विए ग्राभ देख लेना सभी लोग मैं सम्झायूंगा नहीं आप यह आप नहीं सम्झायूंगा मैं वैसे गराभ खाने प्शाने जाता है देख लेना सभी लोग के लगेंगे ना आपको मैं अधस और अनाधस बिलेन बता रहा हूं। तो कि गराप नहीं पूछा जाता आपके इचाना है, हलाकि मैं जब पहली बार पढ़ा ला था उसमें मैं साइद बताया था, मुझे याद नहीं साइद मैं बताया था, चीजें वही पढ़ो जो आपकी इच्जाम में पूछी जाती है, अगर आपको आगे तयारी करना है, तो मैं आपको आपको करना है यह सबी चीजें और अच्छी से डिसकस करेंगे, ग्राप भी डिसकस करेंगे और इसी ग्राप पर अधारी निमेरिकल भी करेंगे, आपके ग्यान में नहीं पूचा जाता है इसलिए में करा रहा हूं यह मस्तुजा मुझे आता नहीं है आता है यह करा नहीं रहा हूं क्योंकि वही चीज पढ़ो यहां पर ग्यान का परदसन करने का कोई यहां पर आप लोह का कैसे आपका पर्स 소개 कर चüs जाओ हूं परिटाजिया कीह तो आपısı क्सक्राइबां पर्स सी प्रौक्त नहीं मतलब फशिव क्षिटीज करते हो है लेकिन परसंटेज नहीं आया तो क्या आया तो आपको आगया 90फिर्सेंट और आव में हला हला होगा हुआ मिठाईयां मटेंगी डी जे बजेंगी अगर नहीं आया तो फिर आसू निकलेंगी तो परसंटेज के देर से पढ़े हो सब्सुर्ब लो ठीक है वागी जब विन में पिडिय उसमाज विन आडर्स और आनादर्स या दो अधर VB याज विलियन को तो आथा आसmy daily आगर आधस विलियनलोंक व बिलियन वह विलियन वह विलियनarde और राउल्स के नियम का पालन न करे उसे क्या करते हैं अनादस विलियन करते हैं तो आदस विलियन करते हैं जो राउल्स की नियम का पालन करे उसे अनादस विलियन करते हैं वह विलियन जो राउल्स की नियम का पालन करे उसे अनादस विलियन करते हैं वह विलियन जो राउल के लिए हम पहालन नहीं करें उसे अनादस विल्यन करते हैं एक बाद फटा-फट कमेंट वाकस में लिए डालो सभी लोग ताकि रिवीजन हो जा चीजिए आपको याद रहें रिवीजन हो जाट चीज़ें याद रहे हैं ठीक है तो चलिए इसके आगे चलते हैं हम लोग ना देखें आप राउल्स की नियम की विश्षिस्ता हैं कभी-कभी आपकी एक्जामें पूछी जाती हैं मैं पढ़ देता हूँ देखें राउल्स का जो नियम होता है या आती त जाफनों फुलेयन पर ही लागू होता है बात करें अगर सांदर फुलेयन हो तो उसके लागून होगा पहली बार राउल्स का नियम जो होता है उसके मापन के समय ताप इस्थिर होना चाहिए तरक में परियुतन हो जाएगा ये तीन द्रावल्स के नियम की अपवाद हैं विशेष्टा हैं आप इसे देख लेना सभी लोग ठीक है चलिए नेस्ट पेज़ पर आप सभी को अब आ रहा है और द्रव के अडू संख गुर्धर्म द्रव के अडू संख गुर्धर्म हैंडिंग करना द्रव के अडू संख पर निबर करें द्रव के अडू की संख्या पर निबर करें द्रव के अडू या आयनों की संख्या पर निबर करते हैं उसे क्या करते हैं द्रव के अडू संख गुर्धर्म करते हैं वे सभी गुर्धर्म जो द्रव में जो विलायक होते हैं उसके अवयों की संख्या पर न लेकिन हमने जब शब्द लेगा जब इसमें नमुख ढला तो येत नमख जो हमने डाला है इसपी डिपेंड कर रहा हुत या कि नमक जाधा ले respennd कर रहा हुत तभीतुन कम ज्यादा समय लेने लगता हं आह ज्ज्यादा समें लेता है कम समय जञता यह सबी चीजह आगे पड़ने अभी तो क्यों को लिए जानों कि आप जबсьद पानी में नमक डाला तो इसके जो गरम होने की इसके कोफ़ накा जो समय वह समय कम हो गया या जादा हो गया कुछ ना कुछ परिवतन हुआ तो ऐसे गुर्धर्म जो दूसरे अड़ों की संख्या पनीबर करते हैं विलायक या विले के अड़ों की संख्या पनीबर करें उसे क्या करते हैं ड्रव के अड़ों की संख्या गुर्धर्म करते हैं अगर अड़ों की संख्या बढ़ती हैं तो इस पर करेंगे सभी लोग लिखेंगे कमुट जो में कि एक निस्च्चित आयत्न में उपस्तित विलेक कडूं की शंख्या पर निर्वर करे उसे क्या काते हैं कर दिया कणते विलायक की एक निश्चित आयतन में उपस्तित विले के कड़ों की संख्या पर निर्बर करें उसे अरुसंग गुर्धर्म करते हैं। अरुसंग गुर्धर्म की बात करें ये चार प्रकार का होता है। वासदाब में आप एची का उनमन होता है। दुसरा में दिखाई नहीं देरा समझ लिना। दुसरा होता आपका क्या कोथनांक में उन्याद। में उन्याद। कुछनांक में उन्याद। तीसरा हिमांक में उन्याद। तीसरा हिमांक में उन्याद। चोथा क्या होता है आपका। चोथा होता है परासर दाब। चोथा होता है परासर दाब। चार प्रकार का होता है वासदाब में आप एची काउनमन। कुछनांक में उन्याद। और परासर दाब। यह चार प्रकार का होता है यह चार प्रकार का होता है। यह चार प्रकार का होता है। ठीक है मैं सबसे पहले last question लगवा रहा हूँ नहीं पहला first question ही लगाते हैं ठीक है सरवादिक कोत्नांग निम्लिकित में से किसका है आप से यह पूछा है अब भाई मैंने क्या बता है कोस्टनांग क्या होता है अरू संग घृधर में तो उसी का कोत्नांग का तिकोई जिसमें अरू की संख्याद होई बाई साब यहां पर गुल्कोज पहला अफसन दिया गुलकोज उरियाग तो पहले अलग करें क्योंकि उरियाग उर्फज आपके इसमें एक भी आयन नहीं होते हैं बात आती है के नूथरी और किया है यहाँ पर आपका क्या क्या दो है एक के नो थ्री और एक यने टू सो फोर है और दूसरा क्या यहने टू एसो फोर है यहने टू एसो पर उसको संशंद कर लिना कि यहने टू एसो फोर है अब भाई इन दोनों में किसका अधिक है बताओ जारा जिसमें अरूं की संख्या अधिक है यहां पर ध्यान देना एक तो यहनो थी है एक की है दो आयन है यहां पर ध्यान है और एक यह अच्छ यहाँ पर क्या है तीन अयन है भाईशाम वहा है गलती होई क्वाई यह लिखने में आपको ध्यान एन टू और सुबर होगा ठीक है तो तीसरा वाला प्षर असमझ में आए कॉसा अधूसंग गुर्धर्म नहीं है यह भी कोशन आपके पूचा जाता है बताइए कौन सा अधूसंग गुर्धर्म नहीं है पिश्टतनाव नहीं है कि परासरदाब नहीं है कि वासदाब में आपेची काउनमन नहीं है, कि हिमांक में आउनमन नहीं है, कौन सा अडू संग गुर धर्म नहीं है, बताए जरा, प्रिस्तनाव नहीं है, कि वासदाब में आउनमन नहीं है, कि हिमांक में आउनमन नहीं है, प्रिस्तनाव नहीं है, ठीक है, प्रिस्तनाव ने चारी बताया आपको कौन कौन बताया था वास्ट दाब में आप एच्छी काउनमन परासरदाब हिमांक में और कुछ नाम यह चार बताया था यहां पर तुरी न बताया था तो आप चार नमर ए गलत होगा एसा होगा क्योंकि वही नहीं है नेस्ट कोशन देखिए कोशन सरवादिक प्रासरदाब वाले योगिक हैं कौन सरवादिक प्रासरदाब वाला योगिक है एक यह में यह ने सीयल या फिर यह ने यह फोर थ्राइस यह पीओ फोर या फिर बीसीयल टू या यह ने टू यह सो फोर कौन सी सरवादिक दाब वाला होगा जरा बताना सिदी सी का तरवाजीक दाब उसी का होगा जिसका जिसमें अदूंगों की संख्या और अड़ी संख्याद दिखोगी गिनिये सबी होगा नहीं होगा दिखते हैं चली डिकते हैं निस्ट क्या आपका बीए सियल टू यह इसमें तीन आया एक बीए दो चीन तीन निस्ट क्या यहने 3 पी ओ फूर है यहने 3, 3, 4, 1, यहाँ पर 4 आएं है, 3 आएं और 1 आएं, और लास्ट क्या है, यहाँ टू एस सो फूर, यहाँ पर क्या है, 1, 2, 3, आएं, कौन से सही होगा आपसन, मुझे बताने की जरूरत है, C वाला आपसन सही होगा, C वाला सही होगा न, तरवादिक वासदा भी होगा अरे ऐसे कोशन का मैं प्रैक्टिस कराऊंगा यह कोशन पूछे जाते हैं आपके एक्जाम में सबज में आया चलिए नेश्ट कोशन की और चलते हैं नेश्ट कोशन मैं लगा रहा हूं यह आपका लास्ट कोशन पढ़ना यह इस पेज का लास्ट कोशन है पता ने पढ़िए कोशन यह कोशन का जवाब सभी लोग कमेंट बाक्स में मैं कोशन पढ़ूँगा ही ने खुछ से जवाब देना कमेंट बाक्स में खुछ से जवाब देना कमेंट बाक्स में दे दिये लोग चलिए नेस्ट पेज पर पढ़ने वाले हैं क्या पढ़ने वाले यह पीडियफ है आप सभी के लिए देखिए इतना रंगीन नोट्स है फिर भी आप लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हो बीस नम्मर पेज पर हम लोग आ चुके हैं छब पेज आउर बाकी है और पढ़ाई करना भी आवरवा की है ना चलिए ठीक है आप सब सब कुछ सही है ना आप सभी लोगों के लिए आपकी क्या है वासदाब में आप इच्छिक आउनमन चार प्रकार था हमने पढ़ा था क्या वासदाब में आप इच्छिक आउनमन कुतनांग में उनियन हिमांग बॉस्ट दाब में आप इच्छी का जा करते हैं ब्लाइब कुछ से किन के लिए अब हम समझ जाते हैं आपको देखिए आपके सामने हैडिंग करिएगा वास्ट दाब में आप इच्छी काउनों मन दिखाई नहीं दे रहा है तो कहना चाहिए दिखाई नहीं दे रहा है सर फिसे मुझे लिखना पड़ेगा तिकाई दिरा नहीं मैं आप इच्छी थे आओ नमन चीजे मैं समझा दूंगा आप पढ़ लेना पीडियूप से ठीक है वास्दा में आप इच्छी काउनों मन क्या होता है चचा क्या किए दो बाटल थे आपके पास और नीचे से हमने गर्म कर रहा तो इसका वासदाब पहले पर क्या था आपका इस का इसाट्य वास्दाब पापका क्या था पी नाड था ये सुद्धवास फदाब था जब इसको हमने गर्म करने लगा जब हमने इसको गर्म करने लगे जब हम इसको क्या करने लगे गर्म करने लगे तो यहां पर एक प्राब्लम आई एक समस्या आई क्या समस्या जब इसको हमने गर्म करने लगा तो तो क्या हुआ है तो तो क्या हुआ अरे बताओ तो क्या हिआ हुआ जब गर्म होने लगा ठीक है गर्म हुआ अभी हुआ अब इसमें ऐने क्या क्या कुछ पदार्थ ला दिया है कि राप मतलब या है कि जब नमग डाल कर इसे गर्म करोगे पानी तो उड़ जाएगा निज रह जाएगा ते जाएगा नमग रह जाएगा वास्पसिल पदात का कर मतलब यह हैं हमने नमग डालने के बाद फिर से गर्म किया तो इसका वासवडाप जो आया पी यह साय नमग Department पहले अगर वासवडाप कुछ आ रहा था आपकुछ दूसरा है वासवडाप ने कुछ कमी हुआ पब पीनाठ था अब पीयस हो गया मेरी बास्त समझ में आ रही है सबी को हमने सबसे पले सुद्ध वस्ता में पीनाट वास्त दाप पाया था इस्तती तिया थी कि मैंने नमक डाला वहां पे तो इसका पीयस हो गया वास्त दाप में कमी हो गया का वास्डान इम्ट क्या हो गया पीएस और बाहराब हमये स्पापने की पाले स्पार अब 15 था आप 10 मीरा संब यह निन कम क्या लंग रबाद तो दूरह कम हो गया और सुद्द में उसने पी ना ठाख तो पिस हो गया अब डराब पताना तो वासडाब में कितना कमी हुआ वासडाब में कमी क्या हुआ पहले कि वासडाब 11-10 मतलब 15-10 यही कमी हुआ न है पहले सु हदवस्ता में 15 था बाद में PS हो गया. वासदाब में कमी क्या हुआ. पleader 15 था. PS हो गया. ठीक है? अब मेरी बात समझना सभी लो. मेरी बात समझना सभी लो. बात क्या समझना है. बात यह समझना है यह कंई क्यों होती है यह आपको जानना चाहिए लेकिन यह कब जाने से पहले हम आपको बताते हैं वास्तव में आप्छित आवनमन का मतलब यह जो पीनाट माइनस पीस था इसमें स्टार्टिंग माले से भाग देते हुए पीनाट माजनेश पीएस अपान पीनाट ये भाग दिए ये आपका वास्ट दाब में आपेचित आउनमन हो जाएगा ये वास्ट दाब में आपेचित आउनमन हो जाएगा ये क्या हो जाएगा वास्ट दाब में आपेचित आउनमन हो जाएगा अरे समझ में आ रही है मेरी बात, यह वास्ट दाब में आप एच्छी ताउनमन हो जाएगा, यह वास्ट दाब में क्या हो जाएगा, आप एच्छी ताउनमन हो जाएगा, आगे पूरा खेल वास्ट दाब में आप एच्छी ताउनमन से ही करना है, तो सुद्व वास्ट दा तेने कोच Salahya P直da Nixamati कर्फबात के अब यह बात आती है कहीं को पूछता है कम क्यों विका दो है कि तो मैं बता दे रहा हूं ध्यान देना सभी लो देखना यहां पर पानी थहां मैं एक बार बताऊंगा जिसको समझ मा आया समझ मा आया में जरूर नीचे बाइब करके मुझे बता है यह पानी इसको अमने गर्म कर रहे था पानी क्या था यहां पर ढर नहीं पर आगये नमक के कुछ कड यहां पर उपर आ गए नमक के कुछ कड निचे गये कुछ यह वासताप के लिए बीधो क्या हों को क्या रहा था यह कम कम हो जाएगी वह कमी कए पीनट मानी पीस था और वहही आप इच्छी कमी कि बात करें स्टाटिंग से भाग देंगी ओर समझ में आया सभी को Hey अरे बोलो समझ में आया सभी को अरे बोलो समझ में आया सभी और बताओ जरी समझ में आया सभी लोग को यह वासदाप मैं आपे इचीका नॉमर्ड, चीजें अगर आपको पढ़ना है या थे बहुत ही पहले से इसको अलेबल कर रहा है हम तिलिग्राम पर जा कर डाउनलोड कर ले ना आ या जाकर डाउनलोड कर ले ना एक और सबसे तो आप पर चले जाना है यह सबी चीजें बेख लें तो यह कारण बता है यहां पर लिखाऊं कम सब्दों में वही कारण है पने यह डारेक्ट निकल कर मार रहा था रखका अब यह लोग रहती है यह हो गया वासप डाब में आप इच्छी कहो नहीं तिक है अब हम लोग पढ़ने वाले वास्प सिल बिले पदातों के लिए क्या वास्प सिल बिले पदातों के लिए राउल्स का नियम हमने यह वाला पढ़ा था यह वाला राउल्स का नियम था यह वाला राउल्स का नियम था यह वाला राउल्स का नियम हम लोग पढ़ेंगे यह वाला राउल्स का नियम हम लोग पढ़ेंगे जो किसके लिए होगा उ करेंगे पानी तो उडि जाएगा वरनेमक बैठाई लगार यानि श्वर्थी मित्र की बात करेंगे वही बात आपका मेशकता मैंने देखता हू purchase चनल करेंगे अब देखते हो देखता हूं कि तुरी देखता है चोरी चोरी ऊप बाद में पढ़ता है कभी बाद में आप उढ़ जाओगे इसका परसेंटी जाएगा इसलिए मैं कहता हूं पढ़ा करो और दिखा दिखा कर पढ़ा करो तो वी डर के मारी कहा हम भी पढ़ रहे हैं जुट बोलों, तो भी जुट बोलों कि ओल से आप से ज्यादा पढ़ रहाओं? तो अगर आप उन्हें Slack करों के MPB कंटेंट तो होता है हमसे अच्छा कोई पढ़ा रहा हो उन्हें कैद वह और हो तो वह अप को सब्सेहर करेगा 10 पता चल जाएगा वैसे मैं जो आपको दे रहा हूं solid चीजें दे रहा हूं विश्वास रखकर आप लबी सभी लोग पढ़ाई करना आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी कोई भी प्राब्लम नहीं आएगी जो चीजें मैं करा रहा हूं एक quality करा रहा हूं इससे बार आपके board exam में नहीं आए कि यहँआ कि यभी ओनाव सी टाइप टाने हमें उस ही टाइप टाइप लिए तरह घंप हम सुझते है तिक है उसको समझते हैं दाओं सुकल को समझते हैं पढ़िए सब लीन जो तब तक और फिर मैं उसको हटा देता हूं समझां देना पिर में लगा दूँगा ठीक है वास्प सीले विले पदात के लिए राउल्ट का नियम अब आउ आप सीले विले पदात के लिए क्या राउल्ट का नियम अरे यार नहीं दिखा दे रहा है कि नीचे हो गया जाना आँ वास्प सीन विले पदात फिस नहीं दिखा जरा हां कि ना नीचे हो गया हां एक मेट आप सभी लोग रूपना पर हो वास्प दर्ख चली अब ध्यान दीखिए अब वास्प सील विले पदात के लिए राउल्ट का नहीं हो ठीक है आओ अब दिखाई देखा और आन पोखो बिल्कुल दिखाई देखा आप मेरा जादा उपर हो गया था हूँ द आ वास्प के वाश्प सील मैं विले अ प्दाक के लिए राउल्ट कानियम अब आसपसिल विले पदात के लिए राउल्ट कानियम, तिमान राउल्ट कानियम कैसे लिखा हूं सब्यार नहीं पड़त पाराहूं है के लिए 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 राउल्ट का नियम अब वास्प्सिल विले पदात के लिए क्या राउल्ट का नियम ध्यान देना सभी लोग क्या है जब कोई देखे जब कोई आवास्प्सिल विले पदात भोला जाता है तो क्या होता है वास्प्सिल विले पदात के मोल प्रभाज के बराबर होता है है कि यह वास्पडाब में आप प्रभाज की बरआबर होता आप जो आप यह आपका यह आप के विले पदात के मोल प्रभाज के क्या होता है बराबर होता है जब आवास्चिल विले पदात हम लोग मिलाते हैं तो विले पदात के क्या होता है बराबर होता है जो विले पदात इसमें है उसके मोल प्रभाज के क्या होता है बराबर होता है यह आपका क्या है प्राउट्स का नियम है यानि पी नाट माइनस पीएस अपान पी नाट इस प्रफूर इस इक्वल टू एक्स विले यह होता है और इसी पर आपके एक्जामे निमेर कर पूछा जाता है मैं अभी आपको कराऊंगा पहले आप लोग इस यह स्टेटमेंट पढ़िए ए है न आप एक काम करें इसको आप लोग टमेंट बाक्स में लिखें पढ़ लिए तो लिखें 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 सभी लोग जब किसी विले पात अब आपसिल विले पात को को विलेयन विलायक में घोला जाता है तो आप एच्छी कवर्णमन क्या होता है विले के मोल प्रभाज के समानुपाती होता है विले के मोल प्रभाज के क्या होता है समानुपाती होता है पी नाट माइनस पी ये सपान पी नाट इस इक्वाल टू मोल प्रभाज विले के विले के मोल प्रबात के क्या होता है समा नुपाती होता है जब कोई आवास किसी लिले पदात किसी बिलेन में गोला जाता है तो विले के मोल प्रबात कि क्या होता है समान उपाती होता है यह होता है अब देखिए इस मोल प्रबात क्या लिख सकते हो पी नाट माइनस पी अपान पी नाट इसकी इक्वाल टू लिख सकते हो यहां पर आप लोग ध्यान देना यहने यह क्या है का यहां लिखा हूं यहां आपका यह जो है विलायक है भी आपका मेरे Алजे का रिस अलब प्राभाज MOLE है कि अब माली जी यह आपका रिसनों ऐवले ए विलायक है और भी हाट का वी शीए तो इसको इसी तरह से लिखते हो ना है, ऐसे ही लिखोगे ना मोल-Prabaj, लिखोगे ना ऐसे, जहां पर आपका क्या है, P-naut आपका क्या है, सुद्विलायन का वासबदाव है, P-naut माईनज पी-e-s क्या है, आप एच्छी का अनमन है, और यने ए, क्या है, यने एह आपका क्य सतोयταविएभे यहां पर आगर मान लेजी जो विले है एंन वी यह यह बहुती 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 कम करते हैं के आप पॉनसे कम है इस कंडिशन में जेसे कैppen हाम क्या मान सकते हैं यह आपका जो एन भी एक इसको मान कर दूसे तो हम इसे इस तरह से अकर नूदी इसे दूसे हो एसे आप इन वी आ wiping आई ली सकते हो कि नहीं सकते हो अरे बताओ लीजyang के लिए सकते हो लिए सकते अब इसी पर आपके कोशन बनने वाले हैं इसी पर आपके कोशन बनने वाले हैं अब देखिए NB का मतलब क्या हुआ WB upon WMA नीचे क्या हो जाएगा यह डब्लू भी क्या है विले पदात का जो इसने घोले हो ईसका सका हुदलबmi दावलू भी क्या है विले पदात का ड़ुभार को डबू ए य्का ग्राम दाफ्वाण डवलू हम मेंब का डो हाँ अदुबार और आपको इसी को गठी मार कर रख लेना है ऐसी पर सभी निमेरकल बनेंगे इसी पर सभी निमेरकल बनेंगे इसे पर क्या होंगे सभी निमेरकल बनेंगे इसको हम रब कर रहा है है आगे मैं निमेरकल कराने जा रहा हूं एक ही निमेरकल कराऊंगा हलाकि यहां दो निमिरकल में दिया हूं एक ही न्यमिरकल कराओंगा बाकी निमरकल में प्रैक्티س कलास कराओंगा बहुत लंबी क्लास हुच इढिए निमाग खुदी पक चुका है मेरा पढ़ते बीदे बोलते और आप लोग lacks अ आता देखोगे आता दुसरे दीन देखोगे। यह करोगे मुझे मालूम हो चलिए। निमरिकल करते है। पहակे आप लों की मर्जी, आपका मुभाइब, हम कहने हम करते हैं कर रहते हैं कहने वाला। यह समझमा आस अभी को ? नजै, नेस स्पासर पेश पर चलते है। यह ने स्पेश पर निमेर्कल ही आगया, यह क्या आगया, यह देखे कुश्षन क्या है, कुश्षन पढ़िये तो समझ में आएगा, कुश्षन मैं नीचे लगा रहा हूंती है, यहां, नहीं कुश्षन को उपर ही लगाना थे रहेगा, कुश्षन मैं नीचे लगाना थे रहेगा, 535 mg है, जल का कुश्षन क्या, दूसरो 93 कलिविन ताप पर, जल का कुश्षन क्या है, कुश्षन का मतलब, जल का कुश्षन कितना है, जल का वास्षन पी नाट है, आपका जल का वास्षन दाभ है, आप पिनाक लिखें सुद्वासुदाव है कितना 17.535 mmHg यदि 25 ग्राम गुलकोज को 450 ग्राम जल में घोला जाता है तब क्या होगा और या आपसे में कुछ गोल लए जाता तब ने आ हम प्राति डिया अग्रा घोला जाता है गुलकोज गोला जाता है यहाँ पर मैंने बता है डबलू बी क्या होता है गुलकोज जो गोला जाता है उसकी मात्रा होती है डबलू बी गुलकोज की मात्रा कितना गराम गुलकोज गोला जाता है पचीस गराम हो जाएगा पचीस गराम गुलकोज गोला जाता है 450 गराम जल म मतलब 450 ग्राम जल का मतलब समझ रहे हैं 450 ग्राम जल मतलब यह डवलू एका मात्रा है जल मतलब 450 ग्राम जल हो गया अब जरा बताएए अब आपको करना क्या है क्योवल इसी फारूमले में रख देना है पी नाट आपको मालूम है कितना 17.535 है माइनस पी एस आपको ग्याद करना है नीचे 17.535 कर देंगे तीक है देखो इसे मैं कैलकुलेशन हल्का बनाने के लिए ऐसे कर दें रहा हूं ठेक है देखे पी नाट माइनस पी अपान पी नाट है तो हम लोग क्या करते है अलक अलक derive एण एससे करते हैं पी नाट अपान प यह 1-PS upon peanut is equal to 1-PS minus peanut is equal to हो जाएगा किसके बराबर हो जाएगा अब ध्यान देना सबी लोग किसके बराबर हो जाएगा 25 ग्राम गलगोज बटे 180 थीं के अपन 450 ग्राम जल बटे 181 था रहे दे भाई मैंने यही में तो रखा WB गुलकोच की मातरा दव यमभी मतलब गुलकोच का डुबार डवलबुए यह मतलब विलायक मतलब जल की मातरा अपाण यह मतलब जय का अडान यहाँ पर रखीए one minus PS का value आपको निकालना प्यस रख दिझे पीनाट का value आपको मालू मैं 19 17.5 775 235 이지 क्यों को 25 बटे 180 50 हो जाएगा 80 से 80 कट जाएगा यहां पर 10 बचेगा 10 बचेगा 10 बचेगा ठीक है 10 बचेगा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है 10 बचेगा अब देखें यह वन है इसको इस साइड लेते जाए इसको इस साइड लेते जाए वन माइनस हो जाएगा वन माइनस हो जाएगा 25 अपान 450 इंटी एक सुनना यह 10 फाला है सुनना इसे कौल टू PS अपान 17 वाइन का 17 वाइन दिखाए दे रहा 17 वाइन का 535 यह हो जाएगा अब भाइस साल्प कर लेना आगे इसे वन में से घटा उता देना 25 को इसे गुड़ा भाग कर्केEurope का oil really देना भाइ समय किया भी तो नहीं हूं ज्यादा अंतर नहीं आएगा забusion कमहीं आएका इससे आपको मालूम Скा किटना या या यह ते सब ना कि आपको इन है कि सब चीजें दी हैं बस वैलू तो आपको रखना है क्या करना है सब चीजें आपको सामने दी गई है बस आपके उसमें से पढ़ना है क्लेक्शन करके इसमें वैलू रखना है एंसर आज जाएगा क्या बड़ी बात है सब चीजें हो जाएगी क्लेक्शन करके वैलू रखना सब चीजिया आपका हो जाएगा अरे बोलो समझ में आ रहा है सभी को आ रहा है सभी को समझ में कि अब कुतनांग में उन्यान सुरू किया जाए कुतनांग में उन्यान सुरू किया जाए कुतनांग में उन्यान कुतनांग में उन्यान कोटनांग में उन्यां शुरू किया जा ठीक है कोटनांग में उन्यां ठीक है नया टापिक कोटनांग में उन्यां यह कोटन समझ में आ गया सभी लोग पढ़ लिए लगा लोग इना कोई दिक्कत नहीं है इसके अलामा एक दो कोटन नहीं बनते इस पर यह मैक्सिमुम कोटन था इसमें अडुभाग उचा है ठीक है चलिए अब इसको हम करते हैं इस टाप कोटनांग में उन्यां क्या हेडिंग करते हैं हम लोग कोटनांग में उन्यां ठीक है कौटनांग में उन्यां किसे का जाता और क्या होता एक किसी द्रव का कौथनांग वह ताफ होता है सबसे पहले कोतनांग क्या होता यह जाना किसी द्रव का वह कोतनांग वह ताप होता है जिस पर पूरा का पूरा द्रव जो है उबलने लगता है या पूरे के पूरे द्रव का वानमंडली डाप उसके वास्प डाप के बराबर हो जाता है जिस पर पुरे द्रॉट का वास्प दावे पुरे द्रॉट का वास्प दाव वायू-ंडली.. वायू वायू मंदली वास्ट डाब के बराबर हो जाता है उसे क्या करते हैं वास्ट डाब कुथनांग करते हैं कुथनांग किसे कहा जाता है वास्ट आप जिस पे पूरे द्रव का वास्ट डाब वाय मंदली डाब के बराबर हो जाता है को टनांग कहते हैं जल का जो गुटनांग कहते है कि अब ये आपके बजपन की nic नदेभी बाते टिन ये नहीं पढ़ने है इसके बहुमाई इसका तरह पीड़े आप टेए अस्टी यार ठख गया हूं और अंतिम समय चला कभीया उपर सकता हूं कितना खटवाओगी मुझे हां तिक है इसका अगर आप चलो बताई देता हूं आप लोग कह रहे हो तो अब देखिए जब हम लोग क्या करते हैं कोई विलियन है विलियन में कोई आव वास्पसील आव वास्पसील पताः पताः मिलाते हैं तो उसके कोफनांक में क्या होता है अन्ययन हो जाता है कि कि विलियन में कोई वास्पसील विले पताः मिला जाता है तो वीलियन का कोतनांग क्या होता बढ़ जाता है जै ड्याता है मेरे भाई जहले जान बढ़ जाता है कुटनांग पहले अगार पिक अना आदक फ़ह लिए पहले जल इड़नांता सो ऐधा तो आशो पताथ भूलाने के बात इक एक सो एक हुँ माना प्रारंभी कुतनाग अगर माना प्रारंभी कुतनाग अगर टी था टी नाट था तो इसमें जब जल मिला दिया हमने इसमें जब जल हमने मिला दिया या टी भी था टी भी था प्रारंभी कुतनाग आपका टी भी था है या तीनाथ ही रहने लिए टीबी बात करने चुद्ध के लिए प्रात्मी कोटनाब तो अगर इसमें जब हमने आवाउस्पी जील विले पदार्थ पदात मिलाया तब इसका कोटनांग टी भी हो गया पहले कोटनांग टी नाट था जब आब आसिल बिले पदात मिला तो टी भी हो गया पहले कोटनांग टी नाट था अब आसिल मिलाने पाद टी भी हो गया यानि पहले 100 था अब 101 हो गया तो कोटनांग में व्रिधि क्या होग क्या होगा क्या हगा में टी नाट विदी नाट माईनस- बाद में तो बढ़ा है ने नाग अब बात इसी तरह समझ सक्यों पाले 100 अब 101 होगा तो बाद वाले में से पहले वाले को घटा दिया यह ब्रिधी होता है कुटनाग में इसको डेल्टा-ट से पृदस्धित करते हैं डिल्टा टी और के इक तरह से कोत नांग में करते हैं इसा क्या तनक ऊद्वारा यह देखा गया जो यह इन होता और यह डिल्ता बिल्टा फी जह वहता है यह रिंदा योटा है आप के मोललता के मोललता के अनक्मानुपाति होता है ये प्रयोगों द्वारा देखा एट। आपका जो कोटनांग में उनियन होता है डिल्टा टी बी माइनस टी नाट यह बोलता कि अनको मानुपार्टी होता है इसी आप लोग लिख सकते हो अब यह प्रपोर्शनल्टी का चीन है इसको हटाएंगे और यहाँ पर के भी लिखेंगे जो की प्रपोर्शनल का कोटना बहरात आपका टीविके बराबर ही तो इसिकोल टू क्या होँगा डिल्टा टी बी इसुकल कीडिवर हो जाएगा Mr Dечатan B QS के भी क्या है आपका यह उन्यन इस्थिरांग कहा जाता है और इक्जाम में इस के भी का डिफिरिशन भी पूछा जाता भी इसके भी का डिफिनिशन पूछा जाता है मोलल उनियन इस्तिरांग इसके भी को कहा जाता है इसके भी को क्या कहा जाता है मोलल उनियन इस्तिरांग कहा जाता है और इस जाम में इसका डिफिनिशन पूछा जाता है कि मोलल उनियन इस्तिरांग या फिर कोफननाकी इस तरांग का परिभासा लिखिए ऐसे करके question पूछा जाता है अगर आप लोग पढ़े रहोगे तभी आपको समझ में आएगा पढ़े रहोगे तभी आपको समझ में आएगा अने था फिर नहीं आएगा Molar Union इस तरांग कहा जाता है इस के भी हो ठीक है अब इसका परिभासा क्या लिखोगी सबसे पहले आप लोग पीडियव देखिए यहां पर पीडियव देखे तो नेश्ट पेज देखते हैं नेश्ट पेज में आएगे यह आपका कुतनाक किसी द्रव का कुतनाक वहत ताप होता है जिस पर द्रव का वासदाब वायमंडली दाप के बराबर हो जाता है जलकतनांक 100 degree centigrade अब कोई विलियन में वाश्किल मिले पादाथ मिला दिया तो वाश्दाब में कमी हो जाएगा यही कमी को क्या कहा जाता है आक लोहादतों में हो जान्म कुल आपको ब अईंडान कया इसका और क्या होता इसके च्क्रम न हो सभी लोग अभी इसका को मुद्झे करते हैं कि फिन इतिक फृस zien क्रूं है तीवी है अगर विलियन का कोतनांग टीवी सुद्ध देखें कारण की चक्रन पढ़ रहे हो भी ने कारण अभी मैं बता दूगा पांच वेड़े समझा दूगा समझ में आ जाएगा समझ में आ जाएगा ठीक है तो उसके बाद कुछे ही परतान हो रहे हो ना पर लो अच्छ इंदारी होता जो मोलता के अनक token का न प्वानुपाति होता है तो यहां पर मोलता के अनकोबानुपाति कर देंगे इसके ध्यान पर यहां पर एक कार्षटेंट रखेंगे जिसे क्षचा मान अब एक किलोग्राम विलायक में विले का एक मोल घुलने के बाद कुतनांक में जो बिर्दी होती है उसे उसे मोलल उन्यन इस्तिरांग के भी कहते हैं यार याद करो सभी लोग एक किलोग्राम बिलायक में विले का एक मोल घुलने के बाद कुतनांक में जो भी बिर्दी होती है उसे क्या कहते हैं मोलल उन्यन इस्तिरांग यानि के भी कहते हैं कि अरे सबी को समझ में आया कि सबी को समझ में आया मोलल उन्यन इस्तिरांग हाँ अरे सबी को समझ में आया एक किraम हाँ में एकी एक मौल झोलने के बाद कोत्नाग में जो ब्रिद्य होती है उसे क्या करते हैं मोलल उनियन इस्तिरांग करते हैं सभी लोग लिखेंगे एक किलोग्राम एक किलोग्राम अगर घुलते हो तो घुलने की बाद विलायक में जो बिद्धी होती उसे क्या करते हैं मोलल उनेंद इस्तिधांग करते हैं लिखोगे सभी लोग एक बार की नहीं लिखोगे न अब देखे नीचे इसका मात्र दिया है कैलवीन किलोग्राम मोल इनवर्स इसे भी लिख लेना कि पढ़ देना सबी लो आजिए इसकी निमेरिकल करते हूं मेरिकव करने से पहले इसका एक फार्मुला यह फार्मुला आपको झा से बना हूँ भी है से ने टपका है कोई फार्वला आसमान से ने टपका है फार्वला यहीं से बना है इसी से बना है क्या फार्वला मुललता यह देखे यम क्या इसमाल यम मैंलक विले का अड़ बार इसमाल यम इसकोल टू इसमाल यम इसकोल तू इसी फार्वले पर सभी चीजों को रखेंगे 1000 क्या है 1000 के बी इन्टू डबलू आपान से बना है इसमाल डबलू यह इपान डिल्टा टी क्या है यह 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 यहां पर तो कि देखें यह स्माल यम जो है विले का अरुभार हैं है है जुचिजे इसमें गोली जाती है उसका अरुभार है यह इधिक यह आपका यह आपको पता है इसमाल डबलु जो है विले का ग्राम में दब्यमार है तो टीग है आओ डेल्टा टीबी क्या है देल्टा टीबी क्या है आपका कोथनांग में मुथनांग में अवब्य मह एक कैपिट ricotta chilा मुव क्या हब क्या अब के विलायक विलायक को ग्राम में दर्भ मार अ है दिमालाइक का ग्राम में दर्भ आए- inexpensive ङग यह सबी आप सभी के सांवें यह सबी चीजेंस अब समय लगे हैं यह वाल में यह और अक्षा है यह इसी फार्मॉले के अदार पर हम लोग इसी फार्मॉले कादार पर हम लोग करने वाले हैं हिम आंगवाला भी हम लोग इसी फारमूलय के अधार पर करने वाने हैं समझ मैं, चलिए कोस्ळमieseं की समस्टें हैं क्या रहते पीडियः पूरा नहीं है तो पीडिव पूरा नहीं है पीडियः पूरा नहीं है करते हैं इसको पढ़ते हैं ठीक है कोतनांगोनियन पढ़ते हैं उसके बाद मैं क्यों जो चीजे होंगी आपको यहां पे समझा देंगे ठीक है हम लोग यह पढ़ रहे ते हुए कौ्cheson के करने छिखा देता हुई इसी कोषन आते हैं या पस फार्मुळ के रखने वाले कॉषण आते हैंका हम क्या करने वाले हैं इस सभीगेolit की एक चेप्टर का एक फार्मुला सीट आप लोगो को देने वाला हूँ में लिंग ने में लुकाता लें नगे रिखुंग एंकته खिपना मिलाता कीरिया आकप यथे जियुक्त पार जै। इस विले जैय। टल इसटारिश भी के भी देपने खुच्द के पर डिगतिक हो बनारहें और चाइंगे मैं अब देखें यह एक डो तीन चार पांच इसमें से आपको चार चीजें को सन में देदेगा एक को सन पूछ देगा जो चीज पूछेगा उसे आप लोग इधर उदर करके निकाल ले ठीक है युक फार्मला यात करोअ दोनों के लिए काम चल जाएगा किसकी मात्राइब गुलुच के मात्रा कम अब पढ़ना कुछन को सतरः फॉइंट वन गराम गुल को जिसके अड़ुरी तीन सो वयनालिश दिया हुआ है इसमाल का वेलुऊ क्या हो जाएंगा इस माल डवलू का वैलू क्या हो जाएगा यहां पर सत्रय p Kabla जाता है तो जल का यहां पर शलका विलायंक का Whitlamy मात्रा क्या है है capital W का value क्या है 100 gram अब 100 gram है ठीक है 100 gram है ठीक है इसी फार्मुली में रखना है 100 gram जल में घोला जाता है अब ध्यान देना आगे क्या है तो हिमांग में ओनमन कितना होता है देल्टा टीवी पूछा है दिया है आपका 0.93 डीडी सिंटिगेट होता है तो जल का मोलल और नमन इस्तिरा के बी का value गयाद कीजिए अरे आप फार्मुले में रखके नहीं गयाद कर लोगे आप लोग नहीं कर लोगे छोटा सा काम करना है क्यों फार्मुला में चार्टीज मुझ बोलते बोलते पक जाता है इसलिए अब ध्यान देना नीचे द्यान नीचे यह देखना कि सलूसर है यहाद देख लेना सबी चीजे दिये जो चीजे नहीं दिये जो उसी चीज को रखके निकाल लेना इसी तरह से आपका देखिए नेस्ट को सन है जो कि 2020 में ही को 256 ग्राम यस यस मदब सल्फर में गोला जाता है तो इसमें क्या है अनुमन इतना होता है तो यस का अडुसुत्र ज्याद कीजिए इसमें आपका 32 आएगा मनलब यह से टाएगा ठीक है तो यह आपका हो गया अब पढ़ते हैं हम लोग क्या कि इसकी आगे ही नहीं है कि अगे है कि अग्या कुछ्षन हमने करा दिया यार यह यह वाला कुछ्षन करा दिया क्या कुछ्षन पढ़ा ही नहीं कि थोड़ी से गलती हो गई ना चलिए ठीक है इससे आपका यह हुआ कि आप यह समझ गया है कि दोनों चीज़ें एक ही हैं बस कोश्षन अलग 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 हैं चीज़ें अलग अलग है इसका गलत नहीं होगा इसका कांटी लेता हूँ, एंसो गलत नहीं होगा, इसी फार्मुले पर भी ये कोशन रखके लगाओगे तो गलत नहीं होगा, और नीचे वाला भी कोशन, इसी फार्मुले पर रखके लगाओगे तब भी गलत नहीं होगा, क्योंकि दोनों चीजें एक ही होती है, फार्मुल लास्ट लेक्चर नहीं है मेरा इसके बाद मैं नहीं की यूटू पर नहीं पढ़ाऊंगा पढ़ाऊंगा सभी के लिए पढ़ाऊंगा मैं इसका अभी इस पूरे चैप्टर का निमेरिकल की प्रैक्टिस कराऊंगा वहां पर आज जाएगा समझ लिए यहां से चीज़ें समझ चुके नो क्यों इसी फार्मुले पर सभी को रखना है किसी क्यों इसी फार्मुले पर सभी को रखना है समझ चुके हो नहीं सभी लोग कि अरे बोलो समझ चुके हो नहीं सभी लोग कि बिल्कुल समझ चुके हो सभी लोग ने और चुछ समच चूके हो ना थीकर तो आप चलो जब हो इगया ऐसा काम तो हम लोग पढ़ी लेते हैं क्या कोंत्नाग में उनियन तो यहां पर देखें यह जो कॉषंस है यह को सने आपका यह को सने आपका किसका यह दोनों को नूट वक्तिस्स घॉला चुछ कि मुझे मुझे उडा हो इसा पर रखने सब्सक्राइब निगा कर लोगे और ऐसे एड कोशन की एक्ञामें के यह नहीं हो है यह निगे चिल सीप्षी हिमांग में ओनमन की बातें कर लेते हैं हिमांग में ओनमन क्या होता है पीडियाप से हम लोग पढ़ लेते हैं कि इसके बात के टापिक्स को हातों से लिखकर पढ़ाना होगा तो इसके पीडियाप से ही पढ़ा दें दोनों चीज एक ही हैं दोनों की दोनों चीज क्या है एक कोई भी थोस होता है हुए नहीं हो जैसे ही मांग में आमन हमने पढा सब्सकिरों हई होस्ता के बड़ाबर हो जाता है उस क्या करते हिमां करते हैं आप सभी लोग हिमांग की परिवास करेंगे वह किसी किसी द्रव का वास्वदाब जो होता है हिमांग के वास्वदाब के बराबर हो जाता है उसे क्या करते हैं थोसवस्था के वास्थाव के बराबर हो जाता है, उसे हिमांग क में काँ जाता है। दुख कोई भी द्रव है उसका प्रारंबिक हिमांक Calling समझते हो के तेश कहते हैं, क्या में जो ठंडा कोल्डरिंग आता है आप आप सभी के लिए तो कोल्डरिंग करने के लिए बरफ गयाता है तो कोई भी द्रव किए उस द्रव के कि कोई द्रौगर करुर्भिड तापी था इस्टी टाप में हमने कोई अवास्प सिल वीडने पतात मिला दिया तो यहां पर इसके ताफ में कमी कमी आ गई कुछ कमी आ गई कुछ कमी आ गई तीनाट था अब आपका थी हो गया तो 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 क्या कमी आया आप सभी करिए और सुद्षवृर्यणिका टापमानदल टी था कम्हान 2009 क्या हुआ कमी क्या हूआ पने फ्लापमानदल यहिज क्नाग में जलूल जोतनांग में और इसिंटो हो में यहीं के बुराबर देख़ा यहाभ na लिए- Sao यह वास्ट डाप के ऑनमन के समानुपाती होता है जैसे से वास्टब घटता है वेसे उसे कोटनांग में घटता है है अब मेरी बात समझना सभी लोग यहाँ पर गहाएं अब यह बतरूछने से आपको सब सब चीजें लिखी हूई है अब यहाँ पर देखना प्रहुगों मे जो अनमन होता है यह मोललता के समानु पाति यह यहां पर भी डेल्टा प्र जो है यह अगया पर कांस्टनु टाया किया गया जाता है मॉलल म、 कहा जाता है इसका डिप्निशन क्या होगा का सामनिय लिखा हुआ कहा जाता है सिय मॉलल Musum Collar эта जाता है किसी विलायक के एक kg में ahaus राभा सग्राम और इतार में आव वासिल विले पदाथ गोलने के बाद विलाइक के हमांक में जो कमी होती क्या करते हैं मोल अउनमन करते हैं कि यह बात करना सभी लोग एक कיח करना कमेंट बाक्स में सभी लोग लिख डालना कि लिखे सभी लोग किसी विलायक के एक किलोग्राम में वियावास से विले पदातका एक मोल घोलने के बाद हिमाक में जो कमी होती है उसे क्या कहा जाता है मोलल ऑनमन इस्तिरांग कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है मोलल ऑनमन इस्तिरांग कहा जाता है उसे क्या कहा जाता है मोलल ऑनमन इस्तिरांग कहा जाता है कि इसी क्या का जाता है मोलल ऑनमन इस दांग कहा जाता है यह चीजिए हो गई आपके कंप्लीट हो गया अब देखिए यह जो फार्मुला है सेम फार्मुला था जो मैंने लिखवायता हूं क्या इसमाल यहम इस इकोल टू एक हजार की एफ इसमाल डबलू अपान कैटल डबल एफ इसमाल डबलू केलूडवति Latim है यहां पर इसमाल डबलु किया है विले का अड़ुबार जो चुछता है क्या है विले का ग्राम में महत्रा यह विल्त टीबियों आप निमेर्कल देख सकते हैं इसी के अधारित आप इसी पर निमेर्कल देख सकते हैं यही निमेर्कल तो मैंने करा दिया हो गया ना निमेर्कल हो जाएगा सभी से देख लिए दोनों निमेर्कल्स ठीक है आप हलका से छोटा कर देख इसका एंसर भी सामने आजाएगा इसके आपका पूरा ठीरी दिमाग मे आजाए पूरा रिवीजन हो जाए आपका और शाथ साथ में जो इपॉरें निमेरिकल से वह बहुत हैं अब देखिए ये दो निमेकल करने के बाद आपका कोई भी निमेकल आपके इजामें पूछा जाए आप चुटकियों मुडा लेंगे चुटकियों मुडा देगे हो जाएगा अब लास्ट बच्चा है प्रासर दाल प्रासर दाव के बाद हेद्मी का नियम यही आपके सलेबस में है यही आपको पढ़ना है लिखिए सबी लोग इसके साथ ले लिए अब इसके बाद तो पीडियव नहीं है खाली है पीडियव क्या है दरसल लगाने वाले ने कुछ गुष्टागी कर दी है गलती कर दी है टिक है क्या कर सकते हैं अब हातों से लिग कर पढ़ना होगा मुझी अब पीडियव जब आ आप पर जब PDF मिलेगा तूरा PDF एक साथ मिलेगा उसका टेंशन आप लेना ही मन ठीक है एक मेट आप सभी लोग बने रही है इसी मैं आ रहा हूँ थोड़ा सा चलिए परासरदाब हैटिंग करिए का परासरदाब परासरदाब क्या होता है परासरदाब ठीक है एक ऐसा जिली देखिए सबसे पहले परासरदाब जानने से पहले परासरदाब रही का नियाब ठीक है यह जानने से पहले हम लोग जली जानते है हम लोग क्या किये क्या कर रहे हैं है कि विद्वा है कि हमने क्या किया यहां पर एक सामान और में जिल्ली लगा 282 ओने है किसे मिलकर बनी है समझ लेजिए आपका जिल्लीयुका ऑपले कापर फिरोसाइंन ये से मिलकर बना मिल के बना इस यहां पर हमने कोई द्रव रखा यह द्रव इस जिली को असानी से क्रास करके इस साथ चला गया समान जिली यह चला जाता है आई समान जिल्ए लगा दिया तो चला जाएगा क्या नहीं जा पाएगा यह दिर उस इने जाइप आपर जब घंए स्वा जो है यह दिर गलोकर समान जिल्ली लगाए तो कोई भी चीज़ नहीं जब ज समने यहां यहाँ पर प्र साइने ड्रखा तो यहाँ पर है जो स्ण कर इन ऐ Чंद में बड़े-बड़े कड़ इस बिलाइक कड़ यहाँ एक चाल सब्सक्राइब उसे क्या कहा जाता है अर्ध पार्गम में जिली कहा जाता है एक ऐसा जिली जिसमें बिलाए के कड़ एक आर्पार जा सके उसे क्या कहा जाता है एक ऐसा जिली जिसमें बिलाए के कड़ एक पार से दुसरे पार जा सके उसे क्या कहा जाता है अर्ध पार जाता है अर्ध पार में जिली ऐसा जिली जिसमें विलाय के कड़ एक साइट से दूसरे साइट आसानी से जा सके उसे क्या का जाता है अर्ध पार्ग में जिली क्या का जाता है अर्ध पार्ग में जिली क्या का जाता है उसे अर्ध पार्ग में जिली जिसे विलाय के कड़ एक साइट से दूसरे सा या अंगूर का जिली किसमिस या फिर अंगूर का जिली किसमिस या अंगूर का जिली यह दुसरा एक यह सभी एक ऐसे जिल्ली है जिससे विलायक कर आसानी से एक साइड से दूसरी साइड चले जाते हैं अब बात कर लेते हैं परासर किसे कहा जाता है परासर किसे कहा जाता है देखें दो या दो से अधिक हम लोग क्या करते हैं यहां पर अर्दव पार्गा में जिली लगाते हैं यहां पर द्रव लगते हैं यहां पर क्या लगते हैं तो द्रव के अर्व क्या करते हैं यहां पर विलाय के कड़ होते हैं अर्दव पार्गा में जिली से इस साइट गति करने लगते हैं यहां क्या करते हैं इस साइट गति रुख सके इसी दाप को क्या का जाता है परासर दाप कहा जाता है तो जो दो भिन भिन सांदताओं के दो विलियन एक दुसरे के पास में रखे जाते हैं तो अद पार गया में जिली से ठीक है तो उसमें विलायक के अडू तनू विलियन से सांद विलियन की और गति करने लग लगाया जाता उसी दाव क्या का जाता है परासर दाव कहा जाता है अरे समझ में आया परासर दाव का definition तेके दो भिन भिन सांधताओं के दो भिन भिन सांधताओं के बिलेनों को किसी अर्द पारगया में जिली के से प्रिथक किया जाता है जब दो बिन बिन सांधताओं के बिलेनों को किसी अर्द पारगया में जिली से प्रिथक किया जाता है तो जो सांध्र बिलेन की गति क्या तनु बिलेन से सांध्र बिलेन की ओर गति करने लगते हैं तो इस गति को रोकने के लिए उपर से एक दाब पाशन दाब कहा जाता है। उस गति को रोकने के लिए उपर से एक दाब लगा जाता है। तनु बिल्यन से सांद्ध युल्यन के और जब गति करते हैं,ju एक दाब लगाजाता है। परासरद डाब कहा जाता है। जब दो भीन सांधताओं के विलियन एक दुसरे के साथ रखे जाते हैं, तो क्या होता है, वहाँ पर आपके अदव पार्गम इजिली से तनु विलियन जो होते हैं, सांध विलियन के ओर गति करने लगते हैं, तो गति को रोकने के लिए उपर से एक दाब लगा जाता है, उस दाब क्या कहा जाता है, परासरड दाब कहा जाता है, अब यह जो परासरड दाब होते हैं, दो प्रकार के होते हैं अंतर परासड और परापरासड बाहर परासड अंतर परासड या फिर परापरासड जैसे आप लोग कभी किस्मिस को रखे हो किस्मिस को जल में रखे हो तो किस्मिस क्या होता फुल जाता है यानि जल के अड़ू जो किस्मिस के अंदर जाने लगते हैं तो आपकी जामे परासरड का definition पूछा जाता है, परासरड किसे कहा जाता है, आप लोग क्या बताओगे, जब भिन-भिन सांदताओं के दो बिलेनों को एक साथ रखेंगे, तो क्या होता है, तन्यू बिलेन से सांदे बिलेन के और गती होने लगती है, कड़ों की, तो उस गती को रोकने के लिए उपर से हम एक दाब लगाएंगे, उस दाब को क्या कहा जाता है, परासरड कहा जाता है, उस दाब को क्या कहा जाता है, बोलिए समझ में आया सभी को, समझ में, मैं PDF PDF में बहुती ठीय के से लिखाऊं, ठीक है, बहुती अच्छे और के सिर्ट कहा जाता है, अब सी का मतलब क्या होता है, यहापर कसल expenditure,encial eben क्या है मूलों की संख्या, और इस पर डिफिस डिफिशन पडि इस फारूले पर कोस्टंभी बनती है पीडियाफ ही नहीं है नहीं तो कॉस्टं मेह दिखाता अब कोस्टंभ से लिक कराने का कोई मतलब नहीं है मैं निमेरको कोसं के प्रैक्टिस में सबी लोग आना जल्दी प्रेक्टिस रखोंगा चनल को सब्सक्राइब करके रखे रहा और टेलिग्राम हो रहा हो जूड़ जाना जब भी रखोंगा तो मैं आपको आउस्टेक सुचना दे दूगा आ जाना करा दूगा ठीक है अब यहां पर क्या है आर टी आर क्या है अब गैस नहीं है तो पीडियफ कंग खतम हो गया ठीक है कलती हो गयी इस पीडियफ नहीं है तो कोस्टन कहां से करांएं बिफने में समय लगेगा फाल तू कशकर अब इसके बाद आपका इस पर 2 billion तथा अल्ठ अलत अल्ठ परासिव बीजिए दगे दो या दो से बीरियन दो या दो से अधिक किसे कहा जाता है तो दो या दूसे अधिक विलियन जिसके परासर दाफ समानों उसे क्या कहा जाता है संपरासरी विलियन अब एक जाम में दो तत्तु भी देकर पूछा जाता है अब जेटिक कोशन के रूप में भी पूछा जाता है मैं करा दूगा टेंसन मत लेना सभी सम परासरी बिलियन क्या होता है ऐसे दो बिलियन जिनके परासर दाफ समान उसे सम परासरी बिलियन कहा जाता है बिलियन कहा जाता है अब देखे इसके बाद हमें विलेता पढ़ाना है विलेता क्या होता है सम परासरी बिलियन इसके अलाव मुझे विशरर भी पढ़ाना था लेकिन पीडियाफ ही नहीं है ने कैसे पढ़ाओं उसमें आपको कुछ फिगर ओरा देखाना था ठीक है ऐसा करते हैं मैं जब निमेरिकल क्लास की प्रैक्टिस लोगा तो उसमें पहले इसी का निमेरिकल रखूँगा प्रैक्टिस हो जाएगे आप लोंगे ठीक है परसान मत होना मत करना की सर छोड़ दिए अब सो चार से पांच गंटे से लगाता है बोले जा रहे है पीडियाफ होता तो आस किसी भी पधात में एक निशित मातरा में स्य train स्व घराम में घूली मात्रा क्या करती तो घिलेत अ अब ग्रेहरनी का नियम लास्ट है उसी को पढ़ लेते हैं पात करते हैं ठीक है विलेता विलेता क्या करते हैं विलेता आपके एक्जामे विश्टी नहीं है विलेता किसे करते हैं किसी पदात का वह मातरा जो निशित तापर सो ग्राम विलायक में घुली हो उसे का करते हैं किसी पदात की वह मात्रा जो 100 ग्राम विलायक में घुली हो उसे उस पदात की क्या कहते हैं? जैसे गैस की द्रव में बिलेता, जैसे अलग अलग गैसों की द्रव में बिलेता, अधिक होती है, कार्बन डाययकसाईड डि lithary की जल में बिलेता बहुत ही अधिक होती है, जिनकी बिलेता का मतलब वही है, जैसे कोई दूसरी पदात है, उसमें कोई चीffy घुल जाया कि उसे बिलेता करते है, आपके एक्जाम में बिलेता का डिटिशन नहीं पूछा जाता है बिलेता आपके एक्जाम में पूछा क्या जाता है पूछा यह जाता है कि हिर्नी का नियम करते किसे करते है तो हिर्नी का नियम जो होता है वह होता इस्तित ताप पर किसी गैस की किसी द्रव में भी लेता उसके दाप के समान उपाती होता है आप हेडिंग डालका हिरनी का नियम लिख लेना यही आपके एक्जामें पूछा जाता है हिर्णी का नियम ये नियू सलेवस के का नियम ये आपके इंग्जाम पूछा जाता है क्या होता है हिर्णी का नियम इस्तिर ताप पर किसी गैस की द्रव में भी लेता उसके दाप के समान उपाती होता है के समानुपाती होता है इस ती ताब पर किसी गैस की द्रव में बिलेता क्या होती उसके दाब के समानुपाती होता है यानि यह जो दाब बिलेता है यम होती है इसके किसके समानुपाती होता है दाब पी के समानुपाती होता है अब यम जो होता है प्रपोर्शन टू यहां प पी क्या दाब है ठीक है पी क्या है सामय उस्था में गैस की दाब है अरे हो जाएगा सबी चीजें आपकी ठीक है इस पे भी निमेरकल है आपकी PDF में देख लेना सबी लोग ये लास्ट है आपका हिरनी का नियम इसके वांट आप गुड़ां के सब तो आपके वैसे तो मतलब में रूप से दिखा जाए तो सलेबस में तो नहीं है है भी सलेबस में तो बहुत ही कम पूछा जाता है तो नहीं ही समझना से ठीक है तो आज की लेक्टर बस इतना ही आप आप लोगों की जो हमारे साथ थी चार-पांच घंटे की क्लास इसे कंप्लीट हुई ठीक है तो आ के मिलते नेस्ट लेक्चर में सभी को बहुत बहुत धन्यवा थांक्यू आप सभी लोग मेहनत करते रहना जुड़े रहना अमारे साथ पढ़ाई करते रहना निश्ची तुर्प से भगवान आपके मेहनत का पफल देंगे थांक्यू